तक खड़ा रहता है दोस्तों आफगानिस्तान का जीतना और भी जैदा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जब भी कोई सेट बल्ले बाच खेल ला होता है तो है मैच को एक अच्छा सा फिनिस देता है तो अगर आप लोग नहीं तक मेरी वीडियो को लाइ देखने में जागी और आप लोग को मैच प्रडिक्शन मैच चैनल एस रिपोर्ट फ्री आफकास्ट चाहिए दोस्तों लिंक के नीचे डिसक्रस्पन दिया गया और साथ में लाइफ चैट सेक्शन में भी दिया गया मेरे टेली ग्राम चैनल को जोईन कर लिए वहाँ पर दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्को कर सकती है तो दोस्तों कि आगर ये टीम किस तरह पर फॉर्म करे गी और स्वेशन के बात करें तो इस तो करती रहे तो एक बड़ा इसकोर बनाना हुगा और दोनों बल्लेबाजों को को सेएं यह देखने है सबसे बेस्ट प्लेटफ लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों नीचे सबस्क्राइब को आप सब्सक्राइब कर दिए जो इसके बग़ने बैल आइक करना जाए उस पर क्लिक करके आल नोटिफिकेशन पर जुरू क्लिक कर दिता है कि मेरे आनियाली कोई व्लेटेश वीडियो दोस्तों आप लोग के आपर सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप सब्सक्राइब कर दिसमें इंग्लैंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्ट का पोडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि से 50 ओबन में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंगलैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कूर बनाकर देना होगा क्योंकि अगर स्कूर ही नहीं को कोषिस करनी होगी कि यहां दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णर्शिफ बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के पीछ बनेगी उतना ही जैदा फैदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तो देखते हैं कि यह आगर सब्सक्राइब कर दो कोई बैले बाट सेट हो जाता है और अगरी तक खड़ा रहता है इस अगर आफगानिस्तान का जीतना और भी जैदा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोग ने देखा है कि जब भी को इस एट बले बाट खेल दाक होता है तो मैं अच्छा सा फिनिस देता है तो सबसे प्लेश्पर्फॉर्म सब्सक्राइब को अप्सुर्ण्य कर दिसके बगलмен करड़ ना जैका ऊस्प्र सबसे पहले को मिलते रहेंगे इंगलेंट बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही अहम मुकाबला खेला जा रहा जो कि वर्ट का वडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वो कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बहुत आराम से एचीव कर सकती है तो देखते हैं कि आगर यह टीम की सिरह पर्फार्म करेगी और इस समय अगर हम लोग बले-बाजी की बात करें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम काफी समय करके बले-बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहां पर करती रही तो एक इस टीम की गाड़ी कीस तरभ जाती है कुक्यिंथ बेटना हो जाता है नोगー चाहिक अब वीक्ट यहां नसगे ढूबियरे सब्सक्राइब में करते कोके यह खेल के लिएक में अपछासा जिन treating करके आल नोटिफिकेशन पर जुरूग कर दी कि मेरे आनियाली कोई लेटेश्ट वीडियो दोस्तों आप लोग के आपर सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप से को तद इसमें इंग्लैंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्टकाप ओडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वो कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहाँ बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान कितने रनों को टार्गेट हैं पर इंग्लैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही ही बनेगा तो समने वाले टीम इस स्कोर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो दोस्तों देखते हैं कि आगर यह की सिरह perform करें और इस संवे अगर में लोग ब्लेबाजी की बात करें तो इससमें अख़ानिस्तान की काफी ंपर, करके बने बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहाँ पर करती रही है तो एक बढ़ा स्कोeni करने में होगी कि वडी प्र Nacht के लिए इक बड़ी पांटनर वागी जितने बड़ी साजीदारीं नहीं पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो देखते हैं कि यह आगिर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों अफगानिस्तान का जीतना और भी ज्यादा आसान हो जाएगा आरा उस पर क्लिक कर दी जो इसके बगल में बैल आइकन आ जागा उस पर क्लिक करके आल नोटिफिकेशन पर जुरूग कर दी कि मेरे आनियाली कोई लेटेस्ट वीडियो तो सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप सिक होता दिसमें इंगलाइंट बनाम अफ बहुत अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्टकाप ओडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंगलेंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कूर बना कर देना होगा क्योंकि अगर स्कूर यह नहीं बनेगा तो समने वाले टीम इस सकूर को बहुत आरहराम से एचीव कर सकती है तो दोड़ुन की सतरे पर फार्म करेगी और इसमार अगर अब दोग बनने sil पार्टनर्स्थीं बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही ज़्यदा फाइदा यहाँ पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई बी अगर एक बल् प्रीज जितने बीच लोग देखने वीडियो को लाइब मैच देखने हैं सबसे बेस्ट प्लेटफार्म आप लोग लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों लिए देख रहे हैं आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप सण आरा उस पर क्लिक कर दिए जो इसके बगलने बै टेलीग्राम चैनल का लिंक आप लोग जल्दिश जाकर को मेरे टेलीग्राम चैनल को जोन कर लिए वहाँ पर आपको सारी चीज़ें मैच अपडेट्स आपको सबसे पहले फ्री आपकाश्ट देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप सब्सक्राइब इसमें इंगलेंड ब चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रणों को टार्गिट यहां पर इंगलेंड को देगी चूंकि ये टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बनाकर देना होगा क्योंक किसे यहां पर करती रही तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा कि इन दोनों बल्ले बाजों को कोसिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णर्शिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों जितना और भी जैदा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जब भी कोई सेट बल्ले बाज खेल ला होता है तो यह मैच को एक अच्छा सा फिनिश देता दोस्तों अगर आप लोग तक मेरे वीडियो को लाइक कर दीजे प्लीस जितने वीडियो लोग देख अगर आप लोग को मैच प्रेडिक्शन मैच चैनल एस रिपोर्ट फ्री आफकास्ट चाहिए दोस्तों लिंक के नीचे डिसकर ने दिया गया और साथ में लाइफ चाट सेक्शन में भी दिया गया मैरे टेली ग्राम चैनल को जोईन कर लीजे महां पर आपको सारी चीजे मै पाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पच अगर हम लोग बले बाजी की बात करें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहां पर करती रही तो एक बड़ा इसको यहां बनाना होगा कोई इन दोनों बल्लेबाजों को कोशिस करनी होगी कि यहाँ इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी partnership बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्लेबाजों के बीछ बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाज जो मैंसे कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों विडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप लोगो लाइब मैंसे देखने है सबसे प्लेटफ प्लेटफार्म आप लोग लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों नीचे देख रहे हैं आप लोग नीचे सबस्क्राइब का आप्सन आरा उस पर क्लिक कर दिए जिसके बगल चैनल का लिंक आप लोग जल्दी जाकर करें में टेली ग्राम चैनल को जोईन कर लीजिए वहाँ पर आपको सारी चीज़ें मैच अपडेट्स आपको सबसे पहले फ्री आपकाश्ट देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप सबस्क्राइब इसमें इंगलेंड बनाम अफ अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंगलेंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत और अगर इसी तरीके से यहां पर करती रही तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा कि इन दोनों बल्ले बाजों को कोसिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णर्शिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले ब बल्ले बाच खेल दा होता है तो है मैच को एक अच्छा सा फिनिस देता है तो अगर आप लोग नहीं तक मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए प्लीस जितने वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप लोग को लाइब मैचे देखने हैं सबसे बेस्ट प्लेटफर्म आप को मैच प्रडिक्शन मैच चैनल एस रिपोर्ट फ्री आफकाश्ट चाहिए दोस्तों लिंक के नीचे डिसक्रस्ट ने दिया गया और साथ में लाइफ चैट सेक्शन में भी दिया गया मेरे टेली ग्राम चैनल का लिए वहाँ पर आपको सारी चीजे मैच अपडेट्स आपक अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि से 50 ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंगलेंड को देगी क्योंकि ये टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कॉर बनाकर देना होगा। क्योंकि अगर स्कॉर नहीं बनेका तो साभ़ने वाले टीम इस स्कॉर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है। तो देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह पर्फार्म करेगी और इसमें अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इसमें अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहां पर करती रही तो एक बड़ा स्कॉल यहां बनाना कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णर्शिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगर इस जो चलिए प्लाइक कर दीजे में करते हैं कि यहां अब लोग लूग लिए वाला होने वाला होने तो दोस्तों नीचे सब्सक्राइब करैने बेल प्लीक करके बीटारी कर दिए चारका कि मेरे कोई रहे वीड़े यांक बात और अगर आप लोग को मैच प्रडिक्षन मैच लेसे रिपोर्ट फ्री आफकाष्ट चाहिए दोस्तों लिंक के निचे डिस्क्रस्ट ने दिया गया और साथ में लाइव चाट सेक्शन में भी दिया गया मैरे टेली ग्राम चैनल का लिंक आप लोग जुल्दिश जाकर मैरे टेली ग्राम चैनल को जोन कर लीजे वहाँ पर सारी चीजें मैच अपडेट्स आपको सबसे पहले फ्री आपकाष्ट देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप से को तद इसमें इंग्लैंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्ट का वोडिया होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंग्लैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं बनेगा तो सामने वाल कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णर्शिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगिर इस लोग देखने वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप लोग को लाइब मैचस देखने हैं सबसे बेस्ट प्लेटफार्म आप लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों नी देख रहे हैं आप लोग नीचे संस्क्राइब को आप सना रहा उस पर क्लिक कर दिजिए जिसक सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंगलैंड को देगी चूँकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहां पर करती रही तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा कि इन दोनों बल्ले बाजों को कोसिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्टनर्सिप बनानी होगी जितने बड़े स सेट बल्ले बाच खेल ला था है तो एक अच्छा सा फिनिसुटा अधा थी तक मेरी वीड़ो को लाइक कर दीजै प्लीज लोग देख रहे है वाला होने वाला है तो दोस्तों देख रहे हैं आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप सनारा उस पर क्लिक कर दीजिए उसके बगल में बैल आइकन आ जागा उस पर क्लिक करके आल नोटिफिकेशन पर जुरूब कर दीजिए कि मेरे आनियाली कोई लेटेस्ट वीडियो दोस्तों आप लोग अफगानिस्तान के बीच बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्ट कप ओडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मै करेट यहां पर इंगलैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कूर बना कर देना होगा क्योंकि अगर स्कूर नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस स्कोर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो दोस्तों देखते हैं कि आगर ये टीम किस तरह पर फार्म करेगी और इस समय अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है इस टीम की गाली किस तरफ जाती कि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों अफ़ानिस्तान का जीतना और भी ज़्यादा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगोंने देखा है कि जब भी कोई से कर दिए जो इसके बगलने बैल आइकन आजागा उस पर क्लिक करके आल नोटिफिकेशन पर जुरू क्लिक कर दी कि मेरे आनियाली कोई लेटिस्ट वीडियो तो सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप शिक होता दिसमें इंग्लाइंट बनाम अफगानिस्ता के बीच एक बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही एहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्टकाप ओडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की नाम के देना होगा तो अगर सकूर ही नहीं ऐगा तो साम निवाले टीम इस स्कूर को बहुत आराम से चीव कर सकती है तो दौस्तों देखते हैं किあ लोग था बद्लेवाजी की बात करें तो इससमें अफगानिस्तान की टीम काफी सम academics करके बद्ले बाजी कर रही है ओर जाएदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों मैंसे कोई बी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों अफगानिस्तान करके आप सेना रहा उस पर क्लिक कर दी जो इसके बगलने बैल आइकन आजागा उस पर क्लिक करके आल नोटिफिकेशन पर जरू क्लिक कर दी ताज कि मेरे आने आली कोई विडियो तो आप लोग के आप सबसे पहले देखने को जागी वह पर आपको सारी चीजे मैंश अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती एहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्ट काप ओडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस में अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर तो इसमें अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहां पर करती रही तो एक बड़ा स्कोल यहां बनाना होगा क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों को कोसिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णर्शिप बनानी होगी जितने बड़े साजीधारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों और भी जैदा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जब भी कोई सेट बल्ले बाज खेल ला होता है तो है मैच को एक अच्छा सा फिनिस देता दोस्तों अगर आप लोग नहीं तक मेरे वीडियो को लाइक कर दीजे प्लीस जितनी वीडियो को लाइक कर दी सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों इंगलाएंट बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बड़ा और एक बहुत अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्ट का वोडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वो कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रणों को टार्गेट यहां पर इंग्लैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कूर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कू अर्णे वाले टीम इस स्कूर को बहुत आराम से अच्छीव कर सकती है तो देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह पर फांक करेगी और इसमें अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इसमें आफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इस इस टीम की गाड़ी किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों मैंसे कोई अगर एक बल्ले बाज हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों अफगानिस्तान का जीतना और भी जाएदा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जब भी सेट ब बैल आइकन ना जागा उसपर क्लिक करके आल नोटिफिकेशन पर जुरू क्लिक कर दी तरह कि मेरे आनियाली कोई लेटेश्ट वीडियो तो सब लोग के आपर सबसे पहले देखने को जागी तो जियांस तो एक बात और अगर आप जो कि वर्ट का पोडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंगलैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के द ही कि好吧 continue शची बनाना होगा तो ईन दोनों बंग antar को कोसिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को आपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णरसिफ के बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बंगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस दो देखते हैं कि यह आगिर इस तोस्तों अगर आप लोग देखने हैं वाला हुने वाला होने वाला है तो दोस्तों नीचे सबस्क्राइब कर दिए जिसके बगल ने बैल आइक करना जाएक उस पर क्लिक करके सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इसमें अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंगलैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कूर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कूर ही नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस स्कूर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह परफार्म करेगी और इस समय अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों आफगानिस्तान का जीतना और भी जैदा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जब भी कोई सेट बल्ले बाच खेल ला होता है तो है मैच को एक अच्छा सा फिनिश देता है दोस्तों अगर आप बेल आइकन आजागा उसपर क्लिक करके आल नोटिफिकेशन पर जुरूब कर दी ताज कि मेरे आनियाली कोई लेटेश वीडियो तो सबसे पहले देखने में जागी तो जियांस तो एक बात और अगर आप लोगो मैच प्रेडिक्शन मैच चैनल एस रिपोर्ट फ्री आफ काश्ट देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों अपसे को तद इसमें इंग्लेंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्टकाप ओडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन स होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंग्लैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं बनेगा तो सामने वाल कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णर्सिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगिर इस अच्छा सा फिनिस देथा दोस्तों अब लोग नहीं तक मेरे वीडियो को लाइक निकाए बाज जल्दी जाकर वीडियो को लाइक कर दीजे अगर आप लोग को लाइश देखने हैं सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म होने वाला होने तो दोस्टों देख रहे हैं आप लोग subscribe को option आरा उसपर क्लिक कर दीजिए उसके बगल में बैल आइकन आ जागा उसपर क्लिक करके all notification पर जुरूग क्लिक कर दीजिए ताज की मेरे आनियाली कोई लेटेस्ट वीडियो दोस्तों आप लोग के आपर सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आपसे को तद इसमें England बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्टकाप ODII टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वो कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहाँ बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस 50 ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहाँ पर इंगलैंड को देगी कूकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के देना होगा क्योंकि अगर इस्कोर यह नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इसी स्कोर को बहुत आराम से अचीब कर सकती है तो देखते हैं कि आगर यह team किस तरह पर fifty करेगी और इस समय मैं बल्ले बाजी की बात करें तो इस समय अफगानिस्तान की team काफी समाल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहां पर करते फैस्ट यहा बनाना होगा कोई इन दोनों बल्ले बाजों को कोसिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णर्शिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीज़ बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहाँ पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों लाइब मैचस देखने हैं सबसे बेच्ट प्लेटफार्म आप लोग लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों देख रहे हैं आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप सब्सक्राइब कर दिए और साथ में लाइव चाट सेक्शन में वी दिया गया मैरे टेली ग्राम चैनल को जान कर लीजे वहाँ पर आपको सारी चीज़ें मैच अपडेट्स आपको सबसे पहले फ्री आपकाश्ट देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप स्ब्सक्राइब बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती एहम मुकाबला खेला जा रहा जो कि वर्टकाप ओडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इ सकोर ही नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस सकोर को बहुत आराम से यह चीव कर सकती है तो जोस्तों देखते हैं कि यह टीम कİस तरह पर फार्म करेगी और इसुम करें बलही बाट करें तो इसमें अफगानिस्तान की टीम काफी समहल करके बलही मोशी िाष 사isst कर रही है। उतना ही जैदा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों आफगानि लाइब मैचे देखने हैं सबसे बेस्ट प्लेटफार्म आप लोग लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों लिए देख रहे हैं आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप सना रहा है उसके बगलने बैल आइक करना जागा उस पर क्लिक करके आल नोटिफिकेशन पर जुरू पर आपको सारी चीज़ें मैच अपडेट्स आपको सबसे पहले फ्री आपकाष्ट देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप सब्सक्राइब बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्टकाप ओडिया तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंग्लैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कूर बना के देना होगा क्योंकि अगर अब सर्भी नहीं बनेगा तो सभने वाले टीम इस स्कूर को बहुत आराम से चीव कर सकती है तो दोस्तों देखते हैं कि आगर ये टीम किस तरह पर करेगी और Sacred Kingdom बात безопас करें ने कि टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहाँ पर करती रही तो एक बड़ा इसको यहाँ बनाना होगा क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों को कोसिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्टनर्सिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों जितना और भी जैदा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जब भी कोई सेट बल्ले बाज खेल ला होता है तो यह मैच को एक अच्छा सा फिनिस देता दोस्तों अगर आप लोग नहीं तक मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए प्लीस जितने भी लोग पर सबसे पहले देखने में जागी तो जियांस तो एक बात और अगर आप लोग को मैच प्रेडिक्शन मैच चैनल एस रिपोर्ट फ्री आफकाष्ट चाहिए दोस्तों लिंक कर नीचे डिसकर ने दिया गया और साथ में लाइफ चैक्शन में भी दिया गया मैरे टेली ग् हैं मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्ट काफ ओडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंगलैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जा और अगर इसी तरीके से यहां पर करती रही तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा तो कि इन दोनों बल्ले बाजों को कोसिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णरशिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक ख वाला होने वाला है तो दोस्तों देख रहे हैं आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप सणारा उस पर क्लिक कर दिए जो इसके बगलने बैल आइकन आ जाए को क्लिक कर दिए कि मेरे आन याली कोई वीडियो तो सबसे पहले देखने में जागी जिए और आप लोगो मैश प्रडिक्सन मैश चैनल एस रिपोर्ट फ्री आफकाश्ट चाहिए दोस्तों लिंक के नीचे डिसकर ने दिया गया और साथ में लाइफ चैट सेक्शन में भी दिया गया मैरे टेली ग्राम चैनल को जोईन कर लिए महाँ पर आपको सारी चीजे मैश अपडेट्स आपको से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैश की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैश को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अब कर सकती है तो देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह पर फार्म करेगी और अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहां पर करती रही तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना ह सब्सक्राइब ज़ल्दी जके वीडेयो को लाइक कर दिए प्लीस जितनी फ्रीट बेंस देखने वाला हुने वाला है तो दिए आप लोग नीचे समस्क्राइब को आ उस पर क्लिक कर दी जो अस-क आरल palm क्लिक कर दी निसके जिए किलिक कर दी कि मीरे अन्याहिए कोई वीडि़िक. यहां पर सबसे पहले देखने को जागी जहांस तो एक बात और अगर आप लोग को मैच प्रडिक्शन मैच चैनल एस रिपोर्ट फ्री आफकाश्ट चाहिए दोस्तों लिंक के निचे डिसक्राइब ने दिया गया और साथ में लाइफ चैक्शन में भी दिया गया मेरे टेली में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर म बहुत आराम से अचीब कर सकती है तो देखते हैं कि आगर ये टीम किस तरह पर्फराम करेगी और इस समय अगर हम लोग बले बाजी की बात करें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम काफी समयлем करके बले बाजी कर रही है और अगर इसी तारीके खर्चाफें पर करती रहें तो एक बाड़ा स्वोल अनुम यहां बनाना होगा तो प्रस तो देखते हैं कि इस यहां कि गाझी की तरह जाती है। और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों आफगानिस्तान का जीतना और भी जैदा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जब भी कोई सेट बल्ले बाच खेल ला होता है तो है मैच को एक अच्छा सा फिनिस देता है दोस्तों अगर आप लोग नहीं तक मेरी सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों में इंगलाएंट बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्ट काप ओडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंगलैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती ह कि एक बड़ा स्कोर बना कर देना होगा तो सामगे वाले टीम इससकोर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो देखते हैं कि आगए यह टीम किस सिब बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के पीछ बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहाँ पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई कर दीकों कर दिए प्लीजों पिर एपलगों के लग वीडियो को लाइच देखने हैं अगर आप लोग लोक लिए मैस चैनल मैं सिसीर 小ग चलिकों चंसे ब канал में दिया गया और यह सुन में दिया गया आप लिए खर डिया जाकर मेरे ए ये मिहीं टेलीग्राम आप jsemमने आपको सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे इंग्लाइंट बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा जो कि वर्ड का वोडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाब यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंग्लैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस सकोर को बहुत आराम से ऐचीव कर सकती है तो देखती हैं कि आगर इस तरह पार्फिर करेंगि और इस समय हम लोग बन ना पर करती रही तो एक बंडड़ा नहीं होगी कि यहान कि इन दोनों बल्ले बात स्ट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता थो स्टॉता अफगानिस्तां का जीतना और भी जएदा आसान हो जाएका कि लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों नीज देख रहे हैं आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप से नारा उस पर क्लिक कर दिए जो इसके बगलने बैल आइक ना जाएगा उस पर क्लिक करके आल नोटिफिकेशन पर जुरू कर दीता कि मेरे आनियाली कोई वीडियो तो सारी चीजें मैच अपडेट्स आपको सबसे पहले फ्री आपकाश्ट देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप से कोता इसमें इंग्लाइंट बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुत बड़ा और एक बहुत अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्ट का पोडिया ट देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंग्लैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस स्को बनाना होगा यहां पर उस्कोर को दोनों होगी करने दोनों को कोशिज करनी होगी कि यहां दोनों को लागा जो कि बीच बनेगी उतना ही ज्यादा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड होने वाला है तो दोस्तों देख रहे हैं आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप सण आरा उस पर क्लिक कर दीजिए उसके बगलने बैल आइकन आ जाए उस पर क्लिक करके आल नोटिफिकेशन पर जरू क्लिक कर दीजिए कि मेरे आनियाली कोई लेटेस्ट वीडियो तो सारी चीजें मैच अपडेट्स आपको सबसे पहले फ्री आपकास्ट देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप से को तद इसमें इंग्लाइंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्ट का पोडिय पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंग्लैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस स्कोर को बहुत आराम स अचीव कर सकती है तो देखते हैं कि इस तरह की चीतर परफाम करेगी 10 लोग ब्ले बाज़ की बात करें जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बलती बाज़े negotiating की बिच बनेंगी उतना ही जाधा यहां पर ऑफगानिस्तान के रहे गहीं तो तो जोस्तों देखते हैं कि यह आगिर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों अफगानिस्तान का जीतना और भी जैदा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जब देख रहे हैं आप लोग नीचे सब्सक्राइब को अप्सें आरा उस पर क्लिक कर दीजिए उसके बगलने बैल आइक ना जाएगा उस पर क्लिक करके आल नोटिफिकेशन पर जुरू क्लिक कर दीजिए कि मेरे आनियाली कोई वीडियो तो सबसे पहले देखने को मिलते रहे दोस्तों अपसे को तद इसमें इंग्लैंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्ट का वोडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफ बनाना होगा और इस तरह आप दाना होगा इस तो बीद यहांगे यहां बनाना होगा लगा तुरसों को आपना यहां तो दस्तों देखते हैं कि और इस तीम क किस तरफ जाती क Luego मेंको कोई यह एक बड़ी बड़े आपन। सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों अफगानिस्तान का जीतना और भी ज़्यादा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगोंने देखा है कि जब भी कोई सेट बल्ले बाच खेल ला होता है तो यह मैच को एक अच्छा सा फिनिश देता दोस्तों अगर आप ल आप लोगों को सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों अपस्ट इसमें इंगलाएंट बनाम अफगानिस्तान के बीच बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही अहम मुकावला खेला जा रहा जो कि वर्टकाप ODI है टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना च तो समय वाले टीम इस सकोर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह परफार्म करेंगी और इस समय आफगानिस्तान की टीम काफी समध करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहां पर करती रही तो एक बड़ा स्कूर मे तो देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों अफगानिस्तान का जीतना और भी ज़्यादा आसान हो जाएगा क्योंकि हम प्रेट फार्म आप लोग लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों नीचे देख रहे हैं आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप सब्सक्राइब कर दिए और लाइव चैनल को जोई कर लिए वहां पर आपको सारी चीज़ें मैच अपडेट्स आपको सबसे पहले फ्रीया प्रकाष्ट देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों अप्सक्राइब बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुत बड़ा और एक बहुत अहम मुकाबला खेला जा रहा जो कि वर्टकाप ओडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रहनों को टार्गेट यहां पर इंग्लैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कूर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कूर ही नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस स्कूर को बहुत आ एक बड़ी पार्णर्शिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए तो देखते हैं कि यह आगिर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले कर दीजे प्लीज जितने लोग देखने वर वीडियो को लाइब मैचेस देखने हैं सबसे बेस्ट प्लेटफार्म आप लोग लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों देख रहा है आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप सणारा उस पर क्लिक कर दिए जो इसके बगलने ब कर लिए वहाँ पर आपको सारी चीजे मैच अपडेट्स आपको सबसे पहले फ्री आपकाश्ट देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप सब्सक्राइब बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्ट क होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रहनों को टार्गेट यहां पर इंग्लैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं बनेगा तो सामने वा वैजों को कोसिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पांटर्शिप बनानी हुगी क्योंखना साजी दारी जारी पर आफगी Спाना था म sortir में इन बने लोगे साहरा मिसीन में जई तो अगर आप लोग अभी तक मेरे जल्दी ज्पाहर को लाइक कर दीजिए जित्नी भेड़ए विडियो को लाइक कर ल्युक्रेश्ब कर दीजिए उनियों या पर सबसे पहले लोगों जागी उन लिक प्रेटक्षिन फ्रियक्ष सेज्डीन दोस्तों लिंक के नीचे डिसक्रस्टर ने दिया गया और साथ में लाइफ चार्ट सेक्शन में भी दिया गया है मेरे टेली ग्राम चैनल का लिंक आप लोग जल्दी जाकर करें मेरे टेली ग्राम चैनल को जोएं कर लिए वहाँ पर आपको सारी चीजे मैश अपडेट्स कि वह कौन से टीम है जो इस मकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा और कि अगर यह टीम किस तरह पर फाँम करेंगी और इस समय अगर लोग बले बाजी की बात करें तो इससमय अफगानिस्तान कीटीम काफी समपने कर दो बनानी होगी इन भडे साजिधारी इन दोनों बल्ले बाज़े के लिए बज़ए बनेगी उतना ही जैदा फैदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगिर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों अफगानिस्तान का जीतना और ज़्यादा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जब भी कोई सेट बल्ले बाज खेल ला होता है तो अच्छा सा फिनिस देता दोस्तों अगर आप लोग तक मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए प्लीस जितनी वीडियो को लाइक कर दीजिए और जिए आप लोग के आपर सबसे पहले देखने को जागी और अगर आप लोग को मैच प्रडिक्शन मैच चैनल एस रिपोर्ट फ्री आफकाष्ट चाहिए दोस्तों लिंक के निचे डिसकर ने दिया गया और साथ में लाइफ चैक्शन में भी दिया गया मेरे टेली ग्राम चैनल क मेरे टेली ग्राम चैनल को जान कर लीजे वहाँ पर आपको सारी चीजे मैच अपडेट्स आपको सबसे पहले फ्री आपकाष्ट देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप से कोता दिसमें इंग्लाइंट बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुत बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंग्लाइंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं बनेगा तो स से यहां पर करती रएंड data बनाना होगा तो इन गयोंकि को कोषिज करनी होगी कि यहां इन दोनों को आपनी टीम के लिए एक बड़ी partnership जितना और भी ज़्यादा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जब भी कोई सेट बल्ले बाच खेल ला होता है तो है मैच को एक अच्छा सा फिनिस देता है तो अगर आप लोग नहीं तक मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए प्लीस जितने भी दो लोग दे मैच प्रेडिक्शन मैच चैनल एस रिपोर्ट फ्री आफकाष्ट चाहिए दोस्तों लिंक के निचे डिसक्रस्पर ने दिया गया और साथ में लाइफ चैट सेक्शन में भी दिया गया मेरे टेली ग्राम चैनल को जान कर लिए वहाँ पर आपको सारी चीजे मैच में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर म बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो देखते हैं कि आगर यह टीम किसे पर फॉर्म करेगी और इस समय अगर हम लोग बहले बाजी की बात करें तो इस मैं अफगानिस्तान की टीम काफी समऻ करके बहले बbuर कर रही है क्योंकि इन दोनों बहले बाज़ों को कोसियस करनी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई बिद्धा सेट हो जात सबसे बेश्ट प्लेटफार्म आप लिए वाला होने वाला है तो दोस्तो लिनी देख रहे हैं आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप सण आरा उसपर क्लिक कर दीजिए इसके बगलने बेल आइक ना जाए उसपर क्लिक करके आल नोटिफिकेशन पर जुरू क्लिक कर दीजिए कि मेरे आनियाली कोई व्लेटेश वीडियो दोस्तो आप लोग के आप सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप सब्सक्राइब इसमें इंग्लैंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्ट का वोडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वो कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंग्लैंड को देगी चूंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कूर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कूर लिए नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस स्कूर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह पर फार्म करेगी और इसमें अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इसमें अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहाँ पर करती रही तो एक बड़ा श्कोर यहाँ बनाना होगा कि इन दोनों बल्ले बाजो को कोशिच करनी होगी कि यहाँ थो परणरशिप बंनानी होगी जितने उतना ही जैदा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो देखते हैं कि यह यह आगर गाली किस तरफ जाती को कि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई बप gले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों अफगानिस्तां का जीतना और भी जएदा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जब भी कोई सेट बल्ले बाच खेल ला होता है तो है मैच को एक अच्छा सा फिनिस देता है दोस्तों अगर आप लोग नहीं तक मेरी बैल आइकन आ जाएगा उसपर क्लिक करके आल नोटिफिकेशन पर जुरूब कर दी ताहरा कि मेरे आनियाली कोई लेटेश्ट वीडियो दोस्तों आप लोग के आपर सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप शिक होता दिस्ट में इंग्लाइंट बनाम बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्टकाप ओडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को दे बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कॉर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कॉर ही नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस स्कॉर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह पर फार्म करेगी और इस समय अगर हम लोग अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णर्शिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगिर इस टीम की गाली किस लोग देख रहें को लाइब मैच देखने हैं सबसे बेच प्लेटफर्म अपने वाला होने वाला है तो दोस्तों नीचे संस्क्राइब को आप सणारा उस पर क्लिक कर दिए जिसके बगल में बैल आइक करना जागा उस पर क्लिक करके आल नोटिफिकेशन पर जुरू क्लिक वहाँ पर आपको सारी चीजें मैच अपडेट्स आपको सबसे पहले फ्री आपकाश्ट देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप से को तद इसमें इंगलाइंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा जो कि व बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रणों को टार्गेट यहां पर इंगलेंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं नहीं बनेगा तो सबने वाली टीम इस स्कोर को बहुत आराम से ऑचीव कर सकती है तो दुस्तों देखती है कि आगर यह टीम किस तरह पर फARSμ करेगी और इस समय अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इसंवे अफगानिस्तान की टीम काफी समझ लद करे के कोशिश करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णरसिप बनानी होगी जितने बड़े साजी-दारे इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही जैदा फैदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगिर इस टीम की गाली किस तरफ जाती को कि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्ता अफगानिस्तान का जीतना और भी जैदा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जब भ करें आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप सना रहा उस पर क्लिक कर दिए जो इसके बगलने बैल आइकन आ जागा उस पर क्लिक करके आल नोटिफिकेशन पर जुरूग कर दी कि मेरे आनियाली कोई लेटिस्ट वीडियो तो सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस् बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही अहम मुकाबला खेला जा रहा जो कि वर्ट काफ ओडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देख क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस स्कोर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो दोस्तों देखते हैं कि अगर यह टीम किस तरह पर फार्म करेगी और इस समय अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इस समय अगर अफगानिस्तान की टीम क बीच बनेगी उतना ही ज्यादा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दो अगर आप लोग को लाइब मैचे देखने हैं सबसे बेच्ट प्लेटफार्म आप लोग लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों लिए देख रहे हैं आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप सब्सक्राइब कर दिए जो इसके बगलने बेल आइक करना जागा उस पर क्लिक सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंगलैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कूर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कूर ही नहीं बनेगा बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों अफगानिस्तान का जितना और भी जैदा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जब भी कोई सेट बल्ले बाज खेल ला होता है तो है मैच को एक अच्छा सा फिनिस देता दोस्तों अभी तक मेरे वीडियो को लाइक कर दिए प्लीस जितने वीडियो लोग देखने वर वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप लोगो लाइब मैचस देखने हैं सबसे बेस्ट प्लेटफार्म आप लोग लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों लिए देख रहे हैं आप लोग नीचे संस्क्राइब को आप्सन आरा उस पर क्लिक कर दीजिए दोस्तों लिंक नीचे डिसक्राइब लाइब अफगानिस्तान के बीच एक बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही अहम मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और आप देखते हैं कि इस वाले टीम इस सकोर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो दूस्तों देखते हैं कि आगर य101 इन डोनाले बाजो को को करनी होगी कि अपनी टीम के लिए एक बड़ी पाणिर्नसिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही ज्यादा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर बल्ले बाज हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों अफगानिस्तान का जीतना और भी जएदा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जब भी कोई सेट बल्ले बाज खेल ला होता है तो है मैच को एक अच्छा सा फिनिस देता है तो अगर आप लोग देखने हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप लोग को लाइब मैचस देखने हैं सबसे बेस्ट प्लेटफार्म आप लोग लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों नी देख रहे हैं आप लोग नीचे संस्क्राइब को आप सनारा उस पर क्लिक कर सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इसमें अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंगलैंड को देगी क्योंकि ये टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस स्कोर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो दोस्तों देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह पर फार्म करेगी और इसमें अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इसम बड़े साजीधारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही ज्यादा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई अगर एक बल्ले लाइक कर दीजे प्लीस जितने भी देखने वीडियो को लाइक कर दीजे और जियांस तो अगर आप लोगो लाइब मैचे देखने हैं सबसे बेस्ट प्लेटफर्म आप लोग लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों नीदेख रहे हैं आप लोग नीचे सब्सक्राइब को सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों इंगलाइंट बनाम अफगानिस्तान के बीच बहुत ही बड़ा और एक बहुत अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्ट काप ओडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वो कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफ स्कूर ही नहीं बनेगा तो समने वाले टीम स्कूर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो दोर तो देखते हैं कि आगर यह टीम के इस तरह पर फार्प करेंगी और लोग वोग बढ़ी बनाने होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज लोग देखने वीडियो को लाइक कर दीजिए और आप लोग को लाइब मैचे देखने हैं सबसे बेस्ट प्लेटफर्म आप लोग लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों लिए देख रहे हैं आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप सण आरा उस पर क्लिक कर दिजिए जो हाँ पर आपको सारी चीजे मैच अपडेट्स आपको सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों अपसे को तद इसमें इंगलेंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्ट का वोडिया टीम क जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि से पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंगलैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस स्कोर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह परफार्म करेगी और इस समय अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहां पर करती रही तो एक बड़ा स् करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णर्शिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आ लोग देखने हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप लोग को लाइब मैच देखने हैं सबसे बेस्ट प्लेटफार्म आप लोग लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों नहीं देख रहे हैं आप लोग नीचे संस्क्राइब को आप सना रहा उस पर क्लिक कर क्लिक कर दी तरह कि मेरे आनियाली कोई लेटेश्ट वीडियो दोस्तों आप लोग के आप सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों इंग्लैंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकावला खेला जा रहा जो कि वर्ड का व देखना दिल्चास यह रहेगा कि वो कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड आराम से अचीव कर सकती है तो देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह पर फार्म करेगी और इस समय अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहां पर करती रही तो एक बड आफगानिस्तान के लिए रहेगा तो देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों आफगानिस्तान का जीतना और भी जैदा आसा क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जब भी कोई सेट बल्ले बाज खेल ला होता है तो है मैच को एक अच्छा सा फिनिस देता है दोस्तों अगर आप लोग नहीं तक मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए प्लीस जित्ती भी दो लोग देख रहे हैं वीडियो को लाइब जागी और आप लोगो मैच प्रेडिक्शन मैच चैनल एस रिपोर्ट फ्री आफकाष्ट चाहिए दोस्तों लिंक के नीचे डिस्क्राइब ने दिया गया और साथ में लाइफ चाट सेक्शन में भी दिया गया मैरे टेली ग्राम चैनल को जोईन कर लिए वहाँ पर आपको तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिचुएसन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कूर यहाँ बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस 50 ओबर में आफगानिस्तान के तर परफार्म करेगी और इस समय अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहाँ पर करती रही तो एक बड़ा स्कोल यहाँ बनाना होगा क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों को कोसिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी partnership बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के पीछ बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहाँ पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों मैंसे कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों अफगानिस्तान का जीतना और भी जैदा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जब भी कोई सेट बल्ले बाज खेल ला होता है तो है मैच को अच्छा सा फिनिश देता है तो अगर आप लोग नहीं तक मेरे वीडियो को लाइक कर दीजे प्लीस जितने भी देखने हैं कर लोग देखने हैं सबसे बेस्ट प्लेट्फॉर्मा प्लोग लिए वाला होने वाला है तो दोशसर लिए देख रहें आप लोग नीचे आपसं और कलिक करना जाए चलिक कर दिएола जूइक कर दीञा कि मेरे अनिया लिख वीडियो तोस्तों आप लोग यहां सबसे पहले देखने में जागी तो जहांस तो एक बात और अगर आप लोग को मैच प्रेडिक्शन मैच चैनल एस रिपोर्ट फ्री आफकाष्ट चाहिए दोस्तों लिंक के निचे डिसकर ने दिया गया और साथ में लाइफ चैट सेक्शन में भी दिया गया मैरे टेली ग्रा प्रेडिक्शन में जीट अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा और आप देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंग्लैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कूर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कूर ही नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस स्कूर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह पर फार्म करेगी और इस समय अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहां पर करती रही तो एक बड अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों अफगानिस्तान का जीतना और भी जैदा आसा क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जब भी कोई सेट बल्ले बाज खेल ला होता है तो है मैच को अच्छा सा फिनिस देता दोस्तों अगर आप लोग नहीं तक मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए प्लीस जितने भी लोग देखने हैं सबसे बेस्ट प्लेटफार्म आप ल सब्सक्राइब कर देखने को मिलते रहेंगे इंगलेंट बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही अहम मुकाबला खेला जा रहा जो कि वर्ट का वोडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाब इसन को देखें तो इससमें अफगानिस्तान की टीम आगे हैं अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो अगर लोह अगर टीम बहुत आराम से रहीं और वीज़िया झालबणता मों के यह तरफ देगी और एक प्सक्तिए को बाघते है कोबमे ही करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से करते रही तो एक बड़ा इसको बनाना होगा लॐए कि नो बल्ले बाजों को कोसिस करनी भी कि यहां इंदो नोगों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णरशीप बनानी होगी जितने बड़े खेल दा होता है तो फैस्ट को एक अच्छा सा फिनिज देता दूस्तों अगर आप लिए अभी तक मेरे वीडियो को लाइक कर दिए प्लीज इन्य आप कर आप लोग को लाइब मैच देखने हैं सबसे बेस्ट प्लेटफरम आप लोक लिए वाला होने वाला देख रहे हैं आप लोग नीचे संस्क्राइब कर आप से न्याइब कर दिया गया और साथ में लाइफ चार्ट सकेлемे घ्ली चैनल के लिए वहाँ पर आपको सारी चीज य देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप से को तद इसमें इंग्लाइंट बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही एहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्ड का वोडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम ह पर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की situation को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहेती है तो एक बड़ा score यहां बनाना होगा और आप देखते हैं कि इस पचास उबन में अफगानिस्तान कितते रनों को वाध़ी करें लोग बले बाजी बात करें तो बढ़ी पार्णर्शिट बनांगी जहाद सपर बन्याजाद के इस तरह इक कि यह आगिर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों आफगानिस्तान का जीतना और भी ज़्यादा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगों ने देखा आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप सण आरा उस पर क्लिक कर दिए जो इसके बगलने बैल आइकन आ जाएगा उस पर क्लिक करके आल नोटिफिकेशन पर जुरू क्लिक कर दी कि मेरे आनियाली कोई वीडियो तो सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप सब्सक्राइब इसमें इंग्लैंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्टकप ओडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कॉर यहाँ बनाना होगा और अब देखते हैं कि पचास और में अफगानिस्तान किते रॉनों को टारगेट यहां पर इंग्लैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह पर बड़ी बाजों को कोशिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णरसिप बनानी होगी जितने बड़े साजी दारी इन दोनों बल्ले बाजों के पीछ बनेगी उतना ही ज्यदा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो को एक अच्छा सा फिनिस देता दोस्तों अगर आप लोग नहीं तक मेरे वीडिए आधी तक यह ज़ल्दी जाकर लाइक कर दीजे प्लीज जित्श देखने आप लोगों को लाईब मैचस देखने हैं सबसे प्लेप्महाइं अगर लोगों लिए वागा चैनल स्थ रिपोर्ट फ्री आफकाश्ट चाहिए दोस्तों लिंक के निचे डिस्क्राइब ने दिया गया और साथ में लाइफ चैक्सन में भी दिया गया मैरे टेली ग्राम चैनल का लिंक आप लिए आपको सारी चीजें मैश अपडेट्स आपको सबसे पहले फ्री कर पाती है इस समय आगर हम लोग मैश की सिच्वेशन को देखें तो इसमय आफगानिस्तान की टीम आगे है आफगानिस्तान अगर इस मैश को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहाँ बनाना होगा और अब देखते हैं कि से 50 ovर में अफगानिस्तान कित्ते रनों को ट बनाना होगा कि इन दोनों को स्कषिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णशिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीश बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहाँ पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई अगर एक ब सबसे बेश्ट प्लेटफार्म आप लोग लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों देख रहे हैं आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप से नारा उस पर क्लिक कर दिए जो इसके बगलने बेल आइकन आ जागा उस पर क्लिक करके आल नोटिफिकेशन पर जुरू कर दिए सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों लिंक नीचे डिस्क्राइब अफगानिस्तान के बीच बहुत ही बड़ा और एक बहुत अहम मुकाबला खेला जा रहा जो कि वर्ट का वोडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंग्लैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस स्को को यहां बनाना होगा क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों को कोसिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णर्शिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहां पर सबसे और अगर होने वाला होने हिए तो इस पर किलिक करने या ब्याइक अभी भी मिल्युक्त वीडियो दूस्त है गया कि हम शुप प्रियूर्स एक बात हो और आप प्र चैनल से बौर्ट फ्री आफकर चाहिए बिस्क ने आपको सारी चीज़े मैच अपडेट्स आपको सबसे पहले अपकाश्ट देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों अपस्क्राइब बनाम अफगानिस्तान के बीच बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही अहम मुकाबला खेला जारा जो कि वर्टकाप ODI टीम के लिए और देखना दि अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंग्लैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि ए और अगर इसी तरीके से यहां पर करती रही तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों को कोसिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णर्सिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल् ले बाज खेल दा होता है है तो अप्र अच्छा सा फिनिश देता तो सबस्क्राइब को आप सर्ब्सक्राइब करें पर किलिक कर दीजिए पर ज्लेख करती कि मेरे आनियाली कोई लेटिस्ट वीडियो दोस्तों आप लोग कहाँ पर सबसे पहले देखने को जागी वहाँ पर आपको सारी चीजे मैच अपडेट्स आपको सबसे पहले फ्री आपकाष्ट देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों अपस्टिक होता दिसमें इंग्लैंड बनाम अफगानिस्टान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्टकाप ODI टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वो कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों का टार्गेट यहां पर इंग्लैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कूर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कूर बड़ी नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस स्कूर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह पर फार्म करेगी और इसमें अगर लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इसमें अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर अगर इसी तरीके से यहां पर करते रहें तो इक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा, तो देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों अफगानिस्तान का जितना और भी ज़्यादा आसान हो जाएगा क्योंकि हम प्रेट फार्म आप लुक लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों देख रहे हैं आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप सना रहा है उसके बगलने बैल आइकन आजागा उसके लिक करके आल नोटिफिकेशन पर जरू क्लिक कर दी ताजा कि मेरे आने अली कोई वीडियो त दोस्तों आप लोग यहां पर सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों इंगलाएंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बड़ा और एक बहुत अहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ट का बोडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौ से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और आप कि आगर तो देखें कि आगर यह तरफ करेंगी और इस समय अगर हम लोग बनने बाची की बात करें तो इस समय अगर करती तो एक बड़ा इसकोज करना होगी कि यहां इन दोनों को आपनी तीम के लिए एक बड़ी पर्डर्श बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही ज़्यदा फैदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई बी अगर ए सबसे बेस्ट प्लेटफार्म आप लोग लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों देख रहे हैं आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप सब्सक्राइब कर दिए और साथ में लाइव चाट सेक्शन में भी दिया गया मेरे टेली ग्राम चैनल को जोईन कर लिए महां पर दोस्तों आप से को ता इसमें इंगलेंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुत बड़ा और एक बहुत अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्ट का पोडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपन पर इंगलेंड को देगी क्योंकि यह टीEM बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कॉर बगण के देना होगा क्योंकि अगर स्कॉर ही नहीं बनेगा तो समने वाले टीम को बहुत आराम से अnsके कर सकती है तो दोस्तों देखती है कि आगर यह टीम किसस तرहा पर टीम के लिए एक बड़ी partnership बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के पीछ बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों रहें अभी तक मेरे वीडियो को लाइक नहीं कहां शल्दी जाकरी वीडेयो को लाइक कर दीजिए फ्लीज लोग देखने वावर्ट लाइब मैस्स देखने है सबसे बैस प्लेटवर्म आप लोग लिए वाला हुने तो दो दोस्तों नीचे अजिए सबस्क्राइब को अप लाइफ चार्ट सेक्षन में भी दिया गया मेरे टेली ग्राम चैनल का लिंक आप लोग जल्दी जा करके मेरे टेली ग्राम को जोन कर लीजे वहाँ पर आपको सारी चीजे मैश अपडेट्स आपको सबसे पहले फ्री आपकाश्ट देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों अपसे अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंगलैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहां पर करती रही तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों को कोसिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णर्शिप बनानी होगी जितने ब भी कोई सेट बल्ले बाच खेल ला होता है तो अच्छा सा फिनिश देता दोस्तों अगर आप लोग नहीं तक मेरी वीडियो को लाइक नहीं कर दीजे प्लीस जित्नी फिर दो लोग लॉग देखना है वीडियो को लाइक कर दीजिए और जिया अगर आप लोग को लाइब तो जहांस तो एक बात और अगर आप लोग को मैच प्रेडिक्शन मैच चैनल एस रिपोर्ट फ्री आफकास्ट चाहिए दोस्तों लिंक के निचे डिस्क्रस्ट ने दिया गया और साथ में लाइफ चैट सेक्शन में भी दिया गया मैरे टेली ग्राम चैनल को जोएन कर लिए वहाँ पर आपको सारी चीजे मैच अपडेट्स आपको सबसे पहले फ्री आफकास्ट देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इसमें अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और आप देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंग्लैंड को देगी यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बनाकर देना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं को कोशिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णर्शिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के पीछ बनेगी उतना ही जैदा फायदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो देखते हैं कि यह आप लोग ने तक मेरे वीडो को लाइक निकाए बाद जल्दी जाकर वीडो को लाइक कर दीजित लोग देखना वाएव भी अगर देखने हैं सबसे बेश्ट प्रड़ेवाला होने तो दोस्तों देख रहा है आप लोग नीचे सब्सक्राइब कर करके अल में किलिक कर दी क कि मेरे आनियाली कोई लेटेश्ट वीडियो दोस्तों आप लोग कहां पर सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप सीक होता दिस्क में इंग्लैंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्टकप ओडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस स्कॉर ही नहीं बनेगा तो सब्सक्ण इस सकोर को बहुता आराम से कर सकती है तो देखषार करें ऑर इसल्मेट लोग बल्ले बाजिए कई बनानी होंगी तो बड़ी आपनीज्टान के बीच बननेगी उतना ही जैदा जहां פाईधा यहां पर अफगानिस्तान के बिच रहे तो देखते हैं कि यह आगिर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है तो अफ़ानिस्तान का जीतना और भी ज़दा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगोंने द क्लिक कर दी जो इसके बगलने बैल आइकन आ जाएगा उसपर क्लिक करके आल नोटिफिकेशन पर जुरूब क्लिक कर दी कि मेरे आनियाली कोई लेटेश्ट वीडियो तो सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप शीक होता दिसमें इंग्लाइंड बनाम बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्टकाप ओडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को दे बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कूर बना के देना होगा तो समने वाली टीम इस स्कूर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो दोस्तों देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह पर फार्म करेगी और इस समय अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो और अगर इसी तरीके से यहां पर करती रही तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा कि इन दोनों बल्ले बाजों को कोसिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णर्सिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बा सा मैं ह inherit कर दीजिए जितनीके को लोग देख रहें रुटलग को लाइब मैस देखने हैं सबसे बैस्ट प्रेडिक्सन मैं चैनल एस रिपोर्ट फ्री आफकाष्ट चाहिए दोस्तों लिंक के नीचे डिस्क्राइब दिया गया और साथ में लाइफ चाट सेक्शन में भी दिया गया मैंने टेली ग्राम चैनल को जोइन कर लीजे वहाँ पर आपको सारी चीजें मैंस अपडेट्स आ अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफ परफार्म करेगी और इस समय अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहां पर करती रही तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा को कि इन दोनों को को सिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी partnership बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस अगर आप लोग नहीं तक मेरे वीडियो को लाइक करदीजिए प्लीज जितने लोग देखने आप लोग को लाइब मैचे अपर सबसे पहले बात और अगर आप लोग को मैज प्रेडिक्शन मैं चैनल एस रिपर्ट फ्री आफकाष्ट चाहिए दोस्तों लिंक कर निचे ड मैंने टेली ग्राम चैनल का लिंक आप लोग जल्दिश जाकर को मैंने टेली ग्राम चैनल को जोइन कर लिए वहाँ पर आपको सारी चीज़ें मैश अपडेट्स आपको सबसे पहले फ्री आपकाश्ट देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप से को तद इसमें इंग्लेंड को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंग्लेंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के देना तो साफने वाले टीम इस स्कोर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो देखते हैं कि अगर यह टीम किस तरह पर फार्म करेगी और अगर हम लोग बलेबाजी की बात करें तो इस समया अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बलेऑजी कर रही है और अगर इसी तरिके से य आपर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगिर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों मैंसे कोई भी एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों आफगानिस्तान का जीतना और भी जैदा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगोंने देखा है कि जब भी कोई सेट बल्ले बाज खेल ला होता है तो है मैच को अच्छा सा फिनिस देता दोस्तों अगर आप लोग तक मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए प्लीस जितने भी लोग देखने हैं सबसे बेस्ट प्ल मैच चैनल एसे रिपोर्ट फ्री आफकाष्ट चाहिए दोस्तों लिंक के नीचे डिसक्रेश्ट ने दिया गया और साथ में लाइफ चैट सेक्शन में भी दिया गया मैए टेली ग्राम चैनल को जोईन कर लिए वहाँ पर आपको सारी चीज़े मैच अपडेट्स आपको से टीम है जो इस मकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा और अब देख अगर यह टीम किस तरह पर फार्म नाम करेगी और इस सिनगर हम लोग बने बात करें तो बड़ी वाजी बनानी होगी जितने बड़े साजी धार इन दौनोंं मैचे ऑफगानिस्तान के लिए लाधा बनाना हो और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों आफगानिस्तान का जीतना और भी जएदा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जब भी कोई सेट बल्ले बाज खेल ला होता है तो है मैच को एक अच्छा सा फिनिस देता है दोस्तों अगर आप लोग ने तक मेरी व सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों में इंगलाएंट बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुत ही बड़ा और एक बहुत अहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ट का वोडिया टीम के लिए और देखना देच्छास यह रहेगा कि वो कौन से टीम है जो इस मुकावले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिचुएसन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस 50 सोबर में आफगानिस्तान किते रणों को टार्गेट यहां पर इंग लैंड को देगी क्योंकि ये टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कूर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कूर ही न कि यहां इन दोनों को आपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णर्शिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के पीछ बनेगी उतना ही ज्यादा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तर आपके लिए लाइक निक है पहर जल्दी जाकर कर दिए प्रीस जितने भी देखने कर दीजिए और विड़ू लाइव मैंसे सबसेबसे प्लेटफर्म यह वाला होने वाला है तो दोस्तों नीचे सबस्क्राइब कर दिए यह बगलने बेल आइक कर देघा जाए वहां की मेर सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इसमें अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंगलैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस स्कोर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह पर फार्म करेगी और इस समय अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों आफगानिस्तां का जीतना और भी जएदा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जब भी कोई सेट बल्ले बाच खेल ला होता है तो है मैच को एक अच्छा सा फिनिस देता है तो अगर आप लोग नव क्लिक कर दिता कि मेरे आनियाली कोई वीडियो दोस्तों आप लोग कहां पर सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों इसमें इंगलेंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा रहा जो कि वर्ट का वोड देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड आराम से अचीव कर सकती है तो देखते हैं कि आगर यह तरह करें की तरद बड़े बाजी कि बात करें तो इस में अफगानिस्तान की टीम काफी समभल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहां पर करती रही तो एक बड़ा स्कूर्य एहां बणाना होगा स्वाफ भी ऐगर हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों अफवानिस्तान का जीतना और भी जयदा आसान हो जाएगा क्योंकि हम दोगों आप लोग लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों नीए देख रहे हैं आप लोग नीचे संस्क्राइब को आप से नारा उसके बगल ने बैल आइकर ना जाएगा उसके लिक करके आल नोटिफिकेशन पर जुरूब कर दी ताहरा की मेरे आनियाली कोई लेटेश्ट वीडियो दोस्तों आप लोग यहां पर सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों इंग्लैंड बनाम अफगानिस्तान के बीच बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्टकाप ओडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा क कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा औ इन दोनों को कोफिशस करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी partnership बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहाँ पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्ता अफगानिस्तान का जीतना और भी जैदा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जब भी कोई सेट बल्ले बाज खेल ला होता है तो यह मैच को एक अच्छा सा फिनिश दे सब्सक्राइब कर देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आपसे इंगलाएंट बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्टकाप ओडिया टीम के लिए और देखना देखना दिल्चरस यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्ता अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंग्लैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर ब बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहां पर करती रही तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों को कोसिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्टनर्सिप बनानी होगी जितने बड़े आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जब भी कोई सेट बल्ले बाच खेल ला होता है तो है मैच को एक अच्छा सा फिनिस देता है तो अगर आप लोग नहीं तक मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए प्लीज जितनी भी लोग देख रहे हैं वीडियो को लाइ पर आपको सारी चीज है मैच अपडेट्स आपको सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों अप्सक्राइब बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही अहम मुकाबला खेला जा रहा जो कि वर्ट का पोडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा up और को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो दोस्तो देखते हैं कि अगर यह टीम किस तराइपर अपर्फार्म करेगी और इससे मेच को बड़ी बड़ी बनानी हुगी जितने बड़े साझिधारी इन दोनों बल्ले बाज़ों के बीच इन दोनों बल्ले बाजा उमेंसे कोई भी अगर एक बल्ले बाज हो जाता है और आकरी तक खड़ा रहता दोस्ता अफगानिस्तान को जीतना और भी ज्यादा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जब भी कोईजिप बल्लेबाज खेल ला होता है तो अब देख रहे हैं आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप सना रहा है उस पर क्लिक कर दिए जो इसके बगलने बैल आइकन आ जागा उस पर क्लिक करके आल नोटिफिकेशन पर जुरू क्लिक कर दी ताया कि मेरे आनियाली कोई लेटेस्ट वीडियो दोस्तों आप लोग के यहां हम अफगानिस्तान के बीच बहुत बड़ा और एक बहुत अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्ट काप ओडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग यहां पर इंगलैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं बनेगा तो सावने वाले टीम इस स्कोर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो दोस्तों देखते हैं कि आगर यह ट को कोसिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी प्रणर्शिप बनानी होगी बड़े साजीदारी इन दोनो मेंकों बैखने से पांच कर दिए प्लीस जितने भी देखने को लाइब मैंच देखने हैं सबसे बेस्ट प्लेटफार्म आप लोग लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों देख रहे हैं आप लोग नीचे संस्क्राइब को आप संहारा उस पर क्लिक कर दिए जो इसके बगलने बेल आइक करना जागा पर क्लिक करके आल नोटिफिकेशन पर जरू कर दी ताज कि मेरे आनियाली कोई व्लेटिस्ट वीडियो तो सबसे पहले देखने को जागी वहां पर आपको सारी चीजे मैंच अपडेट्स आपको सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप से को ता इसमें इंग पावला खेला जा रहा है जो कि वर्ट का पोडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे ना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं बनेगा तो समने वाले टीम इस स्कोर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो दोस्तों देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह पर फार्म करेगी और इस समय अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इस समय अफगानिस्तान की टी तो दोनों बल्ले बाजों के भीज़ बनेगी उतना ही ज़्यदा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाज यह वाला होने वाला है तो दोस्तों नीज देख रहे हैं आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप सणारा उस पर क्लिक कर दिए जो इसके बगल में बैल आइक ना जाएक और लिए आने याली कोई वीडियो दोस्तों आप लोग के आप सबसे पहले देखने को जाए वहां पर आपको सारी चीजें मैच अपडेट्स आपको सबसे पहले फ्री आपकाश्ट देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप सब्सक्राइब इसमें इंग्लाइंट बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस 50 ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंग्लैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कूर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कूर ही नह बनाना होगा क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों को कोशिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णर्शिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के बिच बनेगी उतना ही ज्यादा फाइदा यहां पर अफ अगर आप लोग देखने वाला होने वाला होने वाला है तो दोस्तों नीचे अपर क्लिक कर दिए जरू कर दीए कि मेरे आनिया ली कोई वीडियो तो आप लोग के आप सबसे पहले देखने में जागी और आप लोग को मैच प्रडिक्शन मैच अनल एस रिपोर्ट फ्री आफ चैट सेक्शन में भी दिया गया मेरे टेली ग्राम चैनल का लिंक आप लोग जल्दी जा करके मेरे टेली ग्राम चैनल को जोन कर लीजे वहाँ पर आपको सारी चीजे मैच अपडेट्स आपको सबसे पहले फ्री आपकाश्ट देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप स्ब अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंगलैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहां पर करती रही तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों को कोसिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णर्शिप बनानी होगी जितने ब और भी कोई से बल्ले बाच खेलदा हुता है तो वहीं मैच को एक अच्छा सा फिनिज देता है दूस्तों अगर आप लोग देखने पर लुड़े को लाइप कर दीज़े प्लीज़े को लाइप मैच यह सबसे बेश्ट प्लेटफारम आप लोग लिए वाला हुने वाला है त इपर्ट फ्री आफकाष्ट चाहिए दोस्तों लिंक के निचे डिस्क्रेस्ट ने दिया गया और साथ में लाइव चाट सेक्शन में भी दिया गया मेरे टेली ग्राम चैनल का लिंक आप लिए वहाँ पर आपको सारी चीजे मैश अपडेट्स आपको सबसे पहले फ्री आफक कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इसमेच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस 50 ओबर में अफगानिस्तान की 13 टार्गे करेगी और इसमें अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इसमें अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहां पर करती रही तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा कोई इन दोनों बल्लेबाग कोई भी ऑगर एक बल्लेबाग सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है तो समस्ते लोग देखने को लाइब मैच धेखने हैं सबसे बेच्ट प्लैफॉर्म लigram होने लिए तो दोस्तों लिन देख रहे हैं आप लोग नीचे सस्क्राइब को अपसरा रहा कि मेरे आनियाली कोई लेटिस्ट वीडियो दोस्तों आप लोग के आपर सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों अपस्रीक होता दिस्क में इंग्लाइंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकावला खेला जारा जो कि वर् कि वो कौन से टीम है जो इस मुकावले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा औ तो देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह परफर्म करेंगी और इस समय अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से करते रही तो एक बड़ा इसको यहां बनाना होगा को इन इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णर्शिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के पीछ बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो देखते हैं कि यह आगिर इस टीम की गाली किस तर लोग देखने फिर वीडियो को लाइक कर दिजो अगर आप लोगो लाइब मैच देखने हैं सबसे बेश्च प्लेट फार्म लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों अब लोग नीचे असपर क्लिक कर दिजो इसके बगर बैल आइक करना जागा तो प्लिक कर दिए कोई सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि से 50 ओबर में अफगानिस्तान किते रनों का टर्गेट यहाँ पर इंग्लैंड को देगी क्योंकि ये team बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा score बना के देना होगा क्योंकि अगर score ही नहीं बनेगा तो समने वाले team इस score को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो दूस्तों देखते हैं कि अगर ये team किस तरह पर फर्फार्म करेगी और इसमें अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इसमें अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहाँ पर करती रही तो एक बड़ा स्कोल यहाँ बनाना होगा क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों को कोसिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्टनर्सिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों मैंसे कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों और भी जैदा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगोंने देखा है कि जब भी कोई सेट बल्ले बाज खेल ला होता है तो है मैच को एक अच्छा सा फिनिस देता है तो अगर आप लोग नहीं तक मेरी वीडियो को लाइक कर दीजे प्लीस जितनी वीडियो को लाइक कर दीजे अगर आप लोग को लाइब मैचस देखने हैं सबसे बेस्ट प्लेटफार्म आप लोग लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों लिए देख रहे हैं आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप सब्सक्राइब कर दीजिए उसके बगलने बैल आइक करना जैगा उस पर क्लिक क सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंगलैंड को देगी क्योंकि ये टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं बनेगा तो साबने वाली टीम इस स्कोर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो दोस्तो देखते हैं कि आगर ये टीम किस तरह पर फार्म करें कि और इस fakat आगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इसस बड़े साजीदारी इन दोनों बल्लेबाजों के बीच बनेगी उतना ही ज्यादा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्लेबाजों में से कोई बी अगर एक बल् लोग देखने वर वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप लोग को लाइब मैंचे देखने हैं सबसे बेस्ट प्लेटफरम आप लोग लिए वाला हुने वाला है तो दोस्तों देख रहा है आप लोग नीचे सब्सक्राइब कर दिए जो इसके बगलने बेल आइकन आ सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इसमें अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंगलैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस स्कोर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह पर फार्म करेगी और इसमें अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इसमें अफग अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों अफगानिस्तान का जीतना और भी जैदा आसा जाएगा क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जब भी कोई सेट बल्ले बाज खेल ला होता है तो है मैच को एक अच्छा सा फिनिस देता दोस्तों अगर आप लोग नहीं तक मेरी वीडियो को लाइक कर दीजे प्लीस जितनी वीडियो को लाइक कर दीजे और जिए आप देखने में जागी और आप लोगो मैच प्रिडिक्शन मैच चैनल एस रिपोर्ट फ्री आफकाष्ट चाहिए दोस्तों लिंक कर नीचे डिसकर ने दिया गया और साथ में लाइफ चाट सेक्शन में भी दिया गया मैरे टेली ग्राम चैनल को जोईन कर लिए वहाँ पर चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मकाबले में जीत अपने नाम दर्ज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कूर यहा तो समय वाले टीम इस स्कूर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह पर फार्म करेगी और इससमें अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इसमें अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी जैदा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों अगर आप वाला होने वाला है तो दोस्तों देख रहे हैं आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप सण आरा उस पर क्लिक कर दीजिए इसके बगलने बैल आइकना जागा उस पर क्लिक करके आल नोटिफिकेसन पर जुरू कर दी ताहां कि मेरे आनिया ली कोई वीडियो दोस्तों आप बात और अगर आप लोग को मैच प्रडिक्शन मैच चैनल एस रिपोर्ट फ्री आफकाष्ट चाहिए दोस्तों लिंक के नीचे डिसक्रस्पर ने दिया गया और साथ में लाइव चैट सेक्शन में भी दिया गया मैरे टेली ग्राम चैनल को जान कर लिए वहाँ पर आपको लिए रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंग्लैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कूर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कूर ही नहीं बनेगा तो स इसी तरीके से यहां पर करती रही तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों को कोसिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णर्शिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाज जो कि बीच बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ प्रेटफर्म आप लोग लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों देख रहे हैं आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप सब्सक्राइब कर दिए और साथ में लाइव चाट सेक्शन में वी दिया गया मैरे टेली ग्राम चैनल का लिंक आप लिए आपको सारी चीजें मैश आपको सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप से को तद इसमें इंग्लैंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्ट का बोडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा औ तो देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह परफांप करेगी और इसमें अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इसमें अफगानिस्तान की टीम क्टाफी समल करके बल्ले बात कर रही घ 알림 करते हिरए तो अगर यहां बड़ा skol यह बनाना होगा थोगि कि इन दोनों बल्ले बाद सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों अफगानिस्तान का जीतना और भी जैदा आसान हो जाएक क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जब भी कोई बल्ले बाद खेल ला होता है तो अच्छा सा फिनिश देता है तो अगर आप लोग नहीं तक मे सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आपको सबसे पहले देखने को मिलते बड़ा और एक बहुत एहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्टकाप ओडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस सम समने वाले टीम को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो दोस्तों देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह पर फार्म करेंगी और इस समय अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहां पर करती रही तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों को कोशिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णर्शिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीश बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहां पर अफग लाइक निए प्रिजिश्ट लोग देखने और वीडियो को लाइक कर दीजिश्ट अगर आप लोग को लाइब मैसे देखने हैं सबसे बेश्ट प्लेटफॉर्म आप लोग लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों नहीं देख रहा है आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहाँ बनाना होगा और अब देखते हैं कि से 50 ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टारगेट यहाँ पर इंगलैंड को देगी चूँकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही न इन दोनों बल्ले बाजों को कोशिस करनी होगी यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पाइच में बड़ी आप अंता ही जैदा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों अफग करें आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप सणारा उस पर क्लिक कर दी जो इसके बगलने बैल आइक करना जागा उस पर क्लिक करके आल नोटिफिकेशन पर जुरूग कर दी कि मेरे आनियाली कोई लेटेश्ट वीडियो तो सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्त बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्ट काप ओडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को दे बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कॉर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कॉर ही नहीं बने गा तो सामने वाले टीम इस स्कॉर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो दोस्तों देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह पर फार्फरां करें और इस समय हम की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहां पर करती रही तो एक बड़ा इसकों ह dona ना होगा कि इन दोनों ज 갖़ो को कोसिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी कोई से ऐडपले बाच खेल ला होता है तो घर लोगो एक अच्छा सा फिनिच देता दोस्ते हैं अगर आब अभी तक मेरी वीडा को लाइक कर दीजे पीस लोग देखने क्षेशब्स को लाइप मैंचस देखनें हैने और अगर आप लोग को मैच प्रेडिक्शन मैच चैनल एस रिपोर्ट फ्री आफकाष्ट चाहिए दोस्तों लिंक के नीचे डिसकर ने दिया गया और साथ में लाइफ चैक्शन में भी दिया गया मेरे टेली ग्राम चैनल का लिए वहाँ पर आपको सारी चीजे मैच अपडे पिन्फिया खाए इस इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेसन को देखें तो इस समय अफ्गानिस्तान की टीम आगे है अफ्गानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि सब्सक्राइब के तरह आपर इं तो इसमें अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहाँ पर करती रही तो एक बड़ा इसको यहाँ बनाना होगा तो इन दोनों बल्ले बाजों को कोसिस करनी होगी कि यहाँ इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णर्शिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही ज़्यदा फैदा यहाँ पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो देखते हैं कि यह आगीर इस टीम के गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ली बाजोंमें से खोई भी फियका एक बल्ली बाज सेट आपर जल्दी जाकर लिए कर दीए बर वीडSc कर दीजिये और आप लूग से लाइपंचे यह वाला होने वाला है तो दोस्तों देख रहे हैं आप लोग नीचे संस्क्राइब को आप सना रहा है उसके बगलने बैल आइकन आ जागा उस पर क्लिक करके सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप से कोता दिसमें इंग्लैंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्टकाप ओडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रणों को टार्गेट यहां पर इंग लैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कूर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कू आने वाले टीम इस स्कोर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो देखते हैं कि आयगर यह टीम किस तरह पर-फ़रम करेगी और इसमें अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इसमें अफ़िस तरीकल क्ते रहे हैं और अगर इसी तरीकल से यहां करती रही तो एक बड़ा इसको यहां बनाना होगा कि इन दोनों बल्ले बाजों को को सिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णर्शिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के पीछ बनेगी उतना ही ज्या और आप लोगे अभी तक मेरी वीडियो को लाइक कर दीजे प्लीस यतुने लोग देखना है वीडियो को लिजय कर दीजे और जिया लुंस तो अगर आप लोग लोगो लाइप मैचे देखनी है सबसे बेस्ट तोर अगर आप लोग को मैच प्रडिक्शन मैच चैनल एस रिपोर्ट फ्री आफकाश्ट चाहिए दोस्तों लिंक के नीचे डिसक्रस्पन दिया गया और साथ में लाइफ चैट सेक्शन में भी दिया गया मेरे टेली ग्राम चैनल का लिए वहाँ पर आपको सारी चीजे मैच अपडेट्स आपको सबसे पहले फ्री आफकाश्ट देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप से कोता दिसमें इंग्लाइंट बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्ट का पोडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड आराम से अचीव कर सकती है तो देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह पर फार्म करेगी और इस समय अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहां पर करती रही तो एक बड अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों आफगानिस्तान का जीतना और भी जैदा आसा जानों जाएगा क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जब भी कोई सेट बल्ले बाज खेल ला होता है तो है मैच को एक अच्छा सा फिनिस देता दोस्तों अगर आप लोग नहीं तक मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए प्लीज जितने वीडियो को लाइब मैचस देखने है सबसे बेस्ट प्लेटफार्म आप लोग लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों नहीं देख रहे हैं आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप सब्सक्राइब कर दीजिए जो इसके बगलने बेल आइकन आ जाए उस पर क्लिक करके आल नोटिफिकेशन पर जुरू कर दीज आप लोग को यहां पर सबसे पहले देखने को जागी तो जियांस तो एक बात और अगर आप लोग को मैच प्रडिक्सन मैच चैनल एस रिपोर्ट फ्री आफकाष्ट चाहिए दोस्तों लिंक के नीचे डिसक्राइब ने दिया गया और साथ में लाइफ चैक्शन में भी द देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड आराम से अचीव कर सकती है तो देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह पर फार्म करेगी और इस समय अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहां पर करती रही तो एक बड अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों आफगानिस्तान का जितना और भी जैदा आसा क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जब भी कोई सेट बल्ले बाज खेल दा होता है तो है मैच को एक अच्छा सा फिनिस देता दोस्तों अगर आप लोग नहीं तक मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए प्लीस जितनी भी दो लोग देख रहे हैं वाला होने वाला है तो दोस को मैच प्रडिक्शन मैच चैनल एस रिपोर्ट फ्री आफकाष्ट चाहिए दोस्तों लिंक के निचे डिस्क्रेस्ट ने दिया गया और साथ में लाइफ चाट सेक्शन में भी दिया गया मैरे टेली ग्राम चैनल को जोईन कर लीजे वहाँ पर आपको सारी चीजे मैच काबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचा और इस समय अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहां पर करती रही तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा क्योंकि इन दोनों को कोसिस करनी होगी कि यहां इन दोन भी अगर एक बलने बाद सेट हो जाता है और अखरी तक खड़ा रहता है दोस्ट अफगानिस्तान का जितना और भी ज़्यदा आसाल हो जाएगा क्योंकि हम दोगोंने देखा है जब भी कोई बलने बाज खेला होता है तो है मैच को एक अच्छा सा फिनिस देता है थोस्तों अब लोग को लाईक करेंज़ाएं चाहिए खोर कर 추क्राइं और किलिक करदीए की मेरे ऐनी फिर विडियो तस्थ आप लोके हैं पर सबसे पहले देखने मैं जागी तो एक बात और अगर आप अप मैच परिक संगे ऊऩ्स पर सब्लस्चन इसके रस्पन ने दिया गया और साथ में लाइव चाट सेक्षन में भी दिया गया मैरे टेली ग्राम चैनल का लिंक आप लोग जलदी जाकर करें मैरे टेली ग्राम को जोइन कर लीजे वहाँ पर आपको सारी चीजे मैश अपडेट्स आपको सबसे पहले फ्री आपकाश्ट कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहाँ बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते लनों को टार्गेट यहाँ पर इंग्लैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस स्कोर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो दोस्तों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णर्शिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहाँ पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगिर इस टीम की गाली किस एक बल्ले बाज लुगा सेट फिल जाता है और अखरी तक खाड़ा रहता है और विभी जैदा आसान हो जाएं स्बसेप्नेशाइन वाला होने और थो दोस्तों लिए आप अपको नीचे सब्सक्राइब को आप सनारा उस पर क्लिक कर दिए जो इसके बगलने बैल आइकन आ जागा उस पर क्लिक करके बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्टकाप ओडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देख क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस स्कोर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो दोस्तों देखते हैं कि अगर यह टीम किस तरह पर फार्म करेगी और इस समय अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इस समय अगर अफगानिस्तान की टीम क बीच बनेगी उतना ही ज्यादा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दो अगर आप लोग को लाइब मैचस देखने हैं सबसे बेश्ट प्लेटफार्म आप लोग लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों देख रहे हैं आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप सना रहा उस पर क्लिक कर दिए जो इसके बगलने बैल आइक करना जागा उस पर क्लिक सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंगलैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कूर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कूर ही नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस स्कूर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो देखते ह Knowledge है तो देखते हैं कि अगर यह टीम किस तरह पर फॉर्म करेगी और इस समय तो इसामें अफगानिस्तान की टीम काफी समझी करके बनेगा है और अगर इसी तरीके से यहां पर करती तो एक बड़ा स्कोर? नहींद बनानी की तो देखते हैं कि आगे इस टीम की गाली किसい तरफ जाती ? क्योंकि इन दोनों बल्ले बाचों में से कोई भी एक बल्ले बाच सेथ हो जाता है और आगरी तक खड़ा रहता है दोस्तों अफगानिस्तान का जीतना और भी जैदा आसान नहीं कि मैश होता है तो एक चेदर अच्छा चाहिए दोस्तों लिंक के निचे डिसक्राइब और साथ में लाइब चाहिए वहां पर आपको सारी चीजे मैश अपडेट्स आपको सबसे पहले फ्रीया काश्ट देखने को मिलते रहेंगे अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्टकाप ODI टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिचुएशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीदना चाहती है तो एक बड़ा स्कूर यहाँ बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहाँ पर इंगलैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस स्कोर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो दोस्तों देखते हैं कि अगर यह टीम किस तरह पर फार्म करेगी और इससमें अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इसमें अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहाँ पर करती रही तो एक बड़ा स्कोर यहाँ बनाना होगा कोगि इन दोनों बल्ले बाजों को कोसिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी partnership बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के पीछ बनेगी उतना ही ज़्यदा फैदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस जाती कोई बने बाजो कोई बडाज सेट हो जाता है और आक्री तक खड़ा रहता है तो अफ्गेस्तान का जीतना औरब्य जैदा आसान हो जाएगा क्योंकि हम यह कुई ऊइट को यह सेट में लग जोग नेटक है तो दोस्तों अब लोग नीका उन्हें ब 115 लाइक कर दीज आल नोटिफिकेशन पर जुरू क्लिक कर दी ताज कि मेरे आनियाली कोई व्लेटेश्ट वीडियो दोस्तों आप लोग के आपर सबसे पहले देखने को जागी तो जहांस तो एक बात और अगर आप लोग को मैच प्रिडिक्शन मैच चैनल एस रिपोर्ट फ्री आफकाश्ट चाहिए दोस्तों लिंक कर नीचे डिसक्रस्ट ने दिया गया और साथ में लाइफ चाट सेक्शन में भी दिया गया मैरे टेली ग्राम चैनल का लिंक आप लोग जल्दी जाकर करें मैरे टेली ग्राम चैनल को जान कर लिए वहाँ पर आपको सारी चीजे मैच अपडेट्स तो सबसे पहले फ्री आपकाश्ट देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों अपसे को तद इसमें इंग्लाइंट बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्ट का पोडिया टीम के लिए और देखना देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान कित्ते रहनों को टार्गेट यहां पर इंग्लैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कूर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कूर ही नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इ कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णर्शिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही जैदा फैदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगर इस टी कर दीजिए प्लीस जितने विडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप लोगो लाइब मैचस देखने हैं सबसे बेस्ट प्लेटफार्म आप लोग लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों नीचे सबस्क्राइब को आप सब्सक्राइब कर दिजिए इसके बगलने बेल सबस्क्राइब कर देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इसमें अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान कितने रनों को टार्गेट यहां पर इंगलैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस स्कोर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो दोस्तों देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह पर फार्म करेगी और इसमें अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इसम वेड़े साजीदारी दोनों बल्ले बाजों के बीज़ बनेगी उतना ही ज्यादा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगिर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई बी अगर एक बल बेस्ट प्लेटफर्म लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों देख रहे हैं आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप सब्सक्राइब कर दिए और साथ में लाइव चाट सेक्शन में वी दिया गया मेरे टेली ग्राम चैनल को जोईन कर लिए महां पर आपको सारी चीज़े मैच अपडेट्स आपको सबसे पहले फ्री आपकाश्ट देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप से को तद इसमें इंग्लाइंट बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्ट का पोडिया टीम के लि होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंग्लैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बनाकर देना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं बनेगा तो सामने वाल कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णर्शिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के पीछ बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगिर इस लोग देखने हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप लोगो को लाइप मैच देखने हैं सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म अप लोग लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों नीद देख रहे हैं आप लोग नीचे सबस्क्राइब को आप्सन आरा उस पर क्लिक कर सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप सबसे पहले देखने को मिलते वर्ट का पोडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मै को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह पर फार्म करेगी और लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इससमय अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहां पर करती रही तो एक बड़ा स् तो देखते हैं कि इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों अफगानिस्तान का जीतना और भी जैदा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगों ने देखा करने आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप सण आरा उस पर क्लिक कर दीजिए उसके बगल ने बैल आइकन आ जाएगा उस पर क्लिक करके आल नोटिफिकेशन पर जुरू क्लिक कर दी कि मेरे आनियाली कोई लेटेस्ट वीडियो तो सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप से को तद इसमें इंग्लैंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा जो कि वर्टकाप ओडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले म अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट हैं पर इंग्लैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस स्कोर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह परफार्म करेगी और इस समय अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहां पर करती रही तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णर्शिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही जैदा फैदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगर इस टीम क लाइक कर दीए प्लीज जितने लोग देखनें व्रीडियो लाइप मैबनेश देखने हैं सबसे बेस्ट प्लेटफ़र्म आप लोग लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों नी देख रहा है आप लोग नीचे संस्क्राइब को आप अपको सब्सक्राइब कर दो क्लिक करके मेरे टेली ग्राम चैनल का लिंक आप लोग जुल दिश जाकर को मेरे टेली ग्राम चैनल को जोइन कर लिए वहाँ पर आपको सारी चीजे मैश अपडेट्स आपको सबसे पहले फ्री आपकाश्ट देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों अपस्पिक होता दिसमें इंग्लैंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्टकप ओडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वो कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कूर यहाँ बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहाँ पर इंगलैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कूर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कूर ही नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस स्कूर को बहुत आराम से चीव कर सकती है तो दोस्तों एक आगर यह टीम के इस तरह perform करेंगी और इस समय अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहाँ पर करती रही तो एक बड़ा स्कोल यहाँ बनाना होगा कोई इन दोनों बल्ले बाजों को कोशिस करनी होगी कि यहाँ इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी partnership बनानी होगी जितने बड़े साजीधारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहाँ पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप लोग को लाइब मैचस देखने हैं सबसे बेश्ट प्लेटफार्म आप लोग लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों देख रहे हैं आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप सना रहा उस पर क्लिक कर दीजिए जो इसके बगल सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों का टार्गेट यहां पर इंगलैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कूर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कूर ही नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस स्कूर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह पर फार्म करेगी और इस समय अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इस समय अफगानिसटान की टीम काफी समझाल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहाँ पर करते रहे तो एक बड़ा swear यहाँ बनाना हुगा क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों को कोशिश करनी होगी कि यहाँ इन धोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी partnership बनानी होगी यतने बड़े साजीदार इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही ज़यदा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तो देखते हैं कि यह अगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई बी अगर एक बल्ले बाद सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्ता अफगानिस्तान का जीतना और भी ज्यादा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जब भी कोई सेट बल्ले बाज खेल ला होता है तो है मैच को अच्छा सा फिनिस देता है तो अगर आप आभी तक मेरे वीडियो को लाइक करदीजिए फ्लीज इतने आप लोगो को लाइफ मेच देखने हैं सबसे बेश्ट प्लेटफार्म आप लोगा हुने वाला है तो दोसो ली देख रहा है आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप सहना वहाँ लीकर देजिए उसके तो आप लोग जल्दिश जाकर करें मेरे टेली ग्राम चैनल को जोन कर लीजे वहाँ पर आपको सारी चीजे मैश अपडेट्स आपको सबसे पहले फ्री आपकाश्ट देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप से कोता दिसमें इंगलेंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्ट काफ ओडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रणों को टार्गेट यहां पर इंग्लैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस स्कोर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो दोस्तों देखते हैं कि अगर यह टीम किस तरह पर फार्म करेगी और इससमें अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इसमें अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहाँ पर करती रही तो एक बड़ा इसको यहाँ बनाना होगा क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों को कोसिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णर्शिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही ज़्यदा फैदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाज पर क्लिक कर दी जो इसके बगलने बैल आइकन आ जागा उसपर क्लिक करके आल नोटिफिकेशन पर जुरू क्लिक कर दी ताज कि मेरे आनियाली कोई व्लेटिस्ट वीडियो तोस्तों आप लोग के आप सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप सब्सक्राइब इसमें इंग्लैंड बनाम अफगानिस्टान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्टकाप ODII टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कॉर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस फचास ओबर में आफगानिस्तान कितने रनों को टार्गट यहां पर इंगलैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कॉर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कॉर नहीं बनेगा तो सावने वाले टीम इस स्कोर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो जोकि देखते हैं कि अगर ये çeam किस तरह परफ़ाम करेगी और इस दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पाtrisiniब बनने होगी जितने बड़े साजी दारी इन दोनों बल्लेबाच्टों के पीछ बएगी मैंस पर और एकता है और आउन केवह होटा है क्यों सबसे ब्लेट और लोगों को भीडिक्स प्लिक वाला होने वाला है तो डोस्टो नहीं देख रहें आप लोग नीचे शुद्अ पर क्लिक कर सुरान कि मेरे आनियाली कोई व्लेटिस्ट वीडियो दोस्तों आप लोग के आपर सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों इंग्लाइंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बड़ा और एक बहुत ही अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्ड का वोडिया टीम के कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंगलैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस स्कोर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह पर फार्म करेगी और इससमें अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इससमें अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहां पर करती रही तो देखते हैं कि यह आगिर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों अफगानिस्तान का जीतना और भी जैदा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगों इसके बगलने बैल आइकन आजाएगा उसपर क्लिक करके आल नोटिफिकेशन पर जुरू क्लिक कर दी ताजा कि मेरे आनियाली कोई लेटेस्ट वीडियो दोस्तों आप लोग के आपर सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप शीक होता दिसमें नाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्ट का बोडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम ल स्कौर बनाकर देना होगा तो सामने वाले टीम इस स्कौर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो देखते है कि आगर यह टीम किस तरह पर फॉर्प करेंगी और इसलमें अगर हम लोग बले बाजी के बात करें तो इसमें अफगानिस्तान की टीम काफी समहल करके बले कि यहां इन दोनों को आपनी टीम के लिए एक बड़ी बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क जोस्तों अब लोग देखने वाला हुने वाला हुने आप लोग नीचे सबस्क्राइब कर दिछिए तो इसके बगलने बैल आइका आइक यहां किलिक कर दी करता की मेरे कोई लेटिश्ट वीडियो तो आप सबसे पहले सब्से पहले देखने में जागी वेगार आप लोग सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इसमें अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंग्लैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस स्कोर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह पर फार्म करेगी और इसमें अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहाँ पर करती रही तो एक बड़ा स्कोर यहाँ बनाना होगा क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों को कोशिस करनी होगी कि यहाँ इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णर्शिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहाँ पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगिर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई अगर एक सेट हो जाता है और आखरी तख खड़ा रहता है दोस्तो आफगानिस्तान का जीतना और भी जैदा आसान हो जाएगा क्योंकि हम दोगोंने देखा कि जब भी कोई सेट बल्ले बाज खेल ला होता है तो अच्छा सा फिनिस देता है तो आप लोग नावी याँव लोक लीड़ा है उससे बेस्ट प्लेटफर्म आप लोग को लाइए वाला हुने वाला है तो दोस्टो लिए देख रहे हैं आप लोग नीचे सबस्क्राइब करके को और नोटिफिकेशन पर च्रूप कर दिता कि मेरे आनी-ाली कोई व्लेटिस्ट वीडियो दुस्त तो आप लोग के यहां पर सबसे पहले देखने में जागी तो जिहांस तो एक बात और अगर आप लोग को मैच प्रडिक्शन मैच चैनल एस रिपोर्ट फ्री आफकाष्ट चाहिए दोस्तों लिंक के नीचे डिसक्राइब ने दिया गया और साथ में लाइफ चाट सेक्शन म कावले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास और इस समय अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहां पर करती रही तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा को कि इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार् बड़ा रहता है दोस्तों आफगानिस्तान का जीतना और भी जैदा आसान हो जाएगा क्योंकि हम दोगोंने देखा है कि जब भी कोई सेट बल्ले बाच खेल ला होता है तो है मैच को अच्छा सा फिनिस देता है दोस्तों अब लोग नहीं तक मेरे वीडियो को लाइक कर क्लिक कर दी कि मेरे आनियाली कोई लेटेश्ट वीडियो दोस्तों आप लोग कहां पर सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप शिक होता दिसमें इंग्लाइंट बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही अहम मुकावला खेला ज टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाह करने गा तो सामने वाले टीम इस स्कोर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह पर्फॉर्म करेंगी और इस व्लोग बल्य बाज़ी की बात करें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम काफी समखल कर के बल्य बाज़ी कर रही है और अग तो देखते हैं कि यह आगिर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई भी अगर एक बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों अफगानिस्तान का जीतना और भी जैदा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगों आप लोग लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों लिए देख रहा है आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप सनारा उस पर किलिक कर दिए जो इसके बगलने बैल आइकन आ जागा उस पर क्लिक करके आल नोटिफिकेशन पर जुरू कर दी ताजा कि मेरे आन याली कोई वी कीज़ें मैच अपडेट्स आपको सबसे पहले फ्री आपकाश्ट देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों अपस्रीकोता दिसमें इंग्लाइंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा जो कि वर्ट का पोडिया ट देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रहनों को टार्गेट यहां पर इंग्लैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं बनेगा तो साबने वाले टीम इस स् को यहां बनाना होगा कि अन दोनों बड़े बाजों को कोसिस करनी होगी कि इस तिम के लिए एक बड़ी पार्ड़िए को लायक निखा अब जलदी जाकर वीड़ो को लाइक कर दिए प्लीस जितनी फिद्र लोग देखने और आप लोग को लाइप मैचे देखने हैं सबसे बेस्ट प्लेटफर्म मैं चैनल एस इस रिपोर्ट फ्री आफकाष्ट चाहिए दोस्तों लिंक के नीचे डिसक्रस्ट ने दिया गया और साथ में लाइफ चैट सेक्शन में भी दिया गया मेरे टेली ग्राम चैनल का लिंक आप लिए आपको सारी चीजे मैश अपडेट्स आपको सबसे पहले फ्री कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैश की सिचुईशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैश को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अप देखते हैं कि से पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंग्लैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस स्कोर को बहुत आराम स से अचीफ कर सकती है तो दersonत देखते हैं कि आगर यह टीम किस करें करेंग और इससे में लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इसमें अफगानिस्तान की फैदा यहां पर अफगानिस्तान ने की देखती है कि यहां इस टीम की गाली किस तरब जाती कुई दोनों बखाजों मैं से कोई एक बन्ले बाज सेट हो जाता है और आकरी तक ख़ड़ा रहता दोस्ता आंगी क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जब भी कोई सेट बल्ले बा देखने हैं सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म आप लोग लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों नीज देख रहे हैं आप लोग नीचे सब्सक्राइब को आप सब्सक्राइब कर दिया गया और साथ में लाइव चार्ट सेक्शन में भी दिया गया मेरे दोस्तों आप सब्सक्राइब इसमें इंग्लैंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्टकाप ओडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंगलैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस स्कोर को बहुत आराम से अचीव कर सकती ह तो देखते हैं कि अगर यह टीम किस तरह पर फार्म करेगी और इससमें अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इससमें अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहां पर करती रही तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना ह क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों को कोसिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णर्शिप बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के पीछ बनेगी उतना ही ज्यादा फैदा यहां पर अफगानिस्तान के देखने हैं सबसे बेस्ट प्लेटफर्म लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों नीचे सबस्क्राइब करके अनुटिक कर दीजिए जरू कर दीजिए कि मेरे आनियाली कोई लेटिस्ट वीडियो तो आप अपर सबसे पहले देखने में जागी और अगर आप सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे इंगलेंट बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्ट का वडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंग्लैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस स्कोर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह पर फार्म करेगी और इससे में अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इसमещ मैं अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहां पर करती रही तो एक बड़ा स्कोर को बनाना होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के पीछ बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई अगर बल्ले बाज सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों अफगानिस्तान का जीतना और भी जैदा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जब भी कोई सेट बल्ले बाज खेल ला होता है तो है मैच को एक अच्छा सा फिनिस देता है तो अगर लगना है अभी तक मेरे वीडो को लाइक नहीं कर दिए प्लीज जितने फिर लोग देखने वर वीडो को लाइक कर दिजिए और अगर आप लोग को लाइफ मैचे सबसे बेस्ट प्लेटफर्म अपसे लिए होने वाला है तो दोस्तों नीचे आप लिए आप लिए तो दोस सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इसमें अफगानिस्तान की टीम आगे है अगर इसमें मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कूर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओवर में अफगानिस्तान कितने रनों को टार्गेट यहां पर इंग्लैंड को देगी क्यूकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कूर बनाके देना होगा क्यूकि अगर स नहीं बनेगा तो साबने वाले टीम इस स्कूर को बहुत आराम से चीफ कर सकती है तो दीद्दोनों ब्लेबाज़ें को कोशे करनी होगी क्या इन डोनों को अपनी टीम के लिए एक बनानी होगी जितने बड़े साजीदार इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही ज्यदा फाइदा यहाँ पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस तरफ जाती क्योंकि इन दोनों बल्ले बाजों में से कोई बीधर सेट हो जाता है और आखरी तक खड़ा रहता है दोस्तों अफगानिस्तान का जीतना और भी जएदा आसान हो जाएगा क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जब भी कोई सेट बल्ले बाच खेल ला होता है तो है मैच को एक अच्छा सा फिनिस देता है दोस्तों अगर आप सबसे पहले देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप सबसे पहले अफगानिस्तान के बीच बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्टकाप ओडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंगलैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती ह कि एक बड़ा स्कोर बना के देणा होगा तो साफनेवाले टीम इस स्कॉर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो दोस्तों देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह पर करेगी और इस समय अगर बल्ले बाज़ी की बात करें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम काफी संमल करक तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा कि इन दोनों बल्ले बाजों को कोसिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी पार्णर्शिप बनानी होगी जितने बड़े साजीधारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही जैदा फाइद अभी तक मेरे वीडो को लाइक है अगर वीडो को लाइक कर दीजे प्लीस जितने भी आप लोग को लाइप मैच देखने है सब से बश्वेस्ट प्रयर यह होने वाला थो दो सो नीचे देख रहे हैं आप आप लोग जोलदी जाकर करें मेरे टेली गरम चैनल को जोन कर लीजे वहाँ पर आपको सारी चीजे हैं मैच अपडेट्स आपको सबसे पहले फ्री आपकाश्टी देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप स्पीक होता दिल समय इंग्लैंड बनाम अफगानिस्तान के बीच बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि वर्टकप ओडिया टीम के लिए और देखना दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा स्कोर यहां बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओबर में अफगानिस्तान किते रनों को टार्गेट यहां पर इंग्लैंड को देगी क्योंकि यह टीम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि एक बड़ा स्कोर बना के देना होगा क्योंकि अगर स्कोर ही नहीं बनेगा तो सामने वाले टीम इस स्कोर को बहुत आराम से अचीव कर सकती है तो दोस्तों देखते हैं कि आगर यह टीम किस तरह पर फार्म करेगी और इस समय अगर हम लोग बल्ले बाजी की बात करें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम काफी समल करके बल्ले बाजी कर रही है और अगर इसी तरीके से यहाँ पर करती रही तो एक बड़ा स्कोल यहाँ बनाना होगा तो कि इन दोनों बल्ले बाजों को कोसिस करनी होगी कि यहां इन दोनों को अपनी टीम के लिए एक बड़ी partnership बनानी होगी जितने बड़े साजीदारी इन दोनों बल्ले बाजों के बीच बनेगी उतना ही जैदा फाइदा यहां पर अफगानिस्तान के लिए रहेगा तो दोस्तों देखते हैं कि यह आगर इस टीम की गाली किस त लोग देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप लोग को लाइब मैच देखने हैं सबसे बेस्ट प्लेटफार्म आप लोग लिए वाला होने वाला है तो दोस्तों देख रहे हैं आप लोग नीचे subscribe को आप सणारा उस पर क्लिक कर दीजिए इसके बगलन वहाँ पर आपको सारी चीजे मैच अपडेट्स आपको सबसे पहले फ्री आपकाश्टी देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों आप से को तद इसमें इंग्लैंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकाबला खेला जा रहा है जो कि अब दिल्चास यह रहेगा कि वह कौन से टीम है जो इस मुकाबले में जीत अपने नाम तरज कर पाती है इस समय अगर हम लोग मैच की सिच्वेशन को देखें तो इस समय अफगानिस्तान की टीम आगे है अफगानिस्तान अगर इस मैच को जीतना चाहती है तो एक बड़ा इसको रहा बनाना होगा और अब देखते हैं कि इस पचास ओवर में अफगानिस्तान झाल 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 कर दो दो करने कि टुड़ कि यह से लंगे कि लिवार जालाएंगी। झाल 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 उपर झाल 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 इसन आफ nouns आहाई झाल इसन मी यह RIבה और अगर इसी तरीके से खेलते रहे तो इंग्लेंड यह मुकाबला जीते गी दोनों ख्राड़ी चाहेंगे कि यहां एक लंबी पार्णर से बने और विकेट्स ना गिरे आराम से भी खेलेंगे तो भी इस मैच में जीत जाएंगे तो यहां मैं आप लोग को बता देता हूं जो रिकार्ड रेट वो बहुत ही काम है फार ओवर में चार्च है माने की जुरुत नहीं है अगर यहां देखा जाए तो यहां पर इंग्लेंड का जो प्लान है इस मैच को बहुत जल्दी सल्दी फिनिस किया जाए क्योंकि जित जल्दी इस मैच को फिनिस करेंगे उतना ही जैदा फाइदा यहां पार England को होगा तो कि नत रंडट बहुत ज़़दा माहने रखता है इस ODI मैंच में क्योंकि नेट रेंडट ही decide करता है कि वह कौन से टैमें जो पॉइंट सेवल में ऊपर जाएगी और कौन से टैमें जो पॉइंट सेवल में नीचे जाएगी यहां पर मैं आप लोग को बता दू जो इंग्लेंड के लिए काफी मैच अच्छा रहा नो डाउट इंग्लेंड यहां पर अच्छे तरीके से बल्ले बाजी कर रही है और इसी तरीके से अगर अच्छे तरीके से बल्ले बाजी करती रही तो इस मैच को जीते की भी और काफी खुजबी होगी यहां पर मैं आप लोग को बता दूं इंगलेंट जिस तरीके से यहां पर हर एक खिलाडी ने आपर पर किया पर अच्छा का साथ दमखं दिखाया धीरे धीरे यहां पर अगर मैं बात करूं तो इंगलेंट अपने नेचरल फार्म में नजर आ रही है और बहुत खुश भी है अगर आप लोग नहीं तक मैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे देख रहे हैं अगर आप लोग को फ्री आफकास्ट देखने को मिलने वाली है इंगलाइंट बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बड़ा और एक बहुत हैं मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ड का वोडिया टीम के लिए हैं तो दूसरी तरफ यहां पर पर पॉइंट सब्सक्राइब यहां पर बात करें के बॉटम त्म में यहां पर देखा गया है अगर नोगों ने पहली इनिक्स में अगर ने देखा कि इंगलैंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंद बाजी करी जिसके चलते हैं पर जो इसकोर दिया गया है वह एक नॉर्मल स्कूर है अब लग रहा ह चलो कोई बार नी थोड़ा सा कोभी कद्दार ऐसा हो जाता है बठा गया नेले मैच में इस चीश का जरूर ध्यान रखेंगे अगर हम लोग आज की मैच की सिच्वेशन को देखते हैं तो करन्ट सिच्वेशन इस मैच में साफ साफ दिख रहा है कि यहां पर इंग्लैंड बह मैं आप लोग को बता देता हूँ जो रिकार्ड रन रेट वो बहुत ही काम है हर ओवर में चार्च है माने की जुरूरत नहीं है अगर यहां देखा जाए तो यहां पर इंग्लैंड का जो प्लान है इस मैच को बहुत जल्दी सल्दी फिनिस किया जाए क्योंकि जित जल्द बडले बाजी कर रही है और अच्छी तरुके से करती रही है तो मैच को जीतेगी और काफ़ी खसरी होगी यहां पर मैं आप लोग को बता दूं इस तरीके से बहुत बहुत ल Harley Aww कर दीजिए नीचे देख रहे हैं सब्सक्राइब कर दीजिए उसके बगर में बेल एकाना जाए कोई भी लेटिश्ट वीडियो दोस्तों आप पर सबसे पहले देखने मुझा जिहांस तो एक बात और आप लोग को यहां पर मैच प्रेडिक्शन मैच अनलाइस रिपोर्ट आ मिलने वाली है तो इसमें इंग्लैंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही एहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ट का वोडियाई टीम के लिए तो दूसरी तरफ यहां पर सबसे लाश्ट वाली टीम है यहां पर बात करें पॉंट मैच को जीतेगी और प्वाइंट शेवल में उपर रवेड़ेगी तो इनके लिए एक बड़ा मैच जरूर रहा है टीम इंग्लैंड के लिए तो कहीं ना कहीं देखा जाए अफगानिस्तान अपसेट जरूर होगी क्योंकि आज कर मुकावला जैसा रहा थोड़ा सा डिस प अले बाद जो यहां पर क्रीज पर खड़ेगी अभी तक इस इनिंग्स को बहुत अच्छी तरीके से चला रहे हैं और अगर इसी तरीके से खेलते रहे तो इंग्लैंड यह मुकाबला जीतेगी दोनों ख्राड़ी चाहेंगे कि यहां एक लंबी पार्णर से बने और विके किया जाए क्योंकि जिते हले इस मैच को फिनिस करेंगे उतना ही ज्यदा फाइदा यहां पर इंग्लैंड को होगा क्योंकि नेट रेंट बहुत ज्यदा माहिने रखता है इस ओडियाई मैच में क्योंकि नेट रेंट ही डिसाइड करता है कि वह कौन से टीम जो पॉइंड उपर जाएगा और कौन से टैमें जो इबने नीचे जाएगी यहां पर मैं आप लोग को बतादों जो इंग्लैंड के लिए काफी मैच अच्छा रहा नो डाउट इंग्लैंड यहां पर अच्छे तरीके से बल्ले बाजी करती रही तो इस मैच को जीते की और काफी खुश भी दोड़को अबहें तक यह जल्दी जाकर वीडियो को सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे देख रहे हैं सब्सक्राइब कर दीजिए उसके भगण में बेले का ना जाकर करके आ आप लोग जल्दी जाकर मेरे टेलिग्राम चैनल को जोन के लिए वहां पर आपको सारी चीज़ें फ्री आपकास्ट देखने को मिलने वाली हैं दोस्तों आपस्विक को ता दुस्त में इंग्लाइंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बड़ा और एक बहुत हैं मुकावल है वह एक नॉर्मल स्कूर है अब लग रहा है कि यह यहां पर टीम इंग्लेंड इस मैच को जीतेगी और प्वांट शेवल में उपर रवेड़ेगी तो इनके लिए एक बड़ा मैच जरूर रहा है टीम इंग्लेंड के लिए तो कहीं ना कहीं देखा जाए अफगानिस्ता इस मैच में साफ साफ दिख रहा है कि यहां पर इंग्लेंड बहुत बढ़िया तरीके से खेल लेगी दोनों बल्ले बाद जो यहां पर क्रीस पर खड़ुए अभी तक इस इनिंग्स को बहुत अच्छी तरीके से चला रहे हैं और अगर इसी तरीके से खेलते रहे तो इस समाने की ज़रौत नहीं है अगर अगर देखा जाए तो यहां पर इंग्लेंड का जो प्लान इस मैच को बहुत जल्दी जल्दी फिनिश किया जाए त्योंकि चल्स को फिनिश करेंग तो मैं पर नीचे यहां पर मैं आप लोग को बता दूँ जो इंग्लेंड के लिए क और काफी खुस भी होगी यहां पर मैं आप लोग को बता दू इंगलेंड जिस त्रीके से यहां पर हर एक खिलाड़ी ने आपर पर पर्फॉर्म किया फर्स्ट इनिक्स में भी आपर अपना अच्छा का सा दमखम दिखाया धीरे धीरे यहां पर अगर मैं बात करूं तो क्लिक कर दी कोई भी लेटेस्ट वीडियो दोस्तों आप पर सबसे पहले देखने में जहांस तो एक बात और आप लोग को यहां पर मैज प्रेडिक्शन मैज चैनल आप लोग को फ्री आफकास्ट चाहिए दोस्तों लिंक कर नीच डिस्क्राप्शन ने दिया गया है मैरे आप लोग जल्दी जाकर मेरे टेलिग्राम चैनल को मिलने वाली है दोस्तों इंग्लाइंट बनाम अफगानिस्तान के बीच बहुती बड़ा और एक बहुती एहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ट का वोडिया टीम के लिए तो दूसरी तरह यहां पर सबसे कि इंग्लैंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंदबाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो स्कोर दिया गया है वह एक नॉर्मल स्कोर है अब ऐसा लग रहा है कि यह यहां पर टीम इंग्लैंड इस मैच को जीतेगी और प्वाइंट शेवल में उपर रवेड़ेगी तो इनके लिए एक बड़ा मैच जरूर रहा है टीम इंग्लैंड के लिए तो कहीं न कहीं देखा जाए अफगानिस्तान अफसेट जरूर होगी क्योंकि आज कर मुकाबला जैसा रहा थोड़ा सा डिस पॉंट ही जरूर है चलो कोई बार नी थोड़ा सा कोभी करतार ऐसा हो चाहेंगे कि यहां एक लंबी पार्णर्शिक बने और विकेट्स ना गिरे आराम से भी खेलेंगे तो भी इस मैच में जीत जाएंगे तो यहां मैं आप लोग को बता देता हूं जो रिकार रंडेट वो बहुत ही काम है फार ओवर में चार्च है माने की जरूरत नहीं है अ कौन से टेम जो पॉइंट जेवर में नीचे जाएगी यहां पर मैं आप लोग को बता दूँ जो इंग्लैंड के लिए काफी मैच अच्छा रहा नो डाउट इंग्लैंड यहां पर अच्छे तरीके से बल्ले बाजी कर रही है और इसी तरीके से अगर अच्छे तरीके से नजर आ रही है और बहुत खुष भी है अगर आप लोग नहीं तक मैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे देख रहे हैं सब्सक्राइब कर दीजिए उसके बगल में बैल एकाना जाए कोई भी लेटिस्ट वीडियो दोस्तों आप लोग कर सबसे पहले देखने मिल सब्सक्राइब कर देखने को मिलने वाली है दोस्तों इंग्लाइंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ड का वोडिया टीम के लिए तो दूसरी तरह यहां पर सबसे लास्ट वाली टीम है यहा बाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो स्कोर दिया गया है वह एक नॉर्मल स्कोर है अब ऐसा लग रहा है कि यह यहां पर टीम इंग्लेंड इस मैच को जीतेगी और प्वाइंट शेवल में उपर रहेड़ेगी तो इनके लिए एक बड़ा मैच जरूर रहा है टीम नखेंगे अगर हम लोग आज की मैच की सिच्वेशन को देखते हैं तो करंट सिच्वेशन इस मैच में साफ साफ दिख रहा है कि यहां पर इंग्लेंड बहुत बढ़िया तरीके से खेल लए इस दोनों बल्ले बाद जो यहां पर क्रीस पर खड़ हुए अभी तक इस इनि यहां पर इंग्लेंड को बता दूँ जो इंग्लेंड के लिए काफी मैच अच्छा रहा नो डाउट इंग्लेंड यहां पर अच्छे तरीके से बल्ले बाजी कर रही है और इसी तरीके से अगर अच्छी तरीके से बल्ले बाजी करती रहे तो इस मैच को जीते की बी और काफी खुस भी होगी यहां पर मैं आप लोग को बता दूँ इंगलेंड जिस तरीके से आपर हरे खलाडी ने आपर पर पर्रफॉर्म किया फर्स्ट इनिक्स में भी आं प को आपसन आ रहा है उसके बगर में बैल एक आना जागा उस पर क्लिक करके आ लटिफिकेशन पर जरूब क्लिक कर दी ताकि मेरी आन्याली कोई भी लिटेश्ट वीडियो दोस्तों आप लोग को यहाँ पर मैच प्रेडिक्शन मैच अनलाइस इस रिपोर्ट आगर आप लोग अफगानिस्तान के बीच एक बहुत बड़ा और एक बहुत है मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ड का वोडिया टीम के लिए है कि अगर हम लोग बात करें तो पॉइंट स्टेवल में टॉप की टीम है तो दूसरी तरह यहाँ पर सबसे लाश्ट वाली टीम है यहाँ बात करें पॉइंट स्टेवल की बॉट्टम टीम में यहाँ पर देखा गया है अगर हम लोगों ने पहली इनिक्स में अगर हम लोगों देखा कि इंग्लैंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंद बाजी करी जिसके चलते हैं यहाँ पर जो दिया गया है वह एक नॉर्म इसका जरूर ध्यान रखेंगे अगर हम लोग आज की मैच की सिच्वाइशन को देखते हैं तो करेंट सिच्वाइशन इस मैच में साफ साफ दिख रहा है कि यहाँ पर इंग्लैंड बहुत बढ़िया तरीके से खेल रहे हैं और अगर इसी तरीके से खेलते रहे तो इंग् प्लानी की जरूरत नहीं है अगर यहां देखा जाए तो यहां पर इंग्लैंड का प्लान ने तो यहां पर नेट रेट बहुत जादा माहिने रखता है इस मैच में वह कौन से टेम जो पॉइंड जेबल में नीचे जाएगी यहां पर मैं आप लोगं को बता दू जो िंगलेन्ड के लिए काफी मैच अच्छा रहा नौ डाउट ईंगलेंड यहां पर अच्छे तरीके लिवह बंचा अठीर जाएग रही है जल्दी जाकर के मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे देख रहे हैं सब्सक्राइब का उपसन आ रहा है उसके बगल में बेल एकाना जाएक उसके पर क्लिक करके अल लटिफिकेशन पर जरूप कर दीजिए ताकि मेरी आनयाली कोई भी लेटिस्ट वीडियो दोस् देखने को मिलने वाली हैं इंग्लाइंड बनाम अफगानिस्तान के बीच बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही एहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ट का वोडियाई टीम के लिए तो दूसरी तरफ यहां पर सबसे लाश्ट वाली टीम है यहां पर बात करें पॉंट यहां पर टीम इंग्लैंड इस मैच को जीतेगी और पॉंट शेवल में उपर एवेड़ेगी तो इनके लिए एक बड़ा मैच जरूर रहा है टीम इंग्लैंड के लिए तो कहीं ना कहीं देखा जाए अफगानिस्तान अफसेट जरूर होगी क्योंकि आज कर मुकावला जै अगर इसी तरीके से खेलते रहे तो इंग्लैंड यह मुकाबला जीतेगी दोनों ख्रड़ी चाहेंगे कि यहां एक लंबी पार्णर सीब बने और विकेट्स ना गिरे आराम से भी खेलेंगे तो भी इस मैच में जीत जाएंगे तो यहां मैं आप लोग को बता देता हूं जो रिकायर रन रेट वो बहुत ही काम है हर ओवर मैं 4-6 माने की जरुद्वत नहीं है अगर यहां देखा जाए तो यहां पर इंग्लैंड का जो प्लान है इस मैच को बहुत जल्दी सल्दी फिनिस किया जाए पूंकि जते जल्दी समय को फिनिस करेंगे उतना ही ज्यदा यहां पर England को होगा क्योंकि net run rate बहुत ज़्यादा माहिने रखता है इस ODI match में क्योंकि net run rate ही decide करता है कि वो कौन सी टे में जो points टेबल में उपर जाएगी और कौन सी टे में जो points टेबल में नीचे जाएगी यहां पर मैं आप लोग को बता दूँ जो England के लिए काफी match अच्छा रहा नो डाउट इंग्लेंड यहां पर अच्छे तरीके से बल्ले बाजी कर रही है और इसी तरीके से अगर अच्छे तरीके से बल्ले बाजी करती रही तो इस match को जीते की भी और काफी खुस भी होगी करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे देख रहे हैं सब्सक्राइब का अपसन आ रहा है उसके बगन में बेल एकाना जागा उसपर क्लिक करके आ लटिकेसन पर जरूब कर दी दोस्तों आपस्विक को था दूस्त में इंग्लैंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बड़ा और एक बहुत ही एहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ड का वोडिया टीम के लिए है तो दूसरी तरह यहां पर सबसे लाष्ट वाली टीम में भात करें पाइली नीक्स में अगर हम लोग देखा के इंगलैंड ने बहुत बढ़ीया तरिके से गेंदबाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो स्कोर दिया गया है वह एक नॉर्मल स्कोर है अब ऐसा लग रहा है कि यह यहां पर टीम इंग्लेंड इस मैच को जीतेगी और पॉइंट शेवल में उपर रवेड़ेगी तो इनकी लिए एक बड़ा मैच जरूर रहा है टीम इंग्लेंड के लिए तो कहीं ना कहीं देखा जाए अफगानिस्तान अफसेट जरूर होगी क्योंकि आज का मुकाबला जैसा रहा थोड़ा सा डिस्पॉंट ही जरूर है चलो कोई बात नहीं थोड़ा सा को भी कद्दार ऐसा हो जाता है बठा गया नेले मैच में इस चीश का जरूर ध्यान रखेंगे अगर हम लोग आज की मैच की सिच्वेशन को देखते हैं तो करन्ट सिच्वेशन इस मैच में साफ साफ दिख रहा है कि यहां पर इंग्लेंड बहुत बढ़िया तरीके से खेल लए दोनों बल्ले बाद जो यहां पर क्रीस पर खड़ अगर यहां देखा जाए तो यहां पर इंग्लेंड का जो प्लान है सिस मैच को बहुत जल्दी सल्दी फिनिस की जाए car कि जित्यालदी स्मैच को फिनिस करेंगे इस फιάदा यहां पर इंग्लेंड बहुत जधा मयने रखता ऑप यहां पैर इंग्ण को अप्छे ट्रेbene यहांपर तरीके से चादर दिखायों यहां ऑपनक बात करूं अपने निचरल आ रही है और बहुत खूज सब assessments वीडियो को लाइक कर दीजिए अब लोग नहीं तक मैं चर्ण को सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे अब ज़रू कर दीजिए तो कोई भी लिटेस्ट वीडियो दोस्तों आप पर सबसे पहले देखने दो जिहांस तो एक बात और आप लोग को यहां पर मैच प्रेडिक्शन मैच अनलाइसिस रिपोर्ट आगर आप लोग को फ्री आफकास चाहिए दोस्तों लिंक कर नीचे डिस्क्रेप्शन ने दिया गया है मैरे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया और साथ में लाइफ चैट है तो दूसरी तरह यहां पर सबसे लाश्ट वाली टीम है यहां पर बात करें बॉट्टम टीम में यहां पर देखा गया है अगर हम लोगों ने पहली इनिक्स में अगर हम लोगों ने देखा कि इंग्लैंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंद बाजी करी जिसके चलते अपसेट जरूर होगी तुकि आज की मुकाबला जैसा रहा थोड़ा सा डिस्पॉंट ही जरूर है चलो कोई बार नी थोड़ा सा कोभी करतार ऐसा हो जाता है बठा गया ने अले मैच में इस चीच का जरूर ध्यान नखेंगे अगर हम लोग आज की मैच की सिच्वेशन को देखते हैं तो करेंट सिच्वेशन इस मैच में साफ साफ दिख रहा है कि यहां पर इंग्लैंड बहुत बढ़िया तरीके से खेल लाई दोनों बल्ले बाद जो यहां पर क्रीस पर खड़े अभी तक इसी इनिंग्स को बहुत अच्छी तरीके से चला रहे हैं और अगर इ इंग्लैंड का जो प्लान है कि इस मैच को बहुत जल्दी चल्सक्राइब करेंगे बहुत जैदा फैदा यहां पर इंग्लैंड को होंगा तो कि अच्छा रहा राऊ पर अच्छे तरीके से बल्लेमाजी करती रही तो कहुत जीतेंग और काफी खुस वगी होगी यहां पर मैं आप लोग को बता दू इंग्लेंट जिस तरी के से हाँ पर हरे खिलाडी ने आपर पर फर्फार्म किया फर्स्ट इनिक्स में भी आपर अच्छा का सब दमखं दिखाया दीरी-दीरी यहां पर अगर मैं बात करूं तो इंग्लेंट अपने निचुरल फर्म में रही है और बहुत खुस भी है अगर आप लोग नहीं तक मैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे देख रहे हैं सब्सक्राइब कर दीजिए उसके बगल में बहुत कर दीजिए कोई भी लेटिस्ट वीडियो दोस्तों आप पर सबसे पहले देखने मिलें जिहांस तो एक बात और आप लोग को यहां पर मैच प्रेडिक्शन मैच अनलाइस रिपोर्ट आगर आप लोग को फ्री आफकास चाहिए दोस्तों लिंक कर नीचे डिस्क्राइब कर दिया गया है मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया और साथ में लाइव चैट सक्षन में दिय तो दूसरी तरह यहां पर पॉइंट्स सबसे लाश्ट वाली टीम है यहां पर बात करें बाट्र टीम में यहां पर देखा गया है अगर हम लोगों ने पाईली इनिक्स में आगर हम लोगों देखा कि इंग्लेंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंद्बाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो स्कोर दिया गया है वो एक नॉर्मल स्कोर है अब ऐसा लग रहा है कि यह यहां पर टीम इंग्लेंड इस मैच को जीतेगी और प्वाइंट शेवल में उपर रवेड़ेगी तो इनके लिए एक बड़ा मैच जरूर रहा है टीम इंग्लेंड के तो कहीं न कहीं देखा जाए अफगानिस्तान अफसेट जरूर होगी क्योंकि आज की मुकाबला जैसा रहा थोड़ा सा डिस्पांटिक जरूर है चलो कोई बार नहीं थोड़ा सा कोभी कददार ऐसा हो जाता है बठा गया नेले मैच में इस चीश का जरूर ध्यान अगर हम लोग आज की मैच की सिच्वेशन को देखते हैं तो करंट सिच्वेशन इस मैच में साफ साफ दिख रहा है कि यहां पर इंग्लैंड बहुत बढ़िया तरीके से खेल लए दोनों बल्ले बाद जो यहां पर क्रीस पर खड़ गए अभी तक इस इनिंस को बहुत सब्सक्राइब यहां पर इंग्लैंड को बता दूँ जो इंग्लैंड के लिए काफी मैच अच्छा रहा नो डौट इंग्लैंड यहां पर अच्छे तरीके से बल्ले बाजी कर रही है और इसी तरीके से अच्छे तरीके से बल्ले बाजी करती रही तो इस मैच को जीते की भी और काफी खुस भी होगी यहां पर मैं आप लोग को बता दूं इंग्लैंड जिस तरीके से यहां पर हर एक खिलाड़ी ने आपर पर पर फर्फॉर्म किया फर्स्ट इनिंस में भी करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे देख रहें सब्सक्राइब का आप्शन आप शनारा उसके बगर में बेल एकाना जागा उसके क्लिक करके अल्टिफिकेसन बजरूब कर दी ताकि मेरी आन्याली कोई बीटिस्ट वीडियो दोस्टों आप लोग आप एक बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ड का वोडिया टीम के लिए तो दूसरी तरह यहां पर सबसे लाश्ट वाली टीम में यहां पर बात करें प्वांट सेवल की बाटम टीम में यहां पर देखा गया है अगर हम लोगों ने पहली इनिक्स में अगर हम लोगों देखा कि इंग्लैंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंद बाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो स्कोर दिया गया है वह एक नॉर्मल स्कोर है आपर मुकाबला जैसा रहा थोड़ा सा डिस्पॉंटिक जुरूर है चलो कोई बार नी थोड़ा सा कोभी कद्दार ऐसा हो जाता है बठा गया नेले मैच में इस चीच का जरूर ध्यान रखेंगे अगर हम लोग आज की मैच की सिच्वेशन को देखते हैं तो करन्ट सिच्वेश तो यहां मैं आप लोग को बता देता हूं जो रिकार रन रेट वो बहुत ही काम है फार ओवर में चार्च है माने की जुरूरत नहीं है अगर यहां देखा जाए तो यहां पर इंग्लेंट का जो प्लान है इस मैच को बहुत जल्दी सल्दी फिनिस किया जाए क्योंकि जित अच्छी तरीके से बल्ले बाजी कर रही है और इसी तुरुके से बल्ले बाजी करती रही तो मैच को जीते की और खुद भी होगी यहां पर मैं 아प लोग को बता दू लैंड जसी यहां पर हारे ख्लाडी नहीं पर पर फर्फौम कर दीजिए नीचे देख रहे हैं सब्सक्राइब को आप सब्सक्राइब कर दीजिए उसके बगर में बैल एकाना जाएक उस पर क्लिक करके आ लटिफिकेशन पर जरूब क्लिक कर दी ताकि मेरी आन्याली कोई भी लेटेश्ट वीडियो दोस्तों आप लोग को यहाँ पर चैनल को जान के लिए वहाँ पर आपको सारी चीजिए फिर आपकास्ट देखने को मिलने वाली हैं दूस्तों आप स्विक होता तो इसमें इंग्लाइंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती एहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ड क तरीके से गेंदबाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो स्कोर दिया गया है वह एक नॉर्मल स्कोर है अब लग रहा है कि यह यहां पर टीम इंग्लेंड इस मैच को जीतेगी और प्वाइंट शेवल में उपर रवेड़ेगी तो इनके लिए एक बड़ा मैच जरूर रह मैच में साफ साफ दिख रहा है कि यहां पर इंग्लेंड बहुत बढ़िया तरीके से खेल लाई दोनों बल्ले बाद जो यहां पर क्रीस पर खड़ुए अभी तक इसी इनिंग्स को बहुत अच्छी तरीके से चला रहे हैं और अगर इसी तरीके से खेलते रहे तो इंग्ल इंग्लेंड का जो प्लान इस मैश को बहुत जलनी चल्दी सरावत धारा इंगलेंड को պंच्छा रहे हैं और इसी तरीके से बल्ले बाजी करती रही तो इस मैच को जीते की भी और काफी खुस भी होगी यहां पर मैं आप लोग को बता दूं इंग्लेंड जिस तरीके से यहां पर हर एक खिलाडी ने आपर पर फर्फ़र्म किया फर्स्ट इनिक्स में भी आपर अपना अच्छा का सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे देख रहे हैं सब्सक्राइब का आपसन आ रहा है उसके बगल में बैल एकाना जागा उस पर क्लिक करके आल डिवीकेशन पर जरूब कर दी ताकि मेरी आन्याली कोई बीटिस्ट वीडियो दोस्तों आप लोग कहां पर सबसे पहले देख इंग्लेंड बना अफगानिस्तान के बीच एक बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही एहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ड का वोडिया टीम के लिए तो दूसरी तरह यहां पर सबसे लाश्ट वाली टीम है यहां पर बात करें पाटम टीम में यहां पर देखा गया ह अगर हम लोगों ने पाइली इनिक्स में अगर हम लोगों ने देखा कि इंग्लेंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंदबाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो स्कोर दिया गया है वह एक नॉर्मल स्कोर है आपर ऐसा लग रहा है कि यह यहां पर टीम इंग्लेंड इस मैच को जीतेगी और प्वाइंट शेवल में उपर रहेड़ेगी तो इनके लिए एक बड़ा मैच जरूर रहा है टीम इंग्लेंड के लिए तो कहीं ना कहीं देखा जाए अफगानिस्तान अपसेट जरूर होगी क्योंकि आज कर मुकाबला जैसा रहा थोड़ा सा डिस इसकी तरीके से खेलते रहे तो इंग्लेंड यह मुकाबला जीतेगी दोनों ख्रड़ी चाहेंगे कि यहां एक लंबी पार्णर से बने और विकेट्स ना गिरे आराम से भी खेलेंगे तो भी इस मैच में जीत जाएंगे तो यहां मैं आप लोग को बता देता हूं जो रिक इस वीडियो को लाइट करता है कि वह कौन सीटे में जो पॉइंड़ में नीचे जाएगी यहां पर मैं आप लोग को बता दूँ जो इंग्लैंड के लिए काफी मैच अच्छा रहा नो डाउट इंग्लैंड यहां पर अच्छे तरीके से बल्ले बाजी कर रही है और इसी सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे देख रहे हैं सब्सक्राइब कर दीजिए उसके बगल में बैल एक आना जाए कोई भी लिटेश्ट वीडियो दोस्तों आप लोग के आपर सबसे पहले देखने मुझा जिहांस तो एक बात और आप लोग को यहां पर मैच प्रेडिक्श सब्सक्राइब कर देखने को मिलने वाली हैं इंग्लाइंड बनाम अफगानिस्तान के बीच बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही एहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ड़ का वोडियाई टीम के लिए तो दूसरी तरह यहां पर सबसे लास्ट वाली टीम है यहां पर बात करें बाटम टीम में यहां पर देखा गया है अगर हम लोगों ने पाहली इनिक्स में अगर हम लोगों देखा कि इंग्लैंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंद बाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो इक नॉर्मल स्कूर है आप ऐसा लग रहा है कि यह यहां पर टीम इंग्लैंड इस मैच को जीतेगी और प्वाइंट शेवल में उपर रहेड़ेगी तो इनके लिए एक बड़ा मैच जरूर रहा है टीम इंग्लैंड के लिए तो कहीं न कहीं देखा जाए अफगानिस्तान अपसेट जरूर होगी क्योंकि आज कर मुकाबला जैसा थोड़ा सा डिस पॉंटी जुरूर है चलो कोई बार नी थोड़ा सा कोभी करतार ऐसा हो जाता है बठागया नेले मैच में इस चीछ का जरूर ध्यान रखेंगे अगर हम लोग आज के मैच की सिच्वेशन को देखते हैं तो करन्ट सिच्वेशन इस मैच में साफ साफ आराम से भी खेलेंगे तो भी इस मैच में जीत जाएंगे तो यहां मैं आप लोगों को बता देता हूं जो रिकाइड रंडेट वो बहुत ही कम है फार ओवर मैं चार्च है माने की जुरूरत नहीं है अगर यहां देखा जाए तो यहां पर इंगलेंट का जो प्लान है इस कि जलदी सलधी फिनिस करेंगी जाएंगे इस फैदा िडाएंग इंगलेंट को होगा सुछे तरीक से बले बाजी कर रही है और इससी मैच को जीते की बिए और काफी खुस होगी हम अब आप लोग को पता दू इंग्लेंड जी तरी के से यहां पर हर एक खिलाडी ने आपर पर फर्फार्म किया फर्स्ट इनिक्स में भी आपर अपना अच्छा का सथ दमखम दिखाया धीरी धीर यहां पर अगर मैं बात करूं तो इंग्लेंड अपने निचरल फार्म में नजर आ करना जागा उस पर क्लिक करके अलटिफिकेशन पर जरू किलिक करती ताकि मेरी आने आली कोई भी लेटेश्ट वीडियो दोस्तों आप लोग के आप सबसे पहले देखने में जहां तो एक बात और आप लोग को यहां पर मैंच प्रेडिक्शन मैंच अनल आइस रिपोर्ट अगर आप लोग को फ्री आफकास्ट देखने को मिलने वाली है दोस्तों इंग्लाइंट बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती अहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ट का बोडिया टीम के लिए तो दूसरी तरफ यहां पर पॉइंट स सबसे लाश्ट वाली टीम है यहां पर बात करें पॉइंट सेवल की बॉटम टीम में यहां पर देखा गया है अगर हम लोगों ने पाहली इनिक्स में अगर हम लोगों देखा कि इंग्लैंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंदबाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर ज जरूर रहा है टीम इंग्लैंड के लिए तो कहीं ना कहीं देखा जाए अफगानिस्तान अफसेट जरूर होगी क्योंकि आज की मुकाबला जैसा रहा थोड़ा सा डिस्पांट ही जरूर है चलो कोई बात नहीं थोड़ा सा कोभी कददार ऐसा हो जाता है बठा गया नेले म मैच की सिच्वेशन को देखते हैं तो करेंट सिच्वेशन इस मैच में साफ साफ दिख रहा है कि यहां पर इंग्लैंड बहुत बढ़िया तरीके से खेल लए दोनों बल्ले बाद जो यहां पर क्रीस पर खड़ गए अभी तक इस इनिंग्स को बहुत अच्छी तरीके से और अगर इसी तरीके से खेलते रहे तो इंग्लैंड यह मुकाबला जीतेगी दोनों ख्रड़ी चाहेंगे कि यहां एक लंबी पार्णर से बने और विकेट्स ना गिरे आराम से भी खेलेंगे तो भी इस मैच में जीत जाएंगे तो यहां मैं आप लोग को बता देता बहुत ही काम है हर ओवर में 4-6 माने की जुरुत नहीं है अगर यहां देखा जाए तो यहां पर इंग्लैंड का जो प्लान है इस मैच को बहुत जल्दी सल्दी फिनिस करेंगे उतना ही ज्यदा फाइदा यहां पर इंग्लैंड को होगा क्योंकि नेट रेंड बहुत मैं यहां पर मैं आप लोग को बता दूं इंगलेंड जैस्त जcomb其 Kenya अगरिदा यहां नहले को सब्सक्राइब कर दीजै नीचे देख रहे हैं सब्सक्राइब को आप सब्सक्राइब कर दीजिए उसके बगल में बैल एक आना जागा उस पर क्लिक करके आल लिटिफिकेशन पर जरूब कर दी ताकि मेरी आन्याली कोई भी लिटेस्ट वीडियो दोस्तों आप लोग को यहाँ पर मैस प्रेडिक्शन मैंच अनलाइस रिपोर्ट अगर आप लोग को फ्री आफकास्ट चाहिए दोस्तों लिंक करने चाट इसक्राइब कर देखने को मिलने वाली हैं दोस्तों आप स्ब्सक्राइब बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बढ़ा और एक बहुत ही एहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ट का बोडियाई टीम के लिए है तो कि अगर हम लोग बात करें तो मैन के तो डूसरी तरब इसे लाज़ वाली टीम में यहां पर बात करें प्वांट शेवल की बॉटम टीम में यहां पर देखा गया है अगर हम लोगों ने पाहली इनिक्स में अगर हम लोगों ने देखा कि इंग्लैंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंद बाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो स्कोर दिया गया है वह एक नॉर्मल स्कोर है अब लग रहा है कि यह यहां पर टीम इंग्लैंड इस मैच को जीतेगी और प्वांट शेवल में उपर रवेड़ेगी तो इनके लिए एक बड़ा मैच जरूर रहा है टीम इंग्लैंड के लिए तो कहीं न कहीं देखा जाए अफगानिस्तान अफसेट जरूर होगी क्यों पर इंग्लैंड बहुत बढ़िया तरीके से खेल लेए दोनों बल्ले बाद जो यहां पर क्रीस पर खड़ेगी अभी तक इस इनिंग्स को बहुत अच्छी तरीके से चला रहे हैं और अगर इसी तरीके से खेलते रहे तो इंग्लैंड यह मुकाबला जीतेगी दोनों ख्र करता है कि वह सीटे में उपर जाएगी और कौन्सी टेम जो पॉइंग्लैंड के लिए काफी मैच अच्छा रहा लाए यहाँ पर अच्छे तरीके से बल्ले बाजी कर रहा है और इसी तरीके से बल्ले बाजी करती रहे तो इसमीट को जीते की और काफी खुस भी होगी जहा और एक खिलाडी ने आपर पर्फार्म किया फर्स्ट इनिक्स में भी आपर अपना अच्छा का सा दमखम दिखाया दीरे दीरे यहां पर अगर मैं बात करूं तो इंग्लेंड अपने नेचरलल फार्म में नजर आ रही है और बहुत खुस भी है सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे देख रहे हैं सब्सक्राइब कर दीजिए उसके बगल में बहुत कर दीजिए कोई भी लेटेस्ट वीडियो दोस्तों आप लोग कहाँ पर सबसे पहले देखने मिले जिहांस तो एक बात और आप लोग को यहां पर मैच प्रेडिक्शन आप लोग जल्दी जाकर मेरे टेली ग्राम चैनल को जोन के लिए वहां पर आपको सारी चीज़ा फिर आपकाश्ट देखने को मिलने वाली हैं दोस्तों इसमें इंग्लाइंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बढ़ा और एक बहुत हैं मुकावला खेला जा रहा है जो स्कोर दिया गया है वो एक नॉर्मल स्कोर है अब ऐसा लग रहा है कि यह यहां पर टीम इंग्लेंड इस मैच को जीतेगी और प्वाइंट शेवल में उपर रवेड़ेगी तो इनके लिए एक बड़ा मैच जरूर रहा है टीम इंग्लेंड के लिए तो कहीं ना कहीं देख सब्सक्राइब इस मैच में साफ साफ दिख रहा है कि यहां पर इंग्लेंड बहुत बढ़िया तरीके से खेल लए दोनों बल्ले बाद जो यहां पर क्रीस पर खड़ुए अभी तक इस इनिंग्स को बहुत अच्छी तरीके से चला रहे हैं और अगर इसी तरीके से खेलते नहीं है अगर यहां देखा जाए तो यहां पर इंग्लेंड का जो प्लान में इस मेच को बहुत जल्दी सल्सक्राइब कर दो कि यहां पर आप लोग को बता दूँ जो इंग्लेंड के लिए काफी मैच अच्छा रहा नो डाउट इंग्लेंड यहाँ पर अच्छे तरीके से बल्ले बाजी कर रही है और इसी तरीके से अगर अच्छे तरीके से बल्ले बाजी करती रही तो इस मैच को जीते की भी और काफी खुस भी यहां पर मैं आप लोग को बता दूं इंगलेंड जी स्ट्रीके से यहां पर हरे खिलाड़ी ने आपर पर फर्फर्स्ट इनिक्स में भी आपर अच्छा का सथ दमखम दिखाया धीरी धीरे यहां पर अगर मैं बात करूं तो इंग्लन अपने नच्रल्व फर्म में नजर आ रही है और बहुत खुस भी अगर आप लोग ने तक वीडियो को लाइक कर दीजेगर आप लोग ने चनल को सब्सक्राइब कर दीजिए निचे देखर है subscribe का option आ रहा है उसके बगर में बैल ऐकाना जागा उसके बगर करके all notification पर जरूब क्लिक कर दी ताकि मेरी आने आली कोई भी latest वीडियो दोस्तों आप लोग के आप सबसे पहले देखने मिलेग जिहांस तो एक बात और आप लोग को यहां पर match prediction अपर आपको सारी चीज़ा रहें देखने को मिलने वाली है दोस्तों आपस्टा बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बढ़ा और अहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ड का बोडिया टीम के लिए क्लिए तो दूसरी तरह यहां पर हम लोगों ने पाइली निक्स में आगर हम लोगों ने इंगलैंड ने बढ़त बढ़िया तरीके से और इसका लग रहा है कि यह यहाँ पर टीम इंगलैंड इस मैच को जीते गी और फॉइंट शेवल में उपर आभेड़ेगी तो इनके लिए एक बड़ा मैच जरूर है टीम इंग्लेंड के लिए तो कहीं ना कहीं देखा जाए अफगानिस्तान अफसेट जुरूर होगी क्योंकि आज का मुकाबला जैसा रहा थोड़ा सा डिस्पॉंट ही जुरूर है चलो कोई बात नहीं थोड़ा सा कोभी कद्दार ऐसा हो जाता है बठा गया नहीं मैच में इस ची आ रहे हैं और अगर इसी तरीके से खेलते रहे तो इंग्लेंड यह मुकाबला जीतेगी दोनों ख्रड़ी चाहेंगे कि यहां एक लंबी पार्णर से बने और विकेट्स ना गिरे आराम से भी खेलेंगे तो भी इस मैच में जीत जाएंगे तो यहां मैं आप लोग को बता इस तरीके से बल्ले बाजी कर रही है और इसी तरीके से बल्ले बाजी करती रही तो इस मैच को जीते की भी और काफी खुस भी होगी इस तरीके से यहां पर हर एक खिलाडी ने आपर पर्फांव किया फर्स्ट इनिक्स में भी आपर अपना अच्छा का सा दंखम दिखाया धीरे धीरे यहां पर अगर मैं बात करूं तो इंग्लेंड अपने निचरल फ़र्म में नजर आ रही है और बहुत खुस भी है नोड इस वीडियो दोस्तों आप पर सबसे पहले देखनें मुझा जिहांस तो एक बात और आप लोग को यहां पर मैच प्रेडिक्शन मैच अनलाइसिस रिपोर्ट आगर आप लोग को फ्री आवकाश्ट चाहिए दोस्तों लिंक कर नीच डिसक्रप्शन ने दिया गया है मैरे आप लोग जल्दी जाकर मेरे टेलिग्राम चैनल को मिलने वाली है दोस्तों इंग्लाइंड बनाम अफगानिसान के बीच बहुती बड़ा और एक बहुती एहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ट का वोडिया टीम के लिए तो दूसरी तरह यहां पर सबसे लास्ट वाली टीम है यहां पर बात करें पॉइंट सेवल की बॉट्टम टीम में यहां पर देखा गया है अगर लोगों ने पहली इनिक्स में अगर हम लोगों देखा कि इंग्लैंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंद बाजी करी जिसके चलते यहां पर जो इक नॉर्मल स्को करेंटी जुरूर है चलो कोई बार नी थोड़ा सा कोभी करतार ऐसा हो जाता है बठागया ने मैच में जरूर ध्यान रखेंगे अगर हम लोग आज की मैच की सुच्वेशन को देखते हैं तो करन्ट सुच्वेशन इस मैच में साथ साथ दिख रहा है कि यहां पर इंग्लै तो भी इस मैच में जीत जाएंगे तो यहां मैं आप लोग को बता देता हूं जो रिकायर रन रेट वो बहुत ही कम है हर ओवर में चार्च है माने की जुरूरत नहीं है अगर यहां देखा जाए तो यहां पर इंग्लैंट का जो प्लान है इस मैच को बहुत जल्दी सल्द को नीचा जाएगी यहां पर मैं आप लोग को बता दूँं जो इंगर ने जल्दी जाकर के मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे नीचे देख रहे हैं सब्सक्राइब का उपसन आ रहा है उसके बगल में बैल एकाना जाका उसके बगल करके अल लटिफिकेशन पर जरूब कर दी ताकि मेरी आन्याली कोई भी लेटेश्ट वीडियो दोस्तों आप ल सब्सक्राइब कर देखने को मिलने वाली हैं इंग्लाइंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही एहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ट का बोडियाइटीम के लिए तो दूसरी तरह यहां पर सबसे लाश्ट वाली टीम है यहां सब्सक्राइब करें यहां पर देखा गया है तो इनके लिए एक बड़ा मैच जरूर रहा है तो कहीं ना कहीं देखा जाए अफगानिस्तान अपसेट जरूर होगी क्योंकि आजकर मुकावला जैसा रहा थोड़ा सब्सक्राइब जरूर है चलो कोई बार नहीं थोड़ा सा को भी कदार ऐसा हो जाता है बठा गया नहीं मैच में इस चीश का जरूर ध्यान रखेंगे अगर हम लोग आज की मैच की सिच्वेशन को देखते हैं तो करन्ट सिच्वेशन इस मैच में साफ साफ दिख रहा है कि यहां पर इंग्लैंड बहुत बढ़िया तरीके से खेल ल हर ओवर में 4-6 माने की जुरूरत नहीं है अगर यहां देखा जाए तो यहां पर इंग्लैंड का जो प्लान है इस मैच को बहुत जल्दे सेल्दी फिनिस किया जए तो कि जल्दे सेल्दी सेल्दी करेंगे उतना ही ज़्यादा फैदा यहां पर इंग्लैंड को होगा वाची कर रही है और इसी तरीखे से बल्ले बाजी करती बहुत को आप ड्रीटी होगी तक वीड़ो को लाइक कर दीजिए इंगैश का स्कत्राइब कर दीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर कर दीजिए उसके बगर में बैल एक आना जागा उस पर क्लिक करके आल रटिफिकेशन पर जरूब कर दी ताकि मेरी आनिया ली कोई भी लिटेश्ट वीडियो दोस्तों आप लोग के आप पर सबसे पहले देखने मुझा एक जिहांस तो एक बात और आप लोग को यहां पर मै लिटेश्ट देखने को मिलने वाली है दोस्तों अपस्ट बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुत बड़ा और एक बहुत एहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ड का वोडिया टीम के लिए विक तरह अगर हम लोग बात करें तो पॉइंट सबसे लाश्ट वाली ट अगर हम लोगों ने पहली इनिक्स में आगर हम लोगों देखा कि इंग्लेंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंदबाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो स्कोर दिया गया है वह एक नॉर्मल स्कोर है अब रहा है कि यह यहां पर टीम इंग्लेंड इस मैच को जीते है बठा गया ने अले मैच में इस चीश का जरूर ध्यान रखेंगे अगर हम लोग आज की मैच की सिच्वेशन को देखते हैं तो करन्ट सिच्वेशन इस मैच में साफ साफ दिख रहा है कि यहां पर इंग्लेंड बहुत बढ़िया तरीके से खेल ले हैं अभी तक इस इनि यहां पर यहां पर इंग्लेंड को बता दूँ जो इंग्लेंड के लिए काफी मैच अच्हा रहा नोडावट इंग्लेंड यहा पर अच्छे तरीके से बलबाजी कर रही है और इसी तरीके से अगर अच्छी तरीके से बलेबाजी करती रही तो इस मैच को जीते की भी और काफी खुस भी होगी यहाँ पर मैं आप लोग को बता दूं इंगलेट जिस तरीके से यहाँ पर हर एक खिलाडी ने आपर पर फर्फॉर्म किया फर्स्ट इनिक्स में भी आपर अच्छा का सा दमखम दिखाया दीरे दीरे यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो इंगलेंड अपने नेचरल फार्म में नजर आ रही है और बहुत खुस भी है अगर आप लोग नहीं तक इस वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आप लोग नह आप लोग लिए वहां पर आपको सारी चीज देखने को मिलने वाली है दोस्तों इसमें इंग्लाइंड बनाम अफगानिस्तान के बीच बहुत बड़ा और एक बहुत ही एहं मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ड का वोडिया टीम के लिए तो दूसरी तरह यहां पर प पर बात करें पॉइंट बाटम टीम में यहां पर देखा गया है अगर हम लोगों ने पहली इनिक्स में अगर हम लोगों देखा कि इंग्लैंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंद बाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो इक नॉर्मल स्कूर है आप ऐसा लग रहा है कि यहां पर टीम इंग्लैंड इस मैच को जीतेगी और पॉइंट शेवल में उपर रवेड़ेगी तो इनके लिए एक बड़ा मैच जरूर रहा है टीम इंग्लैंड के लिए तो कहीं न कहीं देखा जाए अफगानिस्तान अपसेट जरूर होगी क्योंकि आज कर मुकाबला अगर इसी तरीके से खेलते रहे तो इंग्लैंड ये मुकाबला जीतेगी दोनों ख्राड़ी चाहेंगे कि यहां एक लंबी पार्णर से बने और विकेट्स ना गिरे आराम से भी खेलेंगे तो भी इस मैच में जीत जाएंगे तो यहां मैं आप लोग को बता देता हूं ज कि जार चाहें आने की जुरुवत नहीं है अगर यहां देखा जाए तो यहां पर इंग्लैंड का जो प्लान इस मैच को बहुत जल्दी से जल्दी फिनिस किया जया जाए उतना ही ज्यदा फाइदा यहां पर इंग्लैंड को होगा तो क्योंकि नेट रेंड बहुत और इसी तरीके से अच्छी तरीके से बल्ले बाजी करती रही तो इस मैच को जीते की भी और काफी खुस भी होगी यहां पर मैं आप लोग को बता दूं नहीं किया है जल्दी जाकर करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे देख रहे हैं सब्सक्राइब कर दीजिए उसके बगल में बैल एकाना जाका उस पर क्लिक करके अलटिफिकेशन पर जरूब कर दी ताकि मेरी आन्याली कोई लिटेश्ट वीडियो दोस्तों आप लोग को यहां पर मैश प्रेडिक्शन मैश चाहिए आप लोग को फृप चाहिए दोस्तों लिंक कर नीचे दिसक्राइब कर देखने को मिलने वाली है इंग्लाइब बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बड़ा और एक बहुत एहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि व तो point stable में top की team है तो दूसरी तरह यहां पर point stability सबसे last वाली team है यहां पर भात करें point stable की bottom team में यह बात कि बात करें बात है हete में अर corrobor पाहली ininksं में जैँका कि song इंग पर दिया गया है वो एक normal score है अब यहां शार बड़ा यहां पर team जैसा रहा थोड़ा सा डिस्पाइंटी जुरूर है चलो कोई बाद नहीं थोड़ा सा कोभी कद्दार ऐसा हो जाता है बठा गया नेले मैच में इस चीश का जुरूर ध्यान रखेंगे अगर हम लोग आज की मैच की सिच्वेशन को देखते हैं तो करंट सिच्वेशन इस बहुत बढ़िया तरीके से खेल लगी दोनों बल्ले बाद जो यहां पर क्रीश पर खड़ए अभी तक इस इनिंग्स को बहुत अच्छी तरीके से चला रहे हैं और अगर इसी तरीके से खेलते रहे तो इंग्लैंड यह मुकाबला जीतेगी दोनों ख्राड़ी चाहेंगे कि यहां एक लंबी पार्णर से बने और विकेट्स ना गिरे आराम से भी खेलेंगे तो भी इस मैच में जीत जाएंगे तो यहां मैं आप लोग को बता देता हूं जो रिकायर रन रेट वो बहुत ही कम है हर ओवर में 4-6 माने की जुरुत नहीं है अगर यहां देखा जाए तो यहां पर इंग्लैंट का प्लान्य को बहुत जल्दी सल्दी फिनीस किया जाएं तो यहां पर मैं आप लोग को बता दूढ़ लए और इसी तरिके से गार अचतरी पाई जीते खी हों जीते ही है और काफी खुस भी होगी यहां पर मैं आप लोग को बता दूं इंग्लेंड जिस त्रीके से यहां पर हरे खिलाड़ी ने आपर पर पर्फॉर्म किया फर्स्ट इनिक्स में भी आपर अपना अच्छा का साथ दमखम दिखाया धीरी धीर यहां पर अगर मैं बात करूं तो इंग्लेंड अपने निचरल फर्म में नजर आ रही है और बहुत खुस भी है अगर आप लोग नहीं तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे देख रहे हैं सब्सक्राइब कर दीजिए उसके बगल में बैल एक आना जागा उस पर क्लिक करके अल्टिफिकेशन पर जरूब क्लिक कर दी ताक सब्सक्राइब कर देखने को मिलने वाली है इंग्लैंड बनाम अफगानिसान के बीच बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही एहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ड का वोडिया टीम के लिए तो दूसरी तरफ यहां पर सबसे लास्ट वाली टीम है यहां पर बात करें प्वांट टीम में यहां पर देखा गया है अगर हम लोगों ने पाहली इनिक्स में अगर हम लोगों ने देखा कि इंग्लैंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंद बाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो इक नॉर्मल स्कोर है आप ऐसा लग रहा है कि यह यहां पर टीम इंग्लैंड इस मैच को जीतेगी और प्वांट शेवल में उपर रवेड़ेगी तो इनके लिए एक बड़ा मैच जरूर रहा है टीम इंग्लैंड के लिए तो कहीं ना कहीं देखा जाए अफगानिस्तान अफसेट जरूर होगी क्योंकि आज कर मुकाबला जैसा रहा ला रहे हैं और अगर इसी तरीके से खेलते रहे तो इंग्लैंड यह मुकाबला जीतेगी दोनों ख्रड़ी चाहेंगे कि यहां एक लंबी पार्णर से बने और विकेट्स ना गिरे आराम से भी खेलेंगे तो भी इस मैच में जीत जाएंगे तो यहां मैं आप लोग को बत इंग्लैंड के लिए काफी मैच अच्छा रहा नो डाउट इंग्लैंड यहां पर अच्छे तरीके से बल्ले बाजी करती रही तो इस मैच को जीते की बी और काफी खुस भी होगी यहां पर मैं आप लोग को बता दू इंग्लैंड जीस तरीके से आपर हर एक खिलाडी ने आपर पर फर्फार्म किया फर्स्ट इनिक्स में भी आपर अपना अच्छा का सथ दमखम दिखाया धीरी धीर यहां पर अगर मैं बात करूं तो इंग्लैंड अपने निच्रल फ़ लोग मिले एक जियांस तो एक बात और आप लोग को यहां पर मैंच प्रिडिक्शन मैंच अनलाइस रिपोर्ट आगर आप लोग को फ्री आफकास चाहिए दोस्तों लिंक कर नीचे डिसक्रप्शन ने दिया गया है मैरे टेली ग्राम चैनल का लिंक आप लोग जल्दी जा की टीम है तो दूसरी तरह यहां पर सबसे लाश्ट वाली टीम है यहां पर बात करें बॉट्टम टीम में यहां पर देखा गया है अगर लोगों ने पाहली इनिक्स में आगर हम लोगों देखा कि इंग्लेंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंद्भाजी करी जिसके च बुकानिस्तान अपसेट जरूर होगी क्योंकि आज का मुकाबला जैसा रहा थोड़ा सा डिस्पांटिक जरूर है चलो कोई बार नहीं थोड़ा सा कोभी कद्दार ऐसा हो जाता है बठा गया नेले मैच में इस चीछ का जरूर ध्यान रखेंगे अगर हम लोग आज की मैच की सिच्वेशन को देखते हैं तो करन्ट सिच्वेशन इस मैच में साफ साफ दिख रहा है कि यहां पर इंग्लैंड बहुत बढ़िया तरीके से खेल लए दोनों बल्ले बाद जो यहां पर क्रीस पर खड़ गए अभी तक इस इनिंग्स को बहुत अच्छी तरीके से चला रह हैं अगर आध देखा जाएं तो यहां पर in England का जो प्लान इस उपस्केब को यहां पर मैं पर मैं अप भी खुजबी होगी यहां पर मैं आप लोग को बता दूंगे जिस त्रीके से आपर हरे खिलाड़ी ने आपर पर फर्फॉर्म किया फर्स्ट इनिक्स में भी आपर अपना अच्छा का सद दमखम दिखाया धीरे धीरे यहां पर अगर मैं बात करूं तो इंग्लेंड अपने निचरल फर्म में नजर आ रही है और बहुत खुस भी है अगर आप लोग नहीं तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे देख रहे हैं सब्सक्राइब कर दीजिए उसके बगल में बैल एक आना जागा उस पर क्लिक करके अलोग क्लिक कर दी तकि मेरी आन्याली कोई भी लेटेश्ट वीडियो दोस्तों आप लोग के आप पर सबसे पहले देखने मिले जिहांस तो एक बात और आप लोग को यहां पर मैच प्रेडिक्शन मैच अनलाइस इस रिपोर्ट अगर आप लोग को फ्री आफकास्ट चाहिए दोस्तों लिंक बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती एहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ड का वोडिया टीम के लिए हुग एक तरह अगर हम लोग बात करें तो पॉइंट स्टेवल में टॉप की टीम है तो दूसरी तरह यहां पर सबसे लाश्ट व में उपर रहेड़ेगी तो इनके लिए एक बड़ा मैच जरूर रहा है तो कहीं ना कहीं देखा जाए अफगानिस्तान अफसेट जरूर होगी क्योंकि आज का मुकावला जैसा रहा थोड़ा सा डिस्पाइंटी जरूर है चलो कोई बार नी थोड़ा सा को भी कददार ऐसा हो जाता है बठा गया नेले मैच में इस चीच का जरूर ध्यान रखेंगे अगर हम लोग आज की मैच की सिच्वेशन को देखते हैं तो करन्ट सिच्वेशन इस मैच में साफ साफ दिख रहा है कि यहां पर इंग्लैंड बहुत बढ़िया तरीके से खेल लाई दोनों बल्ल याँ आप लोग को बता देता हूं जो रिकार रंडेट वह बहुत ही कम है फार ओवर मैं चार्च है माने की ज़रूरत नहीं है अगर यहां देखा जाए तो यहां पर इंग्लैंड का जो प्लान है इस मैच को बहुत जल्दी सल्दी फिनिस किया जाए क्योंकि जितल्दी सम के लिए काफी मैच अच्छा रहा नोड़ाउट एंग्लैंड यहां पर अच्छे तरीके से घ्रें आας अगर नो डडाउट आप लोग नावी तक मैं दोको सब्सक्राइब करदीे नीचे रहें सब्सक्राइब करदीज चले सबसे पहले देख लुए आप लोग पर मैची प्रेडिक्शन अपनिया चनल लिपोर्ट आप सबसे लास्ट वाली टीम यहां पर बात करें तो दूसरी तरह यहां पर सबसे लास्ट वाली टीम यहां पर बात करें वांट सेवल की बॉटम टीम में यहां पर देखा गया है अगर लोगों ने पहली इनिक्स में अगर नोगों देखा कि इंग्लैंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंदबाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो स्कोर दिया ग को भी कद्दार ऐसा हो जाता है बठा गया नेले मैच में इस चीच का जरूर ध्यान रखेंगे अगर हम लोग आज की मैच की सिच्वेशन को देखते हैं तो करंट सिच्वेशन इस मैच में साफ साफ दिख रहा है कि यहां पर इंग्लैंड बहुत बढ़िया तरीके से खेल करेंगे तो यहां मैं आप लोग को बता देता हूं जो रिकाइड रन रेट वह बहुत ही काम है हर ओवर में चार्च है माने की जुरूरत नहीं है अगर यहां देखा जाए तो यहां पर इंग्लैंड का जो प्लान है इस मैच को बहुत जल्दी सल्दी फिनिस किया जाए क्य यहां पर मैं आप लोग को बता दून जो इंगलैंड के लिए काफी मैच अच्छा रहा नोडाउट इंगलैंड यहां पर अच्छे तरीके से बल्लेबाजी कर रही है और अगर बात खर्णेंड इंगलैंड नजर आ रही है। और बहुत खुष भी है नो डाउट अगर आप लोग नहीं तक लिए नहीं कर दीजेए आप लोग नहीं तक मैं चनल को सब्सक्राइब कर दीजे नीचे देख रहे हैं सब्सक्राइब कर दीजे उसके बगर में बैल एक आना जाए कोई भी लेटिश्ट वीडियो दोस्तों आ लिंक दिया गया और साथ में लाइच चैनल में आप लोग जल्दी जाकर मेरे टेली ग्राम चैनल को जोन के लिए वहां पर आपको सारी चीज़ा फिर आपकास्ट देखने को मिलने वाली हैं दोस्तों आप स्बसे लास्ट वाली टीम है यहां पर बात करें आगर हम लोगों अगर हम लोगों देखा कि इंग्लैंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंदबाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो स्कोर दिया गया है वह एक नॉर्मल स्कोर है अब लग रहा है कि यह यहां पर टीम इंग्लैंड इस मैच को जीतेगी और प्वाइंट शेवल में अगर हम लोग आज की मैच की सिच्वेशन को देखते हैं तो करेंट सिच्वेशन इस मैच में साफ साफ दिख रहा है कि यहां पर इंग्लैंड बहुत बढ़िया तरीके से खेल लए दोनों बल्ले बाद जो यहां पर क्रीस पर खड़े हुए अभी तक इसी इनिंग्स को ब को बहुत ही कम है हर ओवर में 6 माने की जुरुत नहीं है अगर यहां देखा जाये तो यहांपर इंग्लैंड का जो प्लान है स्में को बहुत जल्दी जल्दी फिनिस किया जएग्य जिते हले इस मैच को फिनिस करेंगे उतना ही ज़्यादा यहां पर इंगलेंड को होगा त्योंकि नेट रेंड बहुत ज़्यादा माहने रखता है इस ODI मैच में त्योंकि नेट रेंट ही डिसाइड करता है कि वह कौन से टेम जो पाइंड जेवल में ऊपर जाएगी और कौन मैं आप लोग को बता दूं इंगलेंड जी त्रीके से यहां पर हरे खिलाडी ने आपर पर फर्फार्म किया फर्स्ट इनिक्स में भी आपर अपना अच्छा का सथ दमखम दिखाया धीरे धीरे यहां पर अगर मैं बात करूं तो इंगलेंड अपने निचरल फ़र्म में न इन डिया गया इंगलेंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बड़ा और एक बहुती एहम मुकावला खेला जा रहा है जो की वर्ट का वोडिया टीम के लिए कोर्き यह उल्ग है तो पॉ compatible में टॉप की टीम है दूसरी तरह इसला कि पर इस звуч इस मैच को जीतेगी तो इन गिए इन तो कही ना कहीं देखा जाए अफगानिस्तान अफसेट जरूर होगी क्योंकि आज की मैच की सिच्वाइशन को देखते हैं तो करंट सिच्वाइशन इस मैच में साफ साफ दिख रहा है कि यहाँ पर इंग्लैंड बहुत बढ़िया तरीके से खेल ले दोनों बल्ले बाद जो यहां पर क्रीस पर खड़ गुए अभी तक इस इनिंग्स को ब जीत जाएंगे तो यहां मैं आप लोग को बता देता हूं जो रिकायर रन रेट वो बहुत ही काम है हर ओवर में चार-चाह माने की जुरुत नहीं है अगर यहां देखा जाए तो यहां पर इंग्लैंड का जो प्लान है इस मैच को बहुत जल्दी सिल्दी फिनिस किया कि नेट ररेट बहुत जबा माहने रखता है इस ओडियाई मैच में घूंकि नेट रेंट रिटी डिसाइड करता है कि वह कौन्सी तेवल में उपर जाएगी और नीचे जाएगी है यहां पर मैं आप लोग को बता दूं जो इंग्लैंड के लिए काफी मैच अच्छा रहा इंग्लेंढ यहाँ पर अच्छे तरीके से बल्ले बाजी कर रही है और इसे तरीके से अगर अःपने हमें बहुत et सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे देख रहे हैं सब्सक्राइब कर दीजिए उसके बगल में बहुत कर दीजिए कोई भी लिटेस्ट वीडियो दोस्तों आप पर सबसे पहले देखने मुझे जिहांस तो एक बात और सब्सक्राइब कर देखने को मिलने वाली हैं दोस्तों इंग्लाइंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बड़ा और एक बहुत ही एहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ड का वोडिया टीम के लिए तो दूसरी तरह यहां पर सबसे लाश्ट वाली टीम में यहां पर बात करें पाहली इनिक्स में अगर हम लोगों देखा कि इंग्लाइंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंदबाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो स्कोर दिया गया है वह एक नॉर्मल स्कोर है अब मैच के मुकाबला जैसा रहा थोड़ा सा डिस पांटी जुरूर है चलो कोई बार नी थोड़ा सा कोभी कद्दार ऐसा हो जाता है बठागया ने मैच में इस चीच का जरूर ध्यान रखेंगे अगर हम लोग आज की मैच की सिच्वेसन को देखते हैं तो करन्ट सिच्वेसन इस मैच में साफ साफ दिख रहा है कि यहाँ पर इंग्लैंड बहुत बढ़िया तरीके से खेल लगी दोनों बले बाद जो यहाँ पर क्रीस पर खड़े हुए अभी तक इस इनिंग्स को बहुत अच्छी तरीके से चला रहे हैं और अगर इसी तरीके से खेलते रहे तो इं इस मैच को फिनिस करेंगे उतना ही ज्यादा फैदा यहाँ पर इंग्लैंड को होगा त्योंकि नेट रंडेट बहुत ज्यादा माहिने रखता है इस ओडियाई मैच में क्योंकि नेट रेंट ही डिसाइड करता है कि वह कौन से टीम जो पॉइंट सेबल में उपर जाएगी और कौन से टीम जो पॉइंट सेबल में नीचे जाएगी यहाँ पर मैं आप लोग को बता दूं जो इंग्लैंड के लिए काफी मैच अच्छा रहा नो डाउट इंग्लैंड यहाँ पर अच्छे तरीके से बल्ले बाजी कर रही है और इसी तरीके से अगर अच्छे तरीके मैं चल्चान को सब्सक्राइब कर दीजिए रहा है उसके बगर में बैल आकाना जाका उस पर क्लिक करके अलटे के सब्सक्राइब कर दी ताकि मेरी आने आली को बीटेस्ट वीडियो दोस्तों आप लोग को यहाँ पर मैच प्रडिक्शन मैच अनलाइस रिपोर्ट आगर आ यहां पर आपको सारी चीज़ है फिर आपकाश्ट देखने को मिलने वाली है तो इस तो इस तो में इंग्लाइंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही एहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ड का वोडियाई टीम के लिए है क्योंकि करें अगर हम लोग बात करें तो पॉइंट स्टेवल में टॉप की टीम है तो दूसरी तरब यहां पर पॉइंट स्टेवल बॉट्म में यहां पर देखा गया है आगर हम लोगों ने पाहली इनिक्स में आगर हम लोगों देखा कि इंग्लेंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंद बाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो स्कोर दिया गया है वह एक नॉर्मल स्कोर है आप ऐसा लग रहा है कि यह यहां पर टीम इंग्लेंड इस मैच क में इस चीश का जरूर ध्यान रखेंगे अगर हम लोग आज की मैच की सिच्वेसिंग को देखते हैं तो करण्ट सिच्वेसिंगे इस मैच में साफ साफ दिख रहा है कि यहां पर इंग्लेंड बहुत बढ़िया तरीके से खेल लाई हैं और अगर इसी तरीके से खेलते रह हैं अगर यहां देखा जाए तो यहां पर इंग्लेंड का प्लान को बहुत जल्दी चल्दी करेंगे उतना ही ज़्यदा फायदा यहां पर इंग्लैंड को होगा तो क्योंकि नेट रेंड यहां पर अच्छा रहा है और इसी तरीके से बल्ले बाजी करती रही तो है इस यहां पर मैं आप लोग को बता दूं इंग्लेंड जिस त्रीके से यहां पर हरे खिलाडी ने आपर पर फर्फार्म किया फर्स्ट इनिक्स में भी आपर अच्छा का सथ दमखम दिखाया धीरे धीरे यहां पर अगर मैं बात करूं तो इंग्लेंड अपने निचरल फर्म में और रही है और बहुत खुश्बी एक आप लोग नावी तक मैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे देख रहे हैं सबसक्राइब कर दीजिए उसके बगल में बहुत कर दीजिए कोई भी लेटिश्ट वीडियो दोस्तों आप लोग के आप सबसे पहले देखने लाइचाट सक्षन में दिया गया है मेरे टेलीग्रम चैनल का लिंग आप लोग जल्दी जाकर मेरे टेलीग्रम चैनल को जोईन के लिए वहां पर आपको सारी चीज़ा है फ्री आपकास्ट देखने को मिलने वाली है दोस्तों आप सबसे लाश्ट वाली टीम है यहां पर बात करें बाटम टीम में यहां पर देखा गया है अगर हम लोगों ने पाहली इनिक्स में अगर हम लोगों देखा कि इंग्लैंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंदबाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो इक नॉर्मल स्कूर है आप ऐसा लग रहा है कि यह यहां टीम इंग्लैंड इस मैच को जीतेगी और प्वांट शेवल में उपर रहेड़ेगी तो इनके लिए एक बड़ा मैच जरूर रहा है टीम इंग्लैंड के लिए तो कहीं ना कहीं देखा जाए अफगानिस्तान अफसेट जरूर होगी क्योंकि आज का मुकाबला जैसा थोड इसे चला रहे हैं और अगर इसी तरीके से खेलते रहे तो इंग्लैंड यह मुकाबला जीतेगी दोनों ख्रड़ी चाहेंगे कि यहां एक लंबी पार्णर से बने और विकेट्स ना गिरे आराम से भी खेलेंगे तो भी इस मैच में जीत जाएंगे तो यहां मैं आप लोग यहां पर मैं आप लोग को बता दूं जो इंग्लैंड के लिए काफी मैच अच्छा रहा नो डाउट इंग्लैंड यहां पर अच्छे तरीके से बल्ले बाजी करती रही है तो इस मैच को जीते की भी और काफी खुस भी होगी यहां पर मैं आप लोग को बता दूं इंग्लैंड जिस तरीके से यहां पर हर एक खिलाड़ी ने आपर पर फर्फार्म किया फर्स्ट इनिक्स में भी आपर अपना अच्छा का सथ दंखम दिखाया धीरे धीरे यहां पर अगर मैं बात करूं तो इंग्लैंड अपने निच क्लिक कर दी कोई भी लेटेस्ट वीडियो दोस्तों आप पर सबसे पहले देखने मुझा जियांस तो एक बात और आप लोग को यहां पर मैस प्रेडिक्शन मैस चैनल आप लोग को फ्री आफकास चाहिए दोस्तों लिंक कर नीच डिसक्रेप्स ने दिया गया है मेरे टेली सबसे लाश्ट वाली टीम है यहां पर बात करें बॉटम टीम में यहां पर देखा गया है अगर हम लोगों ने देखा कि इंग्लैंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंदबाजी करी जिसके चलते हैं पर जो इसकोर दिया गया है वह एक नॉर्मल स्कूर आप लग रहा ह क्योंकि आज का मुकाबला जैसा रहा थोड़ा सा डिस्पॉंट ही जुरूर है चलो कोई बार नी थोड़ा सा कोभी कद्दार ऐसा हो जाता है बठा गया नेले मैच में इस चीच का जरूर ध्यान रखेंगे अगर हम लोग आज के मैच की सिच्वेशन को देखते हैं तो करन चाहेंगे कि यहां एक लंबी पार्णर्शिक बने और विकेट्स ना गिरे आराम से भी खेलेंगे तो भी इस मैच में जीत जाएंगे तो यहां मैं आप लोग को बता देता हूं जो रिकायर रंडेट वह बहुत ही काम है हर ओवर में 4-6 माने की जरूरत नहीं है अगर यहा इस तरीके से बल्ले बाजी कर रही है और इसी तरीके से बल्ले बाजी करती रही तो इस मैच को जीते की भी और काफी खुस भी होगी यहां पर मैं आप लोग को बता दू इंग्लेंड जिस तरीके से यहां पर हर एक खिलाड़ी ने आपर पर फर्फार्म किया फर्स्ट इनिक्स में भी आपर अपना अच्छा का सथ दमखम दिखाया धीरे धीरे यहां पर अगर मैं बात करूं तो इंग्लेंड अपने निचर क्लिक करती ताकि मेरी आन्याली कोई भी लेटेश्ट वीडियो दोस्तों आप लोग के आप पर सबसे पहले देखने मुझा जिहांस तो एक बात और आप लोग को यहां पर मैंच प्रेडिक्शन मैंच चैनल आप लोग को फ्री आफकास्ट चाहिए दोस्तों लिंक कर नीच का वोडिया टीम के लिए तो दूसरी तरह यहां पर सबसे लाश्ट वाली टीम में यहां पर बात करें पहली इनिक्स में अगर हम लोग ने देखा कि इंग्लैंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंदबाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो स्कोर दिया गया है वह एक अपसेट जरूर होगी क्योंकि आज का मुकाबला जैसा रहा थोड़ा सा डिस्पांट ही जरूर है चलो कोई बार नी थोड़ा सा कोभी कातार ऐसा हो जाता है बठा गया ने मैच में इस चीच का जरूर ध्यान रखेंगे अगर हम लोग आज की मैच की सिच्वेसन को देखत हैं तो करेंट सिच्वेसन इस मैच में साफ साफ दिख रहा है कि यहां पर इंग्लैंड बहुत बढ़िया तरीके से खेल ले दोनों बल्ले बाद जो यहां पर क्रीज पर खड़े अभी तक इस इनिंग्स को बहुत अच्छी तरीके से चला रहे हैं और अगर इसी तरीके से और जल्दी सल्दी फिनिस करेंगे उतना ही ज्यादा फैदा यहां पर इंग्लैंड को होगा तो कि नेट रंडेट बहुत ज्यादा माहिने रखता है इस ओडियाई मैच में पर जाएगी यहां पर मैं आप लोग को बता दूँ जो इंग्लैंड के लिए काफी मैच अच्छ परफांब किया फर्स्ट इनिक्स में भी आपर अच्छा का सा दमखम दिखाया दीरे दीरे यहां पर अगर मैं बात करूं तो इंग्लैंड अपने निच्रल फार्म में नजर आ रही है और बहुत खुस भी है अगर आप लोग नहीं तक वीडियो को लाइक कर दीजे अगर पर सबसे पहले देखने में जहांस तो एक बात और आप लोग को यहां पर मैच प्रेडिक्शन मैच अनलाइस रिपोर्ट आगर आप लोग को फ्री आफकास चाहिए दोस्तों लिंक कर नीचे डिसक्रेप्शन ने दिया गया है मैरे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया जो कि वर्ट का वोडियाई टीम के लिए तो दूसरी तरह यहां पर सबसे लास्ट वाली टीम है यहां पर बात करें पहली इनिक्स में अगर हम लोगों ने देखा कि इंग्लैंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंदबाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो स्कोर दिय अफसेट जरूर होगी क्योंकि आज की मुकाबला जैसा रहा थोड़ा सा डिस्पॉंट ही जरूर है चलो कोई बात नी थोड़ा सा कोभी कद्दार ऐसा हो जाता है बठा गया नेले मैच में इस चीच का जरूर ध्यान रखेंगे अगर हम लोग आज की मैच की सिच्वेशन क मैं साफ साफ देख रहा है कि यहां पर इंग्लैंड बहुत बढ़िया तरीके से लए दोनों बले बाद जो यहां पर कुरीस पर खड़े अभी तक इस इनिंग्स को बहुत अच्छी तरीके से चला रहे हैं और अगर इसी तरीके से खेलते रहे तो इंग्लैंड यह मुकाब नहीं है अगर यहां देखा जाए तो यहां पर इंग्लैंट का जो प्लान इस मैश को बहुत जल्दी सब्सक्राइब करेंगे इसमेश करेंगे उतना इंग्लैंट को लिए काफी अच्छा रहा नॕ दाउट इंग्लैंड भी होगी यहां पर मैं आप लोग को बता दू इंग्लेंट जिस त्रीके से यहां पर हर एक खिलाडी ने आपर पर फर्फार्म किया फर्स्ट इनिक्स में भी आपर अपना अच्छा का सथ दमखम दिखाया धीरे धीरे यहां पर अगर मैं बात करूं तो इंग्लेंड अपने इस वीडियो को लाइक कर दीजिए अब लोग को यहां पर सबसे पहले देखने मिलें जिहां तो एक बात और आप लोग को यहां पर सब्सक्राइब लिए और साथ में लाइच चैनल का लिंक आप लोग जल्दी जाकर मेरे टेलीग्राम चैनल को जोन के लिए वहां पर आपको सारी चीज़ें देखने को मिलने वाली हैं इंग्लाइंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती ए हैं मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ट का वोडियाई टीम के लिए तो दूसरी तरफ यहां पर सबसे लास्ट वाली टीम है यहां पर बात करें पाहली इनिक्स में अगर हम लोगों ने देखा कि इंग्लैंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंद बाजी करी जिसके ना कहीं देखा जाए अफगानिस्तान अफसेट जरूर होगी क्योंकि आज मुकाबला जैसा रहा थोड़ा सा डिस पॉंटिक जरूर है चलो कोई बात नी थोड़ा सा कोभी कद्दार ऐसा हो जाता है बठा गया ने मैच में इस चीछ का जरूर ध्यान नखेंगे अगर हम ल चाहेंगे कि यहां एक लंबी पार्णर्शिक बने और विकेट्स ना गिरे आराम से भी खेलेंगे तो भी इस मैच में जीत जाएंगे तो यहां मैं आप लोग को बता देता हूं जो रिकार रंडेट वो बहुत ही काम है फार ओवर में चार्च है माने की जरूरत नहीं है अ इंगलाट के लिए काफी मैस चला के लिए और अच्छे तरीके से बल्लेबाजी कर रही है और इस मैच को जीते की और काफी खुष भी होगी यहां पर मैं आप लोग को बता दूंगलेट जेस तरीके से यहां पर हर एक खिलाणी ने आपर पर्फर्स्ट इनिक्स में भी आ पर अच्छा का सा दंखम दिखाया दीरे दीरे यहां पर अगर मैं बात करूं तो यहां पर अपर पॉंट स्टेवल में टॉप की टीम है तो दूसरी तरह यहां पर पॉंट स्टेवल की सबसे लाश्ट वाली टीम है यहां पर बात करें पॉंट स्टेवल की बाटम टीम में यहां पर देखा गया है अगर हम लोगों ने पाइली इनिक्स में अगर हम लोगों देखा कि इंग्लैंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंद बाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो इक नॉर्मल स्कोर है आप ऐसा लग रहा है कि य कोई बाद नी थोड़ा सा कोभी कद्दार ऐसा हो जाता है बठा गया नेले मैच में इस चीच का जरूर ध्यान रखेंगे अगर हम लोग आज की मैच की सिच्वेसिंग को देखते हैं तो करंट सिच्वेसिंग इस मैच में साफ साफ दिख रहा है कि यहां पर इंग्लैंड लंबी पार्णर से बनें और विकेट्स ना गिरें आराम से भी खेलेंगे तो भी इस मैच में जीत जाएंगे तो यहां मैं आप लोग को बता देता हूं जो रिकायर रन रेट वह बहुत ही काम है हर ओवर में 4-6 माने की जुरूरत नहीं है अगर यहां देखा जाए तो यह यहां पर मैं आप लोग को बता दूँ जो इंगलेंड के लिए काफी मैच अच्छा रहा नो डाउट इंगलेंड यहां पर अच्छे तरीके से बल्ले बाजी कर रही है और इसी तरीके से अगर अच्छे तरीके से बल्ले बाजी करती रही तो इस मैच को जीते की भी और सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे देख रहे हैं सब्सक्राइब कर दीजिए उसके बगल में बैल एक आना जाए कोई भी लिटेस्ट वीडियो दोस्तों आप लोग कहाँ पर सबसे पहले देखने मुलिए जिहांस तो एक बात और आप लोग को यहां पर मैच प्रेडिक्शन मैच अनलाइसिस रिपोर्ट अगर आप लोग को फ्री आफकास्ट चाहिए दोस्तों लिंक कर नीचे डिस्क्राइब कर देखने को मिलने वाली हैं दोस्तों आफस्ट को ता दुस्त में इंग्लाइंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बड़ा और एक बहुत ही एहम मु ट्वाली टीम में यहाँ पर बात करें प्वांट चेवल की बॉट्टम तीम में आपर देखा गया है अगर हम लोगों ने पहली हैं अगर हम लोगों देखा कि इंग्लाइड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंदबाजी करी जिसके चलते हैं यहाँ पर जो इक नॉर्मल स सारा थोड़ा सा डिस्पॉंटिक जुरूर है चलो कोई बार नी थोड़ा सा कोभी कद्दार ऐसा हो जाता है बठागया नेले मैच में इस चीज का जुरूर ध्यान रखेंगे अगर हम लोग आज की मैच की सुच्वेसिन को देखते हैं तो करन्ट सुच्वेसिन इस मैच में स बिकेट्स ना गिरे आराम से भी खेलेंगे तो भी इस मैच में जीत जाएंगे तो यहां मैं आप लोग को बता देता हूं जो रिकार्ड रन रेट हो बहुत ही काम है हर ओवर में चार्च है माने की जुरूरत नहीं है अगर यहां देखा जाए तो यहां पर इंगलेंट का जो प्लान इस मैच को बहुत जल्दी सल्दी फिनिस किया जाए क्योंकि जित जल्दी समयच को फिनिस करेंगे उतना ही ज्यदा फाइदा यहां पर इंगलेंट को होगा तो यहां पर मैं आप लोग को बता दूँ जो इंगलेंट के लिए काफी मैच अच्छा रहा नो पर हार एक खिलाडी ने आपर परफॉर्म किया फर्स्ट इनिक्स में भी आपर अपना अच्छा का सथ दमखम दिखाया दीरे दीरे यहां पर अगर मैं बात करूं तो इंगलेंट अपने निचरल फ़र्म में नजर आ रही है और बहुत खुस भी है अगर आप लोग नहीं सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे देख रहे हैं सब्सक्राइब कर दीजिए उसके बगल में बैल आकाना जाएक उस पर क्लिक करके अलटिकेशन पर जरूब कर दी ताकि मेरी आन्याली कोई भी लेटिस्ट वीडियो दोस्तों आप लोग कहाँ पर सबसे पहले देखने मिल आप लोग जल्दे जाकर मेरे टेलिग्राम चैनल को जान के लिए वहां पर आपको सारी चीज़े फ्री आपकाश्ट देखने को मिलने वाली हैं दोस्तों आप स्विक को था दूस्त में इंग्लैंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ड का वोडियाई टीम के लिए तो दूसरी तरफ यहां पर सबसे लास्ट वाली टीम है यहां पर बात करें बाटम टीम में यहां पर देखा गया है अगर हम लोगों ने देखा कि इंग्लैंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंद बाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो स्कोर दिया गया है वह एक नॉर्मल स्कूर है अब लग रहा है कि यह यहां पर टीम इंग्लैंड इस मैच को जीतेगी और प्वाइंट शेवल में उपर रवेड़ेगी तो इनके लिए एक बड़ा मैच जरूर रहा है टीम इंग् कि यहां पर इंग्लैंड बहुत बढ़िया तरीके से खेल लगी दोनों बल्ले बाद जो यहां पर क्रीस पर खड़े हुए अभी तक इस इनिंग्स को बहुत अच्छी तरीके से चला रहे हैं और अगर इसी तरीके से खेलते रहे तो इंग्लैंड यह मुकाबला जीतेगी दोनों ख्रड़ी चाहेंगे कि यहां एक लंबी पार्टर्शिप बने और विकेट्स ना गिरे आराम से भी खेलेंगे तो भी इस मैच में जीत जाएंगे तो यहां मैं आप लोग को बता देता हूं जो रिकार रंडेट वो बहुत ही काम है हर ओवर में 4-6 माने की जुरुत नहीं है अगर यहां देखा जाए तो यहां पर इंगलेंड का जो प्लान इस मैच को बहुत जल्दी सल्दी फिनिस किया जए तो कि जितना ही जदा फैदा यहां पर इंगलेंड को होगा तो कि यहां पर मैं आप लोग को बता दूं जो इंग्लैंड के लिए काफी मैच अच्छा रहा नो डाउट इंग्लैंड यहां पर अच्छे तरीके से बल्ले बाजी करती रही तो इस मैच को जीते की भी और काफी खुस भी होगी यहां पर मैं आप लोग को बता दूं इंग्लैंड जिस तरीके से यहां पर हरे खिलाडी ने आपर पर फर्फार्म किया फर्स्ट इनिक्स में भी आपर अपना अच्छा का सथ दमखम दिखाया धीरे धीरे यहां पर अगर मैं बात करूं तो इंग्लैंड अपने निच्छरल में नजर आ रही है और बहुत खुस भी है अगर आप लोग नहीं तक मैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे देख रहे हैं सब्सक्राइब कर दीजिए उसके बगल में बैल एक आना जाका उस पर क्लिक करके आल डिकेशन पर जरूब क्लिक कर दी ताकि मेरी आन्या सब्सक्राइब कर देखने को मिलने वाली है इंग्लाइंट बनाम अफगानिस्तान के बीच बहुत बड़ा और एक बहुत एहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ड का वोडिया टीम के लिए तो दूसरी तरह यहां पर सबसे लाश्ट वाली टीम है यहां पर बात करें प्वांट शेवल की बॉटम टीम में यहां पर देखा गया है अगर हम लोगों ने पहली इनिक्स में अगर हम लोगों ने देखा कि इंग्लाइंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंद बाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो एक नॉर्मल स्कोर है आपर ऐसा लग रह है चलो कोई बाद नी थोड़ा सा कोभी कद्दार ऐसा हो जाता है बठा गया ने मैच में इस चीच का जरूर ध्यान रखेंगे अगर हम लोग आज की मैच की सिच्वेशन को देखते हैं तो करन्ट सिच्वेशन इस मैच में साफ साफ दिख रहा है कि यहां पर इंग्लाइं तो भी इस मैच में जीत जाएंगे तो यहां मैं आप लोग को बता देता हूं जो रिकार्ड रन रेट वह बहुत ही काम है फार ओवर में चार्च है माने की जुरूरत नहीं है अगर यहां देखा जाए तो यहां पर इंग्लेंट का जो प्लान है इस मैच को बहुत जल्दी इस मैच को फिनिस करेंगे उतना ही ज्यादा फादा यहां पर इंग्लेंट को होगा तो कि नेट रेंड बहुत ज्यादा मैने रखता है इस ओडियाई मैच में क्योंकि नेट रेंट ही डिसाइड करता है कि कौन सी टेमें जो पॉँआं जैबल में उपर जाएगी और कौन स आप लोग को बता दू इंग्लेंड जिस त्रीके से यहां पर हर एक खिलाड़ी ने आपर पर पर्फार्म किया फर्स्ट इनिक्स में भी आपर अपना अच्छा का सा दमखम दिखाया धीर धीर यहां पर अगर मैं बात करूं तो इंग्लेंड अपने निचरलल फार्म में नज आप लोग को यहां पर मैच प्रडिक्शन मैच अनलारासिस रिपोर्ट आगर आप लोग को फ्री आफ़काश चाहिए दोस्तों लिंक कर ने चेट इसका कर देखने को मिलने वाली है दोस्ता आफ स्विक होता तो इस्तमें इंग्लैंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती एहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ड का ओडियाई टीम के लिए है क्योंकि एक तरह अगर हम लोग बात करें तो पॉइंट स्टेवल में कि यहां पर टीम इंग्लैंड इस मैच को जीतेगी और पॉइंट स्टेवल में उपर एवेड़ेगी तो इनके लिए एक बड़ा मैच जरूर रहा है टीम इंग्लैंड के लिए तो कहीं ना कहीं देखा जाए अफगानिस्तान अफसेट जरूर होगी क्योंकि आज का यहां तरीके से खेल लाई दोनों बल्ले बाद जो यहां पर क्रीज पर कड़े अभी तक इस इनिंग्स को बहुत अच्छी तरीके से चला रहे हैं और अगर इसी तरीके से खेलते रहे तो इंग्लैंड यह मुकाबला जीतेगी दोनों ख्रड़ी चाहेंगे कि यहां एक लं यहां पर मैं आप लोग को बता दूं जो इंग्लैंड के लिए काफी मैश अच्छा रहा नो डाउट इंग्लैंड यहां पर अच्छी तरीके से बल्ले बाजी करती रही तो इस मैश को जीते की और खुस भी होगी यहां पर मैं आप लोग को बता दूं इंग्लैंड जीत त्रीके से यहां पर हर एक खिलाडी ने आपर पर फर्फर्म किया फर्स्ट इनिक्स में भी आपर अपना अच्छा का सथ दमखं दिखाया धीरे धीरे यहां पर अगर मैं बात करूं तो इंग्लैंड अपने निचरल फर्म में नजर आ रही है और बहुत खुस भी है अगर आप लोग नहीं तक मैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे देख रहे हैं सब्सक्राइब कर दीजिए उसके बगल में बैल एकाना जागा उस पर क्लिक करके आप सबसे पहले देखने मिलें जहां तो एक बात सब्सक्राइब कर देखने को मिलने वाली है इंग्लाइंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुत बड़ा और एक बहुत एहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ड का वोडिया टीम के लिए तो दूसरी तरह यहां पर सबसे लास्ट वाली टीम है यहां पर बात कर जिसके चलते हैं यहां पर जो स्कोर दिया गया है वह एक नॉर्मल स्कोर है अब ऐसा लग रहा है कि यह यहां पर टीम इंग्लेंड इस मैच को जीतेगी और प्वाइंट शेवल में उपर रवेड़ेगी तो इनके लिए एक बड़ा मैच जरूर रहा है टीम इंग्लेंड क यहां पर इंग्लेंड बहुत बढ़ीया तरीके से खेल लाइए दोनों बले बाद जो यहां पर क्रिस पर खड़गी आभी तक इस इनिंस को बहुत अच्शी तरीके से चला रहे हैं और अगर इसी तरीके से खेलते रहे तो इंग्लेंड यह मुकाबला जीतेगी। यहां पर इंग्लेंट को होगा तो कि नेट रेंड बहुत ज़्यादा माहिने रखता है इस ODI मैच में क्योंकि नेट रेंड ही डिसाइड करता है कि वह कौन सी तेमें जो पॉंट सेबल में नीचे जाएगी यहां पर मैं आप लोग को बता दूं जो इंग्लेंट के लिए पर अच्छा का सा दमखम दिखाया दीरे दीरे यहां पर अगर मैं बात करूं तो इंग्लेंट अपने नेचरल फार्म में नजर आ रही है और बहुत खुस भी है अगर आप लोग नहीं तक इस वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आप लोग नहीं तक मेरे चैनल को सब्स आप लोग पूर्ट को देखने को मिलने वाली है इंग्लाइंड बनाम अफगानिस्तान के बीच बड़ा और एक बहुत ही एह मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ड का वोडिया टीम के लिए तो दूसरी तरफ यहां पर पर पॉइंट सबसे लास्ट वाली टीम है यहां पर बात करें वांट सेवल की बॉट्टम टीम में यहां पर देखा गया है अगर लोगों ने पहली इनिक्स में अगर देखा कि इंग्लाइंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंद बाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो इक नॉर्मल स्कूर है आप लग रहा है कि यहां पर टीम इंग्लैंड इस मैच को जीतेगी और क्वांट सेवल में उपर रवेड़ेगी तो इनके लिए एक बड़ा मैच जरूर रहा है टीम इंग्लैंड के लिए तो कहीं न कहीं देखा जाए अफगानिस्तान अपसेट जरूर होगी क्योंकि आज का मुकाबला ज अगर इसी तरीके से खेलते रहे तो इंग्लैंड यह मुकाबला जीतेगी दोनों ख्रड़ी चाहेंगे कि यहां एक लंबी पार्णर से बने और विकेट्स ना गिरे आराम से भी खेलिंग तो भी इस मैच में जीत जाएंगे तो यहां मैं आप लोग को बता देता हूं जो यहां पर इंग्लैंड को बता दूं जो इंग्लैंड के लिए काफी मैच अच्छा रहा नो डाउट इंग्लैंड यहां पर अच्छे तरीके से बल्ले बाजी कर रही है और इसी तरीके से अगर अच्छे तरीके से बल्ले बाजी करती रही तो इस मैच को जीते की भी और काफी खुस भी होगी यहां पर मैं आप लोग को बता दूं इंग्लैंड जिस तरीके से आपर हर एक खिलाड़ी ने आपर पर पर्फॉर्म किया फर्स्ट इनिक्स में भी मेरे चैनल को सब्क्राइब कर दीजिए नीचे देख रहे हैं सब्सक्राइब को आपसन आ रहा है उसके बगल में बैल अकाना जागा उस पर क्लिक करके आल लटिविकेसन पर जरू क्लिक कर दी ताकि मेरी आन्याली कोई बी लिटेस्ट वीडियो दोस्तों आप लोग को यह इंग्लैंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती एहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ड का वोडियाइटीम के लिए है क्योंकि एक तरह अगर हम लोग बात करें तो पॉइंट स्टेवल में टॉप की टीम है तो दूसरी तरह यहां इंग्लैंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गया जिसके चलते हैं यहां पर टीम इंग्लैंड इसमेच को जीतेगी और पॉइंट शेवल में उपर रहेडएगी तो इनके लिए एक बड़ा मैच जरूर रहा है टीम इंग्लेंड के लिए तो कहीं ना कहीं देखा जाए अफगानिस्तान अपसेट जरूर होगी तो कि आज की मुकाबला जैसा रहा थोड़ा सा डिस्पॉंट ही जरूर है चलो कोई बार नी थोड़ा सा कोभी कदार ऐसा हो जाता है बठा गया नेले मैच में इस चीछ का जर दोनों ख्रड़ी चाहेंगे कि यहां एक लंबी पार्णर्शिप बने और विकेट्स ना गिरे आराम से भी खेलेंगे तो भी इस मैच में जीत जाएंगे तो यहां मैं आप लोग को बता देता हूं जो रिकार रंडेट वो बहुत ही काम है हर ओवर में 4-6 माने की जरूरत अगर यहां देखा जाए तो यहां पर इंग्लेंड का जो प्लान इस मैच को बहुत जल्दी सदल्दी फिनिस क्या जाएंगी मैच को बने पर नीचे जाएगी यहाँ पर मैं आप लोग को बता दूँ जो इंगलेंड के लिए काफी मैच अच्छा रहा नो डाउट इंगलेंड यहाँ पर अच्छे तरीके से बल्ले बाजी कर रही है और इसी तरीके से अच्छे तरीके से बल्ले बाजी करती रही तो इस मैच को जीते की भी और काफी लिए नोड़ आगर आप लोग नहीं तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे देख रहे हैं सब्सक्राइब कर दीजिए उसके बगल में बैल एकाना जाका उस पर क्लिक करके अलटिफिकेशन पर जरूब कर दी दिया गया मेरे टेलीग्रम चैनल का लिंग आप लोग जल्दी जाकर मेरे टेलीग्रम चैनल को जोन के लिए वहां पर आपको सारी चीज है फ्री आवकाश्ट देखने को मिलने वाली है दोस्तों इंग्लैंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुत ही बड़ा और एक बह अगर हम लोग बात करें तो पॉइंट स्टेवल में टॉप की टीम है तो दूसरी तरव यहां पर सबसे लाश्ट वाली टीम है यहां पर बात करें पॉइंग्लैंड इस मैच को जीतेगी और पॉइंट सेवल में उपर वेड़ेगी तो इनके लिए एक बड़ा मैच जरूर रहा है टीम इंग्लैंड के लिए तो कहीं न कहीं देखा जाए अफगानिस्तान अफसेट जुरूर होगी क्योंकि आज का मुकाबला जैसा रहा थोड़ा सा डिस्पॉंट ही जुरूर है चलो कोई बात नहीं थोड़ा सा कोभी कद्दार ऐसा हो जाता है बठा गया नेले मैच मैच में इस चीच का जरूर ध्यान रखेंगे अगर हम लोग आज की मैच की सिच्वेशन को देखते हैं तो करन्ट सिच्वेशन इस मैच में साफ साफ दिख रहा है कि यहां पर इंग्लैंड बहुत बढ़िया तरीके से खेल रहे हैं और अगर इसी तरीके से खेलते रहे त चार्च है माने की जरूरत नहीं है अगर यह देखा जाए तो यहां पर इंगलैंड का जो प्लान इस मैच को बहुत जल्दी-स जल्दी फिनिस क्या जाए क्योंकि जेते जल्दी से पिनिस करेंगे उतना ही ज़्यदा फैदा यहां परिंग्लैंड को होगा क्योंकि नेट र पर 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 फार्फं किया पर अच्छा का सा दमखम दिखाया दीरी दीर यहां पर अगर मैं बात करूं तो अपने नेचरल फार्म में नजर आ रही है और बहुत खुस भी है अगर आप लोग नहीं तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे देख रहे हैं सब्सक्राइब कर दीजिए उसके बगल में बैल एक आना जाए कोई भी लेटिस्ट वीडियो दोस्तों आप पर सब सब्सक्राइब कर देखने को मिलने वाली है इंग्लाइब बनाम अफगानिस्तान के बीच बहुती बड़ा और एक बहुती एहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ट का वोडियाइब के लिए तो दूसरी तरह यहां पर सबसे लास्ट वाली टीम है यहां पर बात करें सब्सक्राइब के बाटम टीम में यहां पर देखा गया है अगर हम लोगों ने पहली इनिक्स में अगर हम लोगों ने देखा कि इंग्लाइब ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंद बाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो एक नॉर्मल स्कूर है आप ऐसा लग रहा है क यह यहां पर टीम इंग्लेंड इस मैच को जीतेगी और प्वाइंट शेवल में उपर एवेड़ेगी तो इनके लिए एक बड़ा मैच जरूर रहा है टीम इंग्लेंड के लिए तो कहीं ना कहीं देखा जाए अफगानिस्तान अफसेट जरूर होगी क्योंकि आज कर मुका इसको बहुत अच्छी तरीके से चला रहे हैं और अगर इसी तरीके से खेलते रहे तो इंग्लेंड यह मुकाबला जीतेगी दोनों ख्रड़ी चाहेंगे कि यहां एक लंबी पार्णर से बने और विकेट्स ना गिरे आराम से भी खेलेंगे तो भी इस मैच में जीत जाएं यहां पर इंग्लेंड को होगा क्योंकि नेट रेंड बहुत ज़्यादा माहिने रखता है इस ODI मैच में क्योंकि नेट रेंट ही डिसाइड करता है कि वह कौन से टे में जो पॉइंड जेवल में नीचे जाएगी यहां पर मैं आप लोग को बता दूं जो इंग्लेंड के लिए काफी मैच अच्छा रहा, यहां पर अच्छे तरीके से बल्ले बाजी कर रही है और अगर मैं बात करूं तो इंग्लेंड अपने निच्रल में नजर आ रही है और बहुत खुजबी है फ्राइट डिया है पर्वेटियों को ideal जल्दी जाकर वीडियों कि लाइक करें ऑफ लोग नहीं तक मैंने सेनल को सब्सक्राइब कर दीजिए सब्सक्राइब कर करें चाहिए उसको ÖPS पर क्लिक कर आप लोग जल्दी जाकर मेरे टेलीग्राम चैनल को मिलने वाली है इंग्लाइंट बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुती बड़ा और एक बहुती एहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ड का वोडिया टीम के लिए है तो दूसरी तरह यहां पर सबसे लाश्ट वाली टीम है यहां पर बात करें बाटम टीम में यहां पर देखा गया है अगर हम लोगों देखा कि इंग्लाइंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंदबाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो स्कोर दिया गया है वह एक मुकाबला जैसा रहा थोड़ा सा डिस्पाइंटी जुरूर है चलो कोई बार नहीं थोड़ा सा कोभी कद्दार ऐसा हो जाता है बठा गया नेले मैच में इस चीश का जरूर ध्यान रखेंगे अगर हम लोग आज की मैच की सिच्वेशन को देखते हैं तो करंट चाहेंगे कि यहां एक लंबी पार्णर से बने और विकेट्स ना गिरे आराम से भी खेलेंगे तो भी इस मैच में जीत जाएंगे तो यहां मैं आप लोग को बता देता हूं जो रिकायर रंडेट वह बहुत ही काम है हर ओवर में चार चाह मानने की जरूरत नहीं है अगर जाए तो यहां पर इंग्लेंट का जो प्लान इस मैच को बहुत जल्दी संदी फिनिस कहें किया जाए क्यूंकि जित्ते जल्दी इस मैच को फिनिस करेंगे उतना ही ज़्यदा फइंगिलेंट को होगा इस क्योग्र अच्छा रहा नो डाउट जी कर रहा है और इसी तक्र और पर मैं आप लोग को बता दूँ इंगलेंड जिस तरिके से यहां पर हरे खिलाडी ने पर पर्फॉंज पर्फॉर्म किया फिर्स टिनिंग में पर अपना अच्छा का सा दिखाया धीरे धीरे यहां पर अगर मैं बात करूं तो इंग्लेंड अपने निच्रल फ़र्म में नजर आ रही है और बहुत खुस भी है नो डाट अगर आप लोग नहीं तक इस वीडियो को लाइक कर दीज़िए अप लोग नहीं तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे देख रहे हैं सब्सक्राइब करके अपर स वहां पर आपको सारी चीज देखने को मिलने वाली है दोस्तों आपसे बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही आहम मुकावला खेला जा रहा है जोकि वड़ का वोडिया टीम के लिए तो दूसरी तरह यहां पर सबसे लाश्ट वाली टीम है यहां पर बात करें पाहली इनिक्स में अगर हम लोगों देखा कि इंग्लेंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंदबाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो स्कोर दिया गया है वह एक नॉर्मल स्कोर है अब ऐसा लग रहा है कि यह यहां पर टीम इंग्लेंड इस मैच को जीतेगी और फ्वांट शेवल में उपर रवेड़ेगी तो इनके लिए एक बड़ा मैच जरूर रहा है टीम इंग्लेंड के लिए तो कहीं न कहीं देखा जाए अफगानिस्तान अपसेट जरूर होगी क्योंकि आ इंग्लेंड बहुत बढ़ी हैं दोनों बल्ले बाद जो यहां पर क्रीज पर खड़े अभी तक इस इनिंग्स को बहुत अच्छी तरीके से चला रहे हैं और अगर इसी तरीके से खेलते रहे तो इंग्लेंड यह मुकाबला जीतेगी दोनों ख्राड़ी चाहेंगे कि यहा ज़्यादा यहां पर इंग्लेंड को होगा तो कि नेट रेंड बहुत ज़्यादा माहिने रखता है इस मैच में क्योंकि नेट रेंट ही डिसाइड करता है कि वह कौन से टेम जो पॉइंड जेबल में नीचे जाएगी यहां पर मैं आप लोग को बता दूं जो यहां पर परफॉर्म किया फर्स्ट इनिक्स में भी आपर अपना अच्छा का सथ दमखम दिखाया धीरे धीरे यहां पर अगर मैं बात करूं तो इंग्लेंड अपने निचरल फार्म में नजर आ रही है और बहुत खुस भी है नो डाट अगर आप लोग नहीं तक इस देखने में जिया तो एक बात और आप लोग को यहां पर मैच प्रेडिक्सन मैच अनलाइस रिपोर्ट आगर आप लोग को फ्री आफकास चाहिए दोस्तों लिंक कर नीचे डिसक्राप्ट ने दिया गया है मैरे टेली ग्राम चैनल का लिंक आप लोग जल्दी जाकर में ट का वोडियाई टीम के लिए तो दूसरी तरह यहां पर सबसे लास्ट वाली टीम है यहां पर बात करें पाहली इनिक्स में अगर हम लोगों ने देखा कि इंग्लेंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंदबाजी करी जिसके चलते यहां पर जो स्कोर दिया गया है वह एक नॉर्मल स्कोर है अब ऐसा लग रहा है कि यह यहां पर टीम इंग्लेंड इस मैच को जीतेगी और प्वाइंट शेवल में उपर रवेड़ेगी तो इनके लिए एक बड़ा मैच जरूर रहा है टीम इंग्लेंड के लिए तो कहीं ना कहीं देखा जाए अफगानिस्तान अ जाफ साब देख रहा है कि यहां पर इंग्लेंड बहुत बढ़िया तरीके से खेल लेए दोनों बले बाद जो यहां पर क्रीस पर खड़ेगी अभी तक इस इनिंग्स को बहुत अच्छी तरीके से चला रहे हैं और अगर इसी तरीके से खेलते रहे तो इंग्लेंड यह यहां पर England का जो प्लान है इस मैच को बहुत जल्दी सल्दी फिनिस किया जाए क्योंकि जितने लिए इस मैच को बता दूं जो इंग्लैंड के लिए काफी मैच अच्छा रहा नो डाउट इंग्लैंड यहां पर अच्छे तरीके से बल्ले बाजी कर रही है और इसी तरीके से यहां पर मैं आप लोग को बता दू इंग्लेंड यहां पर हर एक खिलाडी ने आपर पर फर्फर्म किया फर्स्ट इनिक्स में भी आप अपना अच्छा का सथ दमखम दिखाया धीरी धीर यहां पर अगर मैं बात करूं तो इंग्लेंड अपने निचरल फर्म में नजर आ रही है और बहुत खुस भी है अगर आप लोग नहीं तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे देख रहे हैं सब्सक्राइब कर दीजिए उसके बगल में बैल एकाना जागा उस पर क्लिक करके अलटिफिकेशन पर जरूब क्लिक कर दी ताकि मेर सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब कर देखने को मिलने वाली है इंग्लाइंट बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बड़ा और एक बहुत एहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ड का वोडिया टीम के लिए है कि अगर हम लोग बात करें तो पॉइंट स्टेवल में टॉप की टीम है तो दूसरी तरह यहां पर पॉइंट स्टेवल सबसे लास्ट वाली टीम है यहां पर बात करें पॉइंट स्टेवल की बॉट्टम टीम में यहां पर देखा इस्तान अफसेट जुरूर होगी तूकि आज का मुकाबला जैसा रहा थोड़ा सा डिस्पाइंटी जुरूर है चलो कोई बात नहीं थोड़ा सा कोभी कद्दार ऐसा हो जाता है बठा गया नेले मैच में इस चीछ का जुरूर ध्यान रखेंगे अगर हम लोग आज की मैच की सुचैसन को देखते हैं तो करन्ट सुचैसन इस मैच में साफ साफ दिख रहा है कि यहां पर इंग्लैंड बहुत बढ़िया तरीके से खेल ले ही दोनों बल्ले बाद जो यहां पर क्रीस पर खड़ गए अभी तक इस इनिंग्स को बहुत अच्छी तरीके से चला रहे हैं और अगर इसी तरीके से खेलते रहे तो इंग्लैंड यह मुकाबला जीतेगी दोनों ख्राड़ी चाहेंगे कि यहां एक लंबी पार्णर से बने और विकेट्स ना गिरे आराम से भी खेलेंगे तो भी इस मैच में जीत जाएंगे तो यहां मैं आप लोग को बता देता हू पर आप लोग को बता दूँ जो इंग्लैंड के लिए काफी मैच अच्छा रहा नो डाउट इंग्लैंड यहां पर अच्छे तरीके से बल्लेबाजीद कर रही है और इसी तरीके से अगर अच्छी तरीके से बर्ले बाजी करती रही तो इस मैच को जीते की भी और काफी खुस भी होगी यहाँ पर मैं आप लोग को बता दू इंग्लेंड जिस तरीके से यहाँ पर हर एक खिलाडी ने आपर पर पर्फॉर्म किया फर्स्ट इनिक्स में भी आपर अच्छा का सा दमखम दिखाया दीरे दीरे यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो इंग्लेंड अपने नेचरल फार्म में नजर आ रही है और बहुत खुस भी है अगर आप लोग नहीं तक इस वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आप लोग न पर आपको सारी चीज़ा फिर आपकास्ट देखने को मिलने वाली है इंग्लाइंड बनाम अफगानिस्तान के बीच बहुत बड़ा और एक बहुत एहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ट का वोडियाइट टीम के लिए तो दूसरी तरह यहां पर पॉइंट सबसे ल इंग्लाइंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंद बाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो स्कोर दिया गया है वह एक नॉर्मल स्कोर है अब ऐसा लग रहा है कि यह यहां पर टीम इंग्लाइंड इस मैच को जीतेगी और प्वाइंट सेवल में उपर एड़ेगी तो इनके लिए एक बड़ा मैच जरूर रहा है टीम इंग्लाइंड के लिए तो कहीं ना कहीं देखा जाए अफगानिस्तान अफसेट जरूर होगी क्योंकि आज की मुकाबला जैसा रहा थोड़ा सा डिस्पांटी जरूर है चलो कोई बार नी थोड़ा सा कोभी कददार ऐसा ह हो जाता है बठागया नेले मैच में इस चीच का जरूर ध्यान रखेंगे अगर हम लोग आज की मैच की सिच्वेशन को देखते हैं तो करन्ट सिच्वेशन इस मैच में साफ साफ दिख रहा है कि यहां पर इंग्लाइंड बहुत बढ़िया तरीके से खेल लाई दोनों बल करने जरुरत नहीं है अगर यहां देखा जाए तो यहां पर इंग्लेंड का जो प्लान इस मैच को बहुत ज़ल्दी ज़ल्दी फिनिश क्या जै कि dejar होगा यहां पर ग्लेंड के लिए काफी में अच्छा रहा नो डाउट एंग्लेंड यहां पर मैं अच्छा कासा दुखाया दिखाया धीर यहां पर अगर मैं बात करूं तो इंग्लेंड अपने निचरल फाम में नजर आ रही है और बहुत खुश भी है अगर आप लोग नहीं तक इस वीडियो को लाइक नहीं कर दीजिए अगर आप लोग नहीं तक मैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे देख रहे हैं सब्सक्राइब कर देखने को मिलने वाली है इंग्लाइंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुत ही बड़ा और एक बहुत हैं मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ट का वोडिया टीम के लिए तो दूसरी तरह यहां पर सबसे लाश्ट वाली टीम है यहां पर बात सब्सक्राइब कर देखा गया है अगर हम लोगों ने पाइली निक्स में अगर हम लोगों देखा कि इंग्लैंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंदबाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो स्कोर दिया गया है वह एक नॉर्मल स्कोर है आपर ऐसा लग रहा है कि यह जीतेगी और उपर रहेड़ेगी तो इनके लिए एक बड़ा मैच जरूर रहा है टीम इंग्लैंड के लिए तो कहीं ना कहीं देखा जाए अफगानिस्तान अफसेट जरूर होगी क्योंकि आज का मुकाबला जैसा रहा थोड़ा सा डिस्पाइंट ही जरूर है चलो कोई ब अगर इसी तरीके से खेलते रहे तो इंग्लैंड यह मुकाबला जीतेगी दोनों ख्राड़ी चाहेंगे कि यहां एक लंबी पार्णर से बने और बिकेट्स ना गिरे आराम से भी खेलेंगे तो भी इस मैच में जीत जाएंगे तो यहां मैं आप लोग को बता देता हूं ज आरच है माने की जुरुत नहीं है अगर यहां देखा जाए तो यहां पर इंग्लैंड का जो प्लान इस मैच को बहुत जल्दी सल्दी फिनिस किया जाए जोगा जाएगी यहां पर मैं आप लोग को बता दूं जो इंग्लैंड के लिए काफी मैच अच्छा रहा नो जी कर रही है और इसी तरीके से अच्छी तरीके से बल्लेवाजी करती रही तो इस मैच को जीते की और काफी खुस भी होगी यहां पर मैं आप लोग को बता दूं इंग्लैंड जिस तरीके से आपर हरे खिलाड़ी ने आपर पर पर फर्फॉर्स टीनिक्स में भी आपर क्लिक कर दीजिए उसके बगर में बैल एक आना जागा उस पर क्लिक करके आल नोटिफिकेसन पर जरूब कर दी ताकि मेरी आन्याली कोई भी लेटेश्ट वीडियो दोस्तों आप लोग कहां पर सबसे पहले देखने मुझा जिहांस तो एक बात और आप लोग को यहां पर म आप लोग जल्दी जाकर मेरे टेलीग्राम चैनल को जोन के लिए वहां पर आपको सारी चीज़ें फिर आपकास्ट देखने को मिलने वाली है दोस्तों आपस्ट इस्तमें इंग्लाइंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही एहम लिनिक्स में अगर हम लोग ने देखा कि इंग्लैंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंदबाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो स्कोर दिया गया है वह एक नॉर्मल स्कोर है अब ऐसा लग रहा है कि यह यहां पर टीम इंग्लैंड इस मैच को जीतेगी और अगर हम लोग आज की मैच को देखते हैं कि यहां पर इंग्लैंड बहुत बढ़िया तरीके से चला रहे हैं और अगर इसी तरीके से खेलते रहे तो इंग्लैंड यह मुकाबला जीतेगी दोनों ख्राड़ी चाहेंगे कि यहां एक लंबी पार्णर से बने और विकेट से गिरें आराम से भी खेलेंगे तो भी इस मैच में जीत जाएंगे तो यहां मैं आप लोग को बता देता हूं जो रिकार्ड रन रेट वह बहुत ही कम है हर ओवर में चार्च है माने की जरुरत नहीं है अगर यहां देखा जाए तो यहां पर इंग्लैंड का जो प्लान है इ क्योंकि जिते हैं इस मैच को फिनिस करेंगे उतना ही ज़्यदा यहां पर इंग्लैंड को होगा त्विपीונה टो क्योंकि यहां पर मैं आप लोग को बता दू जो इंग्लैंड के लिए काफी मैच अच्छा रहा ऊब यहां पर अच्छे तरीके से बल्ले बाजी कर रही है औ यहां पर अच्छा का सथ दमखम दिखाया दीरे दीरे यहां पर अगर मैं बात करूं तो इंग्लेंड अपने निचरल फार्म में नजर आ रही है और बहुत खुस भी है अगर आप लोग नहीं तक इस वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आप लोग नहीं तक मेरे चैनल को स अगर आप लोग को फ्री आपकास देखने को मिलने वाली है तो इस तो इसमें इंग्लाइंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बड़ा और एक बहुत ही एहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ड का वो डिया टीम के लिए तो दूसरी तरव यहां पर पॉइंट सब सबसे लास्ट वाली टीम है यहां पर बात करें पॉइंट बॉटम टीम में यहां पर देखा गया है अगर हम लोगों ने पहली निक्स में अगर हम लोगों देखा कि इंग्लैंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंदबाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो इक नॉर् सब्सक्राइब है चलो कोई बात नहीं थोड़ा सा कोभी कातार ऐसा हो जाता है बठा गया नेले मैच में इस चीच का जरूर ध्यान रखेंगे अगर हम लोग आज की मैच की सिच्वेसिन को देखते हैं तो करन्ट सिच्वेसिन इस मैच में साफ साफ दिख रहा है कि यहां इंग्लेंड बहुत बढ़िया तरीके से खेल लए दोनों बल्ले बाद जो यहां पर क्रीस पर खड़ गए अभी तक इस इनिंग्स को बहुत अच्छी तरीके से चला रहे हैं और अगर इसी तरीके से खेलते रहे तो इंग्लेंड यह मुकाबला जीतेगी दोनों जो प्लान है इस मैच को बहुत जल्दी सल्दी फिनिस करेंगे उतना ही ज्यदा फायदा यहां पर इंग्लेंड को होगा तो कि नेट रेंड बहुत ज्यदा माहिने रखता है इस ODI मैच में क्योंकि नेट रेंट ही डिसाइड करता है कि वह कौन सी टेम जो पॉइंट सेबल भी और काफी खुस भी होगी यहां पर मैं आप लोग को बता दू इंग्लेंड जिस त्रीके से यहां पर हर एक खिलाडी ने आपर पर फर्फॉर्म किया फर्स्ट इनिक्स में भी आपर अपना अच्छा का सथ दमखम दिखाया धीरे धीरे यहां पर अगर मैं बात करूं त कोई भी लेटेश्ट वीडियो दोस्तों आप लोग के आप पर सबसे पहले देखने में जहां तो एक बात और आप लोग को यहां पर मैच प्रेडिक्शन मैच चैनल अलाइसिस रिपोर्ट अगर आप लोग को फ्री आफकास चाहिए दोस्तों लिंक कर नीच लिंक दिया गया और साथ में लाइच असे लिए यहिए चाहिए आप लोग जल्दी जाकर आपको सारी चीज़ एक देखने को मिलने वाली है दोस्तों अप्स्रीट को अफगानिस्तान के बीच एक बढ़ती बड़ा और एक बहुती एहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि सबसे लाश्ट वाली टीम में यहां पर बात करें अगर हम लोग देखा कि इंग्लैंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंदबाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो स्कोर दिया गया है वह एक नॉर्मल स्कोर है अब ऐसा लग रहा है कि यह यहां पर टीम इंग्लैंड इ उपर रवेड़ेगी तो इनके लिए एक बड़ा मैच जरूर रहा है टीम इंग्लैंड के लिए तो कहीं ना कहीं देखा जाए अफगानिस्तान अफसेट जरूर होगी क्योंकि आज का मुकाबला जैसा रहा थोड़ा सा डिस्पांट ही जरूर है चलो कोई बार नहीं थोड जीते रहे तो इंग्लैंड यह मुकाबला जीतेगी दोनों खरड़ी चाहेंगे कि यहां एक लंबी पार्णर से बने और विकेट्स ना गिरे आराम से भी खेलेंगे तो भी इस मैच में जीत जाएंगे तो यहां मैं आप लोग को बता देता हूं जो रिकार रन रेट वो ब यहां पर मैं आप लोग को बता दूँ जो इंग्लैंड के लिए काफी मैच अच्छा रहा नो डाउट इंग्लैंड यहां पर अच्छे तरीके से बल्ले बाजी कर रही है और इसी तरीके से बल्ले बाजी करती रही तो इस मैच को जीते की भी और काफी खुस भी होगी यहा सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे देख रहे हैं सब्सक्राइब कर दीजिए उसके बगल में बेल एक आना जाए कोई भी लेटिश्ट वीडियो दोस्तों आप पर सबसे पहले देखने मुझा जिहांस तो एक बात और आप लोग को यहां पर मैच प्रेडिक्शन मैच चैनल अगर आप लोग को फ्री आफकास चाहिए दोस्तों लिंक कर नीचे डिस्क्राइब कर देखने को मिलने वाली है दोस्तों इंग्लाइंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बड़ा और एक बहुत ही एहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ड का ओडियाइए टीम के हैं 이거 कि एक तरफ हम लोग बात करें तो में टॉप की टीम है तो दूसरी तरह यहां पर सबसे हैं बादख impose ऑऌ़त कर आयँ देखा गिया जिसके चलते यहां पर जिसक्राइब जो सकोर दिया हो係ए है वह नॉर्माल वह एसा लग रहा है कि यहां पदि इंग्लेंड इस मैच के मुकाबला जैसा रहा थोड़ा सा डिस्पॉंटिक जुरूर है चलो कोई बार नी थोड़ा सा कोभी कद्दार ऐसा हो जाता है बठा गया नेले मैच में इस चीच का जरूर ध्यान लखेंगे अगर हम लोग आज के मैच की सिच्वेशन को देखते हैं तो करन्ट सिच्वेश तो यहां मैं आप लोग को बता देता हूं जो रिकायर रन रेट वो बहुत ही कम है हर ओवर में चार चाहम आने की जुरूरत नहीं है अगर यहां देखा जाए तो यहां पर इंगलेंट का जो प्लान है इस मैच को बहुत जल्दी सल्दी फिनिस किया जाए क्योंकि आएक इस तरीके से बल्लेबाजी कर रही है और इसी तरीके से अगर अपने निचरल फाम में नजर आ रही है और बहुत खुस भी ए अगर आप लोग नहीं तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे देख रहे हैं सब्सक्राइब कर दीजिए उसके बगल में बैल अका ना जाका उस पर क्लिक करके आप लोग जल्दी जाकर मेरे टेली चैनल को जोन कर लिजें वहां पर आपको सारी चीज़ा है फिर आपकास्ट देखने को मिलने वाली है दोस्तों इसमें इंग्लाइंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बड़ा और एक बहुत एहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर है तरीके से गेंदबाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो स्कोर दिया गया है वह एक नॉर्मल स्कोर है अब ऐसा लग रहा है कि यह यहां पर टीम इंग्लैंड इस मैच को जीते गी और प्वाइंट शेवल में उपर रवेड़ेगी तो इनके लिए एक बड़ा मैच जर को देखते हैं तो इस मैच में साफ साफ दिख रहा है कि यहां पर इंग्लैंड बहुत बढ़िया तरीके से खेल लाई दोनों बल्ले बाद जो यहां पर क्रीस पर खड़े अभी तक इस इनिंग्स को बहुत अच्छी तरीके से चला रहे हैं और अगर इसी तरीके से खेलते नहीं है अगर यहां देखा जाए तो यहां पर इंग्लैंड का जो प्लान इस मैच को बहुत जल्दी सल्दी फिनिस करेंगे उतना ही ज्यदा फैदा यहां पर इंग्लैंड को होगा तो कि नेट रेंड बहुत ज्यदा माहिने रखता है इस ओडियाई मैच में क्योंकि जीते की भी और काफी खुस भी होगी यहां पर मैं आप लोग को बता दू इंग्लैंड जिस त्रीके से यहां पर हरे खिलाडी ने आपर पर फर्फार्म किया फर्स्ट इनिक्स में भी आपर अपना अच्छा का सथ दमखम दिखाया धीर धीर यहां पर अगर मैं बात करूं दोस्तों आप लोग को यहां पर मैंच प्रेडिक्शन मैंच अनलाइसिस रिपोर्ट आगर आप लोग को फ्री आफकास्ट चाहिए दोस्तों लिंक कर नीचे डिसक्रप्शन ने दिया गया है मैंने टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया और साथ में लाइफ चैट सेक्श बात करें तो पॉइंट सेवल में टॉप की टीम है तो दूसरी तरह यहां पर सबसे लाश्ट वाली टीम में यहां पर बात करें पाइली इनिक्स में अगर हम लोगों ने देखा कि इंग्लैंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंद बाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर डिस पॉइंटिक जुरूर है चलो कोई बार नी थोड़ा सा कोभी कद्दार ऐसा हो जाता है बठा गया नेले मैच में इस चीच का जरूर ध्यान रखेंगे अगर हम लोग आज की मैच की सिच्वेशन को देखते हैं तो करेंट सिच्वेशन इस मैच में साफ साफ दिख रह है कि यहां पर इंग्लैंड बहुत बढ़िया तरीके से खेल ले दोनों बल्ले बाद जो यहां पर क्रीश पर खड़े हुए अभी तक इस इनिंग्स को बहुत अच्छी तरीके से चला रहे हैं और अगर इसी तरीके से खेलते रहे तो इंग्लैंड यह मुकाबला जीते गी दोनों ख्रड़ी चाहेंगे कि यहां एक लंबी पार्णर से बने और विकेट्स ना गिरे आराम से भी खेलेंगे तो भी इस मैच में जीत जाएंगे तो यहां मैं आप लोग को बता देता हूँ जो रिकायर रन रेट वो बहुत ही काम है हर ओवर में चार चैम आने की जरु यहां पर मैं लोग को बता धूँ जो इंगलैड के लिए काफी मैच अच्छा रहा रहा नोडॉट इंग्लैंट यहां आपर अच्छे तरीके से बल्ले वाजी कश और तरी करती रही तो जीते की ओर काफी खुषबी होगी है यहां पर मैं आप लोग को बता दू इंग्लेंड जिस तरीके से आपर हर एक खिलाडी ने आपर पर फर्फर्म किया फर्स्ट इनिक्स में भी आपर अपना अच्छा का सथ दमखम दिखाया धीरे धीरे यहां पर अगर मैं बात करूं तो इंग्लेंड अपने निचरल फ़र्म आप लोग को यहां पर मैंच प्रेडिक्शन मैंच अनलाइसिस रिपोर्ट आगर आप लोग को फ्री आफकास चाहिए दोस्तों लिंक के नीचे डिसक्राप्शन ने दिया गया है मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया और साथ में लाइफ चैट सक्षन में दिया गय में श्ते तप के दोर्हें सबसे लाइस वाली टीम आपर बात करें में बॉंट में और में बड़ी निक ब्रहा है उनके लिए एक जरूर है में तो कहीं ना कहीं देखा जा goes अफगानिस्तान अफसेट जरूर होगी क्योंकि आज के मुकाबला जैसा रहा थोड़ा सा डिस्पॉंट ही जरूर है चलो कोई बार नहीं थोड़ा सा कोभी कदार ऐसा हो जाता है बठा गया नेले मैच में इस चीछ का जरूर ध्यान रखेंगे अगर हम लोग आज के मैच की सिच्वेशन को देखते हैं तो करंट सिच्वेशन इस मैच में साफ साफ दिख रहा है आराम से भी खेलेंगे तो भी इस मैच में जीत जाएंगे तो यहां मैं आप लोग को बता देता हूँ जो रिकार रंडेट वो बहुत ही काम है हर ओवर में 4-6 माने की जुरूरत नहीं है अगर यहां देखा जाए तो यहां पर England का जो फलान है इस मैच को बहुत जल्दी सल्दी फिनिश के जाए तो कि उतल जल्दी इस मैच को फिनिस करेंगे उतना ही जैदा फाइदा यहां पर England को होगा तो कि Net Run Rate गहुत ज़्यादा माइने रखता है इस ODI में में क्योंकि नेट रेंट ही डिसाइड करता है कि वह कौन सिटे में जो पॉइंट सेवल में नीचे जाएगी यहां पर मैं आप लोग को बता दूँ जो इंगलेंड के लिए काफी मैच अच्छा रहा नो डाउट इंगलेंड यहां पर अच्छे तरीके से बल्ले बाजी कर रह रही है और बहुत खुस भी है अगर आप लोग नहीं तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे देख रहे हैं सब्सक्राइब कर दीजिए उसके बगल में बैल एक आना जागा उस पर क्लिक करके आल डिकेशन पर जरूब क्लिक कर दी ताकि मेरी आनिया ली कोई लिटेस्ट वीडियो दोस्तों आप लोग के आप पर सबसे पहले देखने मुझे जिहांस तो एक बात और आप लोग को यहां पर मैच प्रेडिक्शन मैच चैनल अलाइसिस रिपोर्ट आगर आप लोग को फ्री आफकास चाहिए दोस्तों लिंक कर नीचे डिस्क्राइब स सबस्तान के बीच एक बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ड का वोडिया टीम के लिए तो दूसरी तरह यहां पर सबसे लाश्ट वाली टीम है यहां पर बात करें कि बॉट्टम टीम में यहां पर देखा गया है अगर हम लोगों ने इनिक्स में अगर हम लोगों ने देखा कि इंग्लैंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंदबाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो स्कोर दिया गया है वह एक नॉर्मल स्कोर है अब ऐसा लग रहा है कि यह यहां पर टीम इंग्लैंड इस मैच को जीतेगी और प्वा अगर हम लोग आज की मैच को देखते हैं कि यहां पर इंग्लैंड बहुत बढ़िया तरीके से चला रहे हैं और अगर इसी तरीके से खेलते रहे तो इंग्लैंड यह मुकाबला जीतेगी दोनों ख्राली चाहेंगे कि यहां एक लंबी पार्णर से बने और विकेट्स ना आराम से भी खेलेंगे तो भी इस मैच में जीत जाएंगे तो यहां मैं आप लोग को बता देता हूं जो रिकार रंडेट वो बहुत ही काम है हर ओवर में चार चैम आने की जुरुत नहीं है अगर यहां देखा जाए तो यहां पर इंग्लैंड का जो प्लान है इस मैच को जल्दी-जल्दी फिनिस किया जाए क्योंकि जितेली मैच को फिनिस करेंगे उतना ही ज्यादा यहां पर इंग्लैंड को होगा क्योंकि ने ट्रीट बहुत ज्यादा माहिने रखता है इस ओडियाई मैच में लोग को बता दूँ जो इंग्लैंड के लिए काफी मैच परफार्म किया फर्स्ट में अच्छा का सा दंखन दिखाया देरे देरे यहां पर अगर मैं बात करूं तो इंग्लेंड अपने निच्रल लोग को फ्री आफकास चाहिए दोस्तों लिंक करें चाहिए दिसक्राइब आपको सारी चीज देखने को मिलने वाली है तो इस तो में इंगलाएंट बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही एहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ट का वोडियाई टीम के लिए है तो दूसरी तरफ यहां पर सबसे लास्ट वाली टीम है यहां पर बात करें पहली इनिक्स में अगर हम लोगों ने देखा कि इंगलैंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंद बाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो स्कोर दिय जाए अफगानिस्तान अफसेट जरूर होगी तो कि आज का मुकाबला जैसा रहा थोड़ा सा डिस्पाइंट ही जरूर है चलो कोई बार नी थोड़ा सा कोभी कद्दार ऐसा हो जाता है बठागया नेले मैच में इस चीश का जरूर ध्यान लखेंगे अगर हम लोग आज के मैच की सिच्वेशन को देखते हैं तो करेंट सिच्वेशन इस मैच में साफ साफ दिख रहा है कि यहाँ पर इंग्लैंड बहुत बढ़िया तरीके से खेल लाई दोनों बल्ले बाद जो यहाँ पर क्रीस पर खड़े हुए अभी तक इस इनिंग्स को बहुत अच्छी तरी रहे हैं और अगर इसी तरीके से खेलते रहे तो इंग्लैंड यह मुकाबला जीतेगी दोनों ख्रड़ी चाहेंगे कि यहां एक लंबी पार्टर्शिप बने और विकेट्स ना गिरे आराम से भी खेलेंगे तो भी इस मैच में जीत जाएंगे तो यहां मैं आप लोग को ब करता है कि वह कौन से टेमें जो पॉइंड जेबल में नीचे जाएगी यहां पर मैं आप लोग को बता दूं जो इंग्लैंड के लिए काफी मैच अच्छा रहा नो डाउट इंग्लैंड यहां पर अच्छे तरीके से बल्ले बाजी कर रही है और इसी तरीके से अगर अच् सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे देख रहे हैं सब्सक्राइब कर दीजिए उसके बगल में बैल एकाना जागा उस पर क्लिक कर दीए कोई भी लेटेश्ट वीडियो दोस्तों आप लोग कहां पर सबसे पहले देखने मिलें जहांस तो एक बात और आप लोग को यहां पर टेलीग्रम चैनल का लिंग आप लोग जल्दी जाकर मेरे टेलीग्रम चैनल को जोइन के लिए वहां पर आपको सारी चीज़ें फ्री आपकास्ट देखने को मिलने वाली हैं दोस्तों इसमें इंग्लाइंड बना अफगानिस्तान के बीच एक बड़ा और एक बहुत हैं हम लोग ने देखा कि इंग्लैंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंदबाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो स्कोर दिया गया है वह एक नॉर्मल स्कोर है अब लग रहा है कि यह यहां पर टीम इंग्लैंड इस मैच को जीतेगी और प्वाइंट शेवल में उपर र यहां नखेंगे अगर हम लोग आज की मैच की सिच्वाइसन को देखते हैं तो करन्ट सिच्वाइशन इस मैच में साफ साफ दिख रहा है कि यहां पर इंग्लैंड बहुत बढ़िया तरीके से खेल लए दोनों बल्ले बाद जो यहां पर क्रीस पर खड़ुए अभी तक इ पर इंग्लैंड को बता दूँ जो इंग्लैंड के लिए काफी मैच अच्छा रहा नो डाउट इंग्लैंड यहां पर अच्छे तरीके से बल्ले बाजी कर रही है और इसी तरीके से अच्छे तरीके से बल्ले बाजी करती रही तो इस मैच को जीते की भी और काफी खुस भी होगी यहां पर मैं आप लोग को बता दूँ इंग्लैंड जिस तरीके से यहां पर हर एक खिलाड़ी ने आपर पर पर फर्स्ट इनिक्स में भी आपर अपना अपर पर क्लिक कर दीजिए उसके बगर में बेल एकाना जागा उसपर क्लिक करके अल लटिफीकेसन पर जरूप क्लिक कर दी ताकि मेरी आनिया ली कोई भी लेटेश वीडियो दोस्तों आप लोग कर सबसे पहले देखने मुझे जहां तो एक बात और आप लोग को यहां प अपर आपको सारी चीज़ा फ्री आपकाश्ट देखने को मिलने वाली हैं दोस्तों अपस्विक को ता दुस्त में इंग्लैंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुत बड़ा और एक बहुत एहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ड का वोडिया टीम के लिए है क्योंकि अगर हम लोग बात करें तो पॉइंट स्टेवल में टॉप की टीम है तो दूसरी तरह यहां पर सबसे लाश्ट वाली टीम है यहां पर बात करें पॉइंग्लैंड ने बहुत बढ़िया तरीके से गेंद बाजी करी जिसके चलते हैं यहां पर जो स्कोर दिया ग होगी क्योंकि आज की मुकाबला जैसा रहा थोड़ा सा डिस पॉइंट ही जुरूर है चलो कोई बात नी थोड़ा सा कोभी कद्दार ऐसा हो जाता है बठागया नेले मैच में इस चीच का जरूर ध्यान रखेंगे अगर हम लोग आज की मैच की सिच्वेशन को देखते हैं तो करेंट सिच्वेशन इस मैच में साफ साफ दिख रहा है कि यहाँ पर इंगलेंड बहुत बढ़िया तरीके से खेले ही दोनों बल्ले बाद जो यहाँ पर क्रीस पर खड़े हुए अभी तक इस इनिंग्स को बहुत अच्छी तरीके से चला रहे हैं और अगर इसी तरीक नहीं है अगर यहां देखा जाए तो यहां पर इंग्लेंड जो मैच को बहुत जल्दी स्दी करेंगे उतना ही जदा फायदा यहां पर इंग्लेंड को होगा त्योंकि नेट रेंट बहूत ज्यादा माइने लखता नहीं रखता है इस ODI मैच में तुकिन क्षी में आपक्त अचे तरीके से बल्ले बाजी कर रही है और इसी त्रीके से अगर अच्छी तरीके से पасब देखाया धीरे यहाँ पर अगर अब लोग नावी तक मुट को लाइक करतόσकि अब लोग नहीं तक मैं चल्दीश संब्सक्राइब कर दिजेए नीचे देख रहे हैं सब्सक्राइब को आपसन आ रहा है उसके बगल में बैल एकाना जागा उसके क्लिक करके आ लटिफिकेशन पर जरूब क्लिक कर दी ताकि मेरी आन्याली कोई भी लेटेस्ट वीडियो दोस्तों आप लोग को यहाँ पर सबसे पहले देखने मुझा जिया वहाँ पर आपको सारी चीज़ है फिर आपकाश्ट देखने को मिलने वाली है दोस्तों आप स्विक होता दुस्त में इंग्लाइंड बनाम अफगानिस्तान के बीच एक बहुत बड़ा और एक बहुत एहम मुकावला खेला जा रहा है जो कि वर्ड का वो डिया टीम के जो स्कोर दिया गया है वो एक नॉर्मल स्कोर है अब ऐसा लग रहा है कि यह यहां पर टीम इंग्लेंड इस मैच को जीतेगी और प्वाइंट शेवल में उपर एवेड़ेगी तो इनके लिए एक बड़ा मैच जरूर रहा है टीम इंग्लेंड के लिए तो कहीं ना कहीं द देखते हैं तो इस मैच में साफ साफ दिख रहा है कि यहां पर इंग्लेंड बहुत बढ़िया तरीके से खेल लए दोनों बल्ले बाद जो यहां पर क्रीस पर खड़ुए अभी तक इस इनिंग्स को बहुत अच्छी तरीके से चला रहे हैं और अगर इसी तरीके से खेलते अगर देखा जाए तो यहां पर इंग्लेंड का जो प्लान हैस मैच को बहुत जल्दी छल्दी फिनिस करेंगे इस ज्यद फैदा यहां पर इंग्लेंड निड रहाए दूर यह निड d